हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका पार्ट नंबर सेकेंड, यानी कि थाउजेंड Golden Rules जो हम स्टार्ट किए हैं उसका ये पार्ट नंबर सेकेंड है। फर्स्ट पार्ट हम लोग देख चुके हैं, उसमें आर्टिकल्स आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं नाउन, और नाउन के अंदर भी एक टॉपिक है नंबर, जैसे सिंगुलर नंबर, प्लूरल नंबर, ये सब पढ़ते हैं। इसमें आप काफ़ी कंफ्यूज भी कर जाते हो, है ना। तो ये सारा जो कन्फ्यूज़न है, इसके अंदर जितना कन्फ्यूजन है आज सब का सब क्लियर होने वाला है। और एक चीज़ गौर करना आप लोग, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितना कुछ भी चाहिए रहता है ना, सब का सब मैं कवर कर रहा हूँ, मतलब छूट कुछ भी नहीं रहा है, ठीक है। और अगर वैसा कुछ आपको लगे तो कि सर इस पॉइंट को ऐड करना चाहिए था या फिर इस पॉइंट को छोड़े हुए हो, तो आप मुझे कमेंट में कर सकते हो और बता सकते हो। अब देखो, जिसको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, trigitam सर्च करना है, ये ग्रुप आपको देखने को मिलेगा, trigitam फोरियम क्लब ज्वाइन हो जाना। और जिनको Personal Guidance चाहिए, Personal Guidance ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, इस नंबर पे WhatsApp करना है। मैं आपको प्रोसीजर बता दूंगा कि कैसे ज्वाइन करना है वहाँ पर। इसमें आप पीडीएफ वगैरह और टास्क वाइज, टास्क, टास्क वाइज जो टेस्ट सीरीज़ है, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़, वो सब कुछ मिलेगा आपको, आपके डाउट भी क्लियर किए जाएंगे। तो इसको ज्वाइन करने के लिए आप इस पर्सनल नंबर पर मुझे WhatsApp कर सकते हो। अब ज़रा बात करते हैं आज के क्लास के बारे में। देखो, नाउन आप लोग पढ़ते हो ना, सिंगुलर नाउन, प्लूरल नाउन, उसमें फिर सबसे पहले स्टार्ट होता है, किसी भी बुक में देखते हो तो उसमें स्टार्ट होता है कि क्या टाइप्स ऑफ नाउन क्या क्या होते हैं, common noun, proper noun, material noun, है ना, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, और एक क्या होता है कलेक्टिव नाउन, फिर काउंटेबल नाउन, अनकाउंटेबल नाउन। इस तरीके से जो पढ़ते हो उसमें आप, आप लोग उलझे रहते हो, मतलब उसी में डूब जाते हो और जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उसको आप करते नहीं। तो इसको हमको क्या करना है, सिंपल सी बात है कि बस एक नज़र में देखना है जो हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, और जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उस पर ज़्यादा डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। कहीं कहीं मैं आज स्पीड को बढ़ा सकता हूँ जहाँ पर कम डिस्कशन क्या हो सकता है, और कहीं कहीं पूरा स्लो बताऊंगा और ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा जहाँ पर ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। अब ज़रा बात करते हैं, देख लो इसके बारे में कि कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन में आप लोग क्या करते हो, काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक कर देते हो, मतलब पहचान नहीं पाते कि कौन सा कॉमन है कौन सा प्रॉपर है। तो ध्यान रखना इस तरीके से। देखो, कॉमन नाउन, कॉमन का मतलब होता क्या है, कॉमन का मतलब होता है सामान्य, है ना, मतलब अपनी भाषा में कहें तो सामान्य होता है। तो सामान्य मतलब अगर मैं बोलूँ कि एक बॉय है, है ना, एक बॉय मतलब एक लड़का, मतलब ये सामान्य सी बात मैंने कहा। लेकिन प्रॉपर का मतलब होता है कोई खास लड़का, कहने का मतलब कोई खास नाम, है ना। तो अगर मैं बॉय बोलूँ तो बॉय का मतलब ठीक है, एक सिंपल सी बात आपने कह दी कि बॉय कोई है। लेकिन अगर मैं बोल दूँ कि कोई प्रेम नाम का लड़का है, है ना, तो मैं किसी खास बॉय का नाम बताया हूँ, तो खास जहाँ आ गया तो समझ जाओ कि खास क्या, क्या इंडिकेट कर रहा है, प्रॉपर, है ना। मतलब प्रॉपर का मतलब खास होता है, कॉमन का मतलब सिंपल सी बात है ना। तो कॉमन का मतलब होता है सिंपल सी कोई बात, यहाँ बॉय हो गया, सिटी हो गया, कोई स्कूल है ना, स्कूल भी आपका कॉमन के अंदर आएगा, गर्ल, समझ रहे हो।
तो ये सब कॉमन नेम है। और कोई खास कोई पर्टिकुलर स्कूल का नाम मेंशन किया रहे तब वहाँ पर आप उसको कह सकते हो कि वो प्रॉपर नाउन है। कोई सिंपली मैं अगर बोलूँ कि कोई गर्ल है तो ये कॉमन है, कॉमन एक नाम बोला हूँ। लेकिन अगर किसी गर्ल के खास नाम को बोल दूँ, है ना, मान लिया जाए गीता, है ना, एक लड़की का नाम है, तो अगर मैं गीता बोल दिया तो समझो कि ये खास नाम क्या कहला रहा है, प्रॉपर नाउन। तो आज से आपको इसको मिस्टेक नहीं करना है, कहीं भी ये वर्ड आपको दिखने को मिल जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं करना है। अब बात करते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन का मतलब होता है कि किसी के गुण, है ना, किसी के गुण के बारे में या फिर किसी स्टेट के बारे में, अवस्था, है ना, किसी स्टेट या फिर किसी के गुण के बारे में भाव प्रकट करता हो, है ना, कोई भावना प्रकट करता हो, तब उसे कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जैसे हैप्पीनेस, लोनलीनेस, फ्रेंडशिप, ये शिप शिप वाले वर्ड है ना, यहाँ पर नेस नेस वाला वर्ड था, यहाँ शिप वाला वर्ड है, देख रहे हो। फिर यहाँ पर करप्शन है, डेडिकेशन है, मतलब टी आई ओ एन वाला है। तो ये सारे वर्ड जो होते हैं ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहलाते हैं। फिर है मैनेजमेंट, डेवलपमेंट, मतलब मेंट मेंट वाले वर्ड जितने आते हैं ये सारे एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहलाते हैं। फिर कई सारे ऐसे वर्ड हैं जो वर्ब को भी इंडिकेट करता है और नाउन को भी इंडिकेट करता है, जैसे लव हो गया, हेट हो गया, एंगर हो गया। तो ये सारे वर्ड होते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। इसमें बहुत ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, बस एक इंट्रो की तरह आप लोग इसको पढ़ लो, देख लो, ठीक है। अब हम लोग मुख्य मुद्दा के ऊपर आते हैं कि कौन-कौन से रूल्स को हमें सीखने हैं। तो ज़रा बात करते हैं कि रूल नंबर 51 क्या है। 50 तक हम लोग देख चुके हैं और 51 में हम लोग बात करते हैं कि क्या है। फर्स्ट रूल कह रहा है कि कई बार किसी नाउन का सिंगुलर या प्लूरल होना उस वाक्य के अर्थ की परिस्थिति पर निर्भर करता है। मतलब ये कह रहा है कि पहले हम पूरे सेंटेंस को पढ़ेंगे, मतलब कहीं आपको लग रहा है कि इस नाउन में प्लूरल होना चाहिए सिंगुलर, अगर आप अटक रहे हो एग्जाम में तो आपको उसके अर्थ को अच्छे से देखना है। हर एक बार जरूरी नहीं होता कि आप पूरे सेंटेंस को पढ़ते चले जाओ। मान लिया जाए फर्स्ट पार्ट में आपको दिख गया कोई एरर तो आप वहीं पर टिक लगा करके चल देना है आपको, है ना, मतलब पूरा इन डेप्थ आपको उसके अर्थ को नहीं जानना होता है। लेकिन अगर आप कहीं अटक रहे हो कि भाई कोई नाउन है वो सिंगुलर है या प्लूरल है, तो थोड़ा सा गौर से पढ़ने की आवश्यकता है आपको, क्योंकि उस सेंटेंस के अर्थ में कहीं ना कहीं छुपा होगा और ये बताने की कोशिश कर रहा होगा कि वो नाउन सिंगुलर है या प्लूरल, समझ रहे हो। तो इसलिए कभी-कभी आपको अपना कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना होगा एग्जाम में। तो वही बात यहाँ पर लिखी हुई है। अब ज़रा बात करते हैं, देखो यहाँ पर जो मैं क्वेश्चन लिया हूँ इसको देखो, ये सारे एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, ये बैंक पीओ का है, एनडीए का है, ये बैंक पीओ का है ना। तो मैं बहुत सारा कलेक्ट किया हूँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को टॉपिक वाइज और कलेक्ट करके आपको मैं दिया हूँ यहाँ पर। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पढ़ो, अच्छे से पढ़ो। इसमें क्या बोल रहा है कि इन टुडेस मीटिंग, मतलब आज की मीटिंग में, वी मस्ट फर्स्ट डिस्कस, कि हमें सबसे पहले डिस्कस करने चाहिए And thrash out the problem one by one, और हमें थ्रैश आउट करने चाहिए सारे प्रॉब्लम को वन बाय वन, हाँ है ना, मतलब एक एक करके सारे प्रॉब्लम को दूर करना चाहिए मैं आज के मीटिंग के फर्स्ट डिस्कशन में, है ना, ये बता रहा है। तो अब जरा देख लो, यहाँ पर आप देख रहे हो कि प्रॉब्लम एक शब्द आया है यहाँ पे, इसके बाद आया है वन बाय वन। अब आपको यहाँ पर सोचना चाहिए कि प्रॉब्लम होना चाहिए या प्रॉब्लम्स होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, प्रॉब्लम, मतलब ये, ये द प्रॉब्लम सही है या फिर द प्रॉब्लम्स होना चाहिए। तो यहाँ पर इसके अर्थ पे जाओ, इसके अर्थ पे कैसे जाना है, जैसे इसका अर्थ बता रहा है कि हमें एक एक करके सारे प्रॉब्लम को दूर करने चाहिए, यही तो सेंस दे रहा है, यही तो अर्थ दे रहा है। तो वन बाय वन कहने का मतलब एक एक करके, मतलब ये है आपके सारे प्रॉब्लम, इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम है, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम है। अब ये कह रहा है कि वन बाय वन हम लोग को एलिमिनेट करते जाना है प्रॉब्लम को, मतलब क्या कह रहा है कि यहाँ बहुत सारे प्रॉब्लम है, उसमें से एक एक करके हम लोग को प्रॉब्लम को हटाना है। तो बहुत सारे प्रॉब्लम की बात कह रहा है। तो ये वन बाय वन जो लिखा हुआ है ना, इससे आपको गेस करना था कि भाई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं प्रॉब्लम्स होना चाहिए, क्योंकि एक ही प्रॉब्लम अगर है तो वन बाय वन होता ही नहीं। मतलब सिंपल सी बात है कि हमें प्रॉब्लम को थ्रेश आउट कर देना चाहिए, ये वन बाय वन लिखा ही नहीं होता। लेकिन हम सेंटेंस के मुख्य शब्द को हटा नहीं सकते, मतलब वन बाय वन को हम हटा नहीं सकते, है ना। तो वन बाय वन यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि इसके पहले जो भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम नहीं है, सिंगल प्रॉब्लम नहीं है, वो प्रॉब्लम्स है। बात समझ रहे हो? फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, देख लो कि आपको कहीं भी कंफ्यूज, अगर कंफ्यूजन होता है एग्जाम में कि वो आ, कोई नाउन है, पर्टिकुलर नाउन है, उसको हमें सिंगुलर समझना है या प्लूरल, तो उसके अर्थ पे कई बार डिपेंड करता है। अर्थ यहाँ पर किससे अनुमान आपको लगाना है, जैसे मैंने अभी बताया कि वन बाय वन यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है कि बहुत सारे प्रॉब्लम हैं, उसके एक एक प्रॉब्लम को हटाना है, मतलब हर एक प्रॉब्लम को एक एक करके, तो एक एक करके मतलब वहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम है, है ना। तो ये सेंस दे रहा है आपको। तो यहाँ पर द प्रॉब्लम है तो इसको द प्रॉब्लम्स करना होगा, है ना। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए, द प्रॉब्लम्स। फिर से पढ़ो इसको, in today's meeting we must first discuss and thrash out the problems one by one. समझ गए? तो पार्ट नंबर सी में आपका एरर था। अब आगे पढ़ो और इसका सेंस निकालो और इसका अर्थ निकालने की कोशिश करो। देखो यहाँ दिया है interviews for the interviews for the posts of lecturers will begin from Monday. यहाँ पर बोल रहा है कि लेक्चरर यहाँ पर होना चाहिए द पोस्ट ऑफ लेक्चरर्स, है ना, the post of lecture, post है सही है, लेक्चरर्स के पोस्ट बहुत सारे हो सकते हैं आपके पास, है ना, लेक्चर्स के पोस्ट बहुत सारे हो सकते हैं, मतलब यहाँ पद की बात कह रहा है, कोई जॉब की बात कह रहा है, तो बहुत सारे पोस्ट हो सकते हैं वहाँ पर, दस बीस तीस ऐसे कुछ हो सकता है, तो यहाँ पर करेक्ट है। अब यहाँ पर बात करते हैं हम लोग, देखो यहाँ इंटरव्यूज लिखा हुआ है, तो क्या यहाँ पर प्लूरल करेक्ट है या फिर बिल्कुल करेक्ट नहीं है? तो जरा देखो, मान लिया जाए आप इंटरव्यू देने के लिए गए, आप इंटरव्यू देने के लिए गए और यहाँ पर पैनल बैठी हुई है। पैनल कहने का मतलब दो चार पाँच आदमी का एक ग्रुप होता है जो आपके इंटरव्यू ले रहे होते हैं।
तो कहने का मतलब इंटरव्यू आप देने जाते हो तो सिंपली यहाँ पर इंटरव्यू देने जाते हो और फिर एक पोस्ट के लिए जाते हो और आपको चार पांच अलग अलग जगह पर इंटरव्यू लिया जाता है। ऐसा तो नहीं किया जाता और अलग अलग तरीके से नहीं लिया जाता। आप सिंपली जाते हो इंटरव्यू के लिए, ना कि इंटरव्यूज़ के लिए। समझ रहे हो बात को? तो यहाँ पर मीनिंग निकल रहा है कि प्रक्रिया एक ही है और वो प्रक्रिया है इंटरव्यू की प्रक्रिया, है ना। बहुत सारी, बहुत सारे प्रोसेस नहीं है वहाँ पर इंटरव्यू के लिए, समझ रहे हो कि नहीं? तो यहाँ पर ये सेंस निकल रहा है कि इंटरव्यूज़ नहीं होना चाहिए, सिंपली यहाँ पर इंटरव्यू होना चाहिए था। इसलिए फर्स्ट पार्ट में एरर था आपका, इंटरव्यूज़ नहीं इंटरव्यू होगा। अगला सेंटेंस पढ़ो, इससे शायद और क्लैरिफाई हो जाए कि मैं क्या यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस तरह से किसी नाउन का सिंगुलर और प्लूरल होना उसके सेंटेंस के अर्थ पे डिपेंड कर रहा है। यहाँ पर पढ़ते हैं, देखो यहाँ पर यह these pro these protests are because of, अब यहाँ पर प्रोटेस्ट्स है तो प्रोटेस्ट मान लिया जाए गवर्नमेंट का कोई स्कीम आता है तो देश में अलग अलग जगह पर प्रोटेस्ट होते हैं, है ना, अलग अलग जगह पर प्रोटेस्ट होते हैं। तो मैं कह सकता हूँ कि बहुत सारे जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो प्रोटेस्ट को प्रोटेस्ट लिखा गया है तो ये बिल्कुल करेक्ट है, है ना। इसका सेंस भी निकल रहा है कि बहुत सारे प्रोटेस्ट पॉसिबल है, मान रहे हो कि नहीं इस बात को? अब यहाँ पर देखो, अच्छा एक बात और, इसके पहले वाले क्वेश्चन में गौर करना एक बात, इंटरव्यू मान लिया जाए एक ही बंदा है और बहुत अलग अलग जगह इंटरव्यू दिया है, मतलब दस कंपनियों में इंटरव्यू दिया है, तो वहाँ पर इंटरव्यूज हम लिख सकते हैं। लेकिन इस सेंटेंस से पता चल रहा है कि किसी खास इंटरव्यू के बारे में बता रहा है और वो खास इंटरव्यू मंडे से शुरू होने वाला है, और जो मंडे से शुरू होने वाला है, जो किसी पोस्ट के लिए जो शुरू होने वाला है, उसके लिए आपको जाना है और वहाँ पर इंटरव्यूज़ नहीं होंगे, एक ही इंटरव्यू होगा। तो इस तरीके से आपको सेंटेंस को पकड़ना था, उसके मीनिंग को, समझ रहे हो बात को? अब ज़रा देखो, अब ऐसा तो नहीं कि बहुत सारा इंटरव्यू दे करके चला आएगा वो मंडे को, है ना, और स्टार्ट होने की बात कर रहा है, मंडे को जो भी बिगिन होगा आपका इंटरव्यू, वो कोई एक ही इंटरव्यू बिगिन होगा, है ना। अब यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन में प्रोटेस्ट यहाँ पर क्लियर है, फिर पूरा पढ़ते हैं। These protest are because of the government's plans to raise the retirement age of public sector employees. यहाँ पर बोल रहा है कि पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयज़ जितने होते हैं उसके एज को बढ़ा देने के बाद बहुत सारे प्रोटेस्ट हो गए, है ना, आप फिर हो रहे हैं। तो यहाँ पर बोल रहा है कि द गवर्नमेंट्स प्लान्स, अब यहाँ पर प्लान्स है भाई, बहुत सारे प्लान्स है, बहुत सारे योजनाएं के बारे में बता रहा है। किस चीज़ की योजनाएं के बारे में? कि जो रिटायरमेंट एज है उसके बढ़ाने के बारे में बता रहा है ये, है ना। तो रिटायरमेंट एज सिर्फ एक प्लान है, उसके मतलब रिटायरमेंट एज को बढ़ाना सिर्फ एक प्लान होगा या बहुत सारे प्लान इसके लिए करने पड़े होंगे? भाई ऐसा तो नहीं होता ना, गवर्नमेंट की कोई भी योजना आती है तो आप देखते हो कि कोई खास चीज़ के लिए कोई एक योजना होती है, बात समझ रहे हो? तो यहाँ पर एक योजना के बारे में बता रहा है, तो इसके लिए बहुत सारे प्लान्स नहीं बनाए गए होंगे, बस एक प्लान तैयार किया गया होगा कि ये रिटायरमेंट एज को बढ़ाने का एक प्लान है। तो प्लान्स कहाँ से आ गया, है ना? तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर प्लान्स ना हो करके सिंपली प्लान होगा।
क्लियर यहाँ तक? बिल्कुल। अब यहाँ बात करते हैं, देखो एक बार फिर से पढ़ देता हूँ कि कई बार किसी नाउन का सिंगुलर या प्लूरल होना उस वाक्य के अर्थ के परिस्थिति पर निर्भर करता है, है ना। तो इतना क्लियर है, और थोड़ा बहुत आप कॉमन सेंस भी लगा लेना उसके अर्थ के अनुसार। जैसे यहाँ पर वन बाय वन से पता चला था कि यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम होंगे, तो यहाँ प्रॉब्लम्स होना चाहिए था। किसी प्रक्रिया के लिए इंटरव्यूज नहीं देने होते हैं, है ना। इंटरव्यू एक सिंगल, अ, प्रोसेस होता है, समझ रहे हो। तो इंटरव्यूज नहीं होगा, इंटरव्यू होगा। हालांकि अगर सेंटेंस चेंज करके दे देता कि आप बहुत सारे इंटरव्यू अपने लाइफ में दिए हो, तो इंटरव्यूज़ वहाँ पर कर सकते थे। लेकिन इस सेंटेंस जो बता रहा है कि कोई इंटरव्यू स्टार्ट होने वाला है मंडे से, इसका मतलब कोई एक इंटरव्यू है ना, एक प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है, अलग-अलग प्रोसेस नहीं, बहुत सारे इंटरव्यूज वहाँ पर नहीं होंगे आपके लिए। तो इस सेंटेंस के हिसाब से इंटरव्यू यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। फिर यहाँ पर बता रहा है कि प्रोटेस्ट, हाँ प्रोटेस्ट माना कि बहुत जगह होते हैं, तो प्रोटेस्ट सही है अपने जगह पर, लेकिन एक रिटायरमेंट एज को रेज करने का एक प्लान तैयार किया गया, अ, अ, किया जाना चाहिए, है ना। और फिर, अ, ऐसा होता भी है, बहुत सारे प्लान की आवश्यकता नहीं होती वहाँ पर, तो प्लान्स होगा, प्लान्स नहीं होगा, प्लान होगा सिंपली, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? अब आगे बढ़ते हैं। अब कहोगे सर पहली दफ़ा में आप इतने टफ वाले रूल को बता जा रहे हो, है ना, तो ऐसी कोई बात नहीं है, टफ नहीं है, ये समझने वाली बात है। अब धीरे धीरे हम लोग बढ़ेंगे आगे, है ना, लेवल कभी घटेगा कभी बढ़ेगा, उस पर आपको टेंशन नहीं लेना है। देखते हैं अब यहाँ पर बोला है कि अगर कोई दो समान कॉमन काउंटेबल नाउन, अब कॉमन नाउन आप लोग जान गए हो कि क्या क्या होता है, है ना, जैसे बॉय अभी अभी बताया है ना, गर्ल, स्कूल, ये सारे क्या है, कॉमन है। प्रॉपर बोलता तो बॉय का नाम होता राम, है ना, यहाँ पर गर्ल का नाम सीता, तो ये प्रॉपर नाउन हो गए। तो कॉमन जान गए। और काउंटेबल, काउंटेबल का मतलब कि जिसको हम काउंट कर सकते हैं और उसका प्लूरल भी बना सकते हैं। तो वही यहाँ पर बोल रहा है कि कॉमन काउंटेबल नाउन होगा, है ना, और दो, दो एक ही तरह के, जैसे यहाँ पर रो है, चलो भाई डे है, मतलब डे कॉमन है, अगर हम मंडे बोल देता तो ये प्रॉपर हो जाता है ना, किसी खास डे का नाम, तो डे है, फिर पेज है, और ये सारे काउंटेबल हैं। काउंटेबल हैं कि नहीं? मान लिया जाए मैं बोलता कि इस बुक में बहुत सारे पेजेस हैं, है ना, तो वहाँ पर पेजेस बोल सकते हैं, मतलब काउंट कर सकते हैं और इसका प्लूरल भी बना सकते हैं। लेकिन कंडीशन है यहाँ पर, क्या कंडीशन है यहाँ पर? कंडीशन है कि अगर इस तरीके के वर्ड कोई प्रीपोजिशन से आपका जुड़ा हुआ हो, जैसे अपॉन है यहाँ पर, बाय है, आफ्टर है, तो काउंटेबल होने के बावजूद भी अगर ये आपको फीलिंग दिला रहा है कि ये बहुत सारे प्लूरल में है, उसके बावजूद भी आपको इसे सिंगुलर में ही रखना है। बात को समझो ज़रा। अगर मैंने कहा कि रो अपॉन रो तो ये करेक्ट है, रोज अपॉन रोज नहीं कर सकते, डेज बाय डेज नहीं कर सकते, पेजेस आफ्टर पेजेस नहीं कर सकते, आपको इसको सिंगुलर में ही रखना होगा। बात समझ में आई? फिर से पढ़ते हैं ज़रा रूल को देखो। बोल रहा है कि अगर दो कोई ऐसा नाउन हो जो ये सारे प्रपोजिशन से जुड़ा हो, इसके जगह पर दूसरा भी प्रपोजिशन पॉसिबल है, तो अगर जुड़े हों तो नाउन सिंगुलर ही होंगे, भले ही इसका भाव प्लूरल का आ रहा हो, मतलब इसका अर्थ प्लूरल निकल रहा हो, उसके बावजूद भी इसे सिंगुलर में ही रखना है, आपको प्लूरल नहीं रखना है। ये बहुत सारे एग्जाम में इस रूल पर बेस्ट क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो और इसके साथ आने वाला वर्ब भी सिंगुलर ही होगा, प्लूरल नहीं करना है उसको। जैसे देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ये पूछा हुआ एसएससी का क्वेश्चन है। यहाँ बोला my sister has read pages after pages of the Bible, मतलब बाइबल के एकदम पेज से पेज, है ना, आ, मतलब पेज से पेज ही वो क्या कर दी है, पढ़ ली है अभी तक, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पर पेज है, पेजेस है, पेजेस है और ये प्रपोजिशन से जुड़ा हुआ है, तो सेंस क्या दे रहा है? अगर मान लिया जाए सिंपली मैं पेज आफ्टर पेज बोलूँ, है ना, यहाँ पर एस को अभी हटा दो, पेज आफ्टर पेज बोलूँ, तो इसका मतलब ये निकलता है कि बहुत सारे पेज वो पढ़ रखी है, तो सेंस तो इसका निकल रहा है प्लूरल का, लेकिन भले ही सेंस प्लूरल का निकले उसके बावजूद भी आपको इसको सिंगुलर में रखना है, क्योंकि ऐसा रखा जाता है, ठीक है, ये रूल कह रहा है। तो पेजेस आफ्टर पेजेस आपको नहीं करना है, पेज आफ्टर पेज करना है, रो अपॉन रो करना है, डे बाय डे करना है, है ना। जैसे नहीं कहते कि आप दिन ब दिन बुद्धिमान हो रहे हो, तो सेंस क्या आ रहा है कि बहुत सारे डेज की चर्चा की जा रही है, लेकिन इस सेंस के बावजूद भी इसे क्या रखना है, सिंगुलर में रखना है। बात समझ में आई? अब इस रूल को मैं इस, इसके पहले वाले रूल के जस्ट बाद ही क्यों रखा, क्योंकि यहाँ पर बोल रहा था कि आपको अपना कॉमन सेंस लगाना है कि कहाँ पर, अ, सिंगुलर होगा, कहाँ पर प्लूरल होगा। जैसे वन बाय वन था यहाँ पर, इससे लग रहा था कि बहुत सारे प्रॉब्लम है, तो इसके पहले वाला नाउन जो है वो प्लूरल में होगा, लेकिन यहाँ पर भी तो सेंस प्लूरल का दे रहा है, यहाँ पर भी सेंस प्लूरल का दे रहा है, लेकिन यहाँ पर प्लूरल नहीं रखते। क्यों? क्योंकि उस इ-, इसके पहले वाले, अ, जो रूल है 51 नंबर रूल का, ये एक्सेप्शन मान सकते हो, है ना, कि उसका एक एक्सेप्शन है ये कि भाई सेंस भले ही प्लूरल का दे रहा हो, उसके बावजूद भी हम इन, इसको क्या रखेंगे, इसको सिंगुलर में ही रखेंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो ये आपका खास एक रूल है जिसको आपको ध्यान रखना ही रखना है। अब बात करते हैं, देखो नेक्स्ट वाला, देखो यहाँ पर बोला है woman after women claimed to speak against the present political situation of Bihar in the meeting. ये भी बैंक पीओ का क्वेश्चन है। अब यहाँ पर बोला, जैसे आप देख लिए विमेन आफ्टर विमेन, अरे भाई आफ्टर से जुड़ा हुआ है दो विमेन, है ना, तो जाहिर सी बात है इसे हमें सिंगुलर में ही रखना है, है ना। सेंस भले ही आ रहा है कि बहुत सारी विमेन के बारे में बता रहा है, लेकिन अगर ये किसी प्रीपोजिशन से जुड़ा हुआ है तो इसको हम सिंगुलर में ही रखेंगे। अब फर्स्ट वाला तो सिंगुलर में है, अगला वाला विमेन है, ई लगा हुआ है, तो यहाँ पर ए कर देंगे, है ना, वुमेन आफ्टर वुमेन। क्लियर है, विमेन नहीं करेंगे, ठीक। तो यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। अगला देखते हैं, यहाँ पर बोल रहा है कि वन ऑफ, मतलब ये शब्द अगर आपको जहाँ भी दिख जाए और उसके बाद जो भी आने वाला नाउन है वो हमेशा प्लूरल में ही होता है, सिंगुलर में नहीं होता। लेकिन ध्यान देना उसका वर्ब सिंगुलर में होता है। ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, देख लो।
मतलब ये वर्ब सिंगुलर क्यों होता है और ये नाउन प्लूरल क्यों होता है, इसके पीछे लॉजिक समझने की कोशिश करना, ये रूल कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं बोलूँ कि one of, one of my students, one of my students, one of my students is very intelligent, ठीक है, इज़ वेरी इंटेलिजेंट। अब देखना ये बिल्कुल ही करेक्ट है, क्यों? क्योंकि वन ऑफ के बाद जो माय स्टूडेंट आया है ये प्लूरल में है, क्लियर, और यहाँ पर वर्ब जो आया वो सिंगुलर में है, इज में है। क्यों है ऐसा? तो जरा देखो, वन ऑफ किस चीज़ का सेंस देता है? वन ऑफ सेंस देता है कि बहुत सारे चीज़ में से एक, बात समझ रहे हो, बहुत सारे चीज़ में से एक। अब ये जो यहाँ पर स्टूडेंट है ये बहुत सारा है, उसी में से तो एक को लिया गया होगा। अब ये एक का सेंस दे रहा है तो एक के लिए आप प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल तो नहीं करोगे ना। एक सिंगल पर्सन का अगर यहाँ पर सेंस दे रहा है तो इसके लिए आप जो भी वर्ब का इस्तेमाल करोगे वो इज का करोगे, ना कि आर का। समझ में आई बात? और वन ऑफ खुद में सेंस दे रहा है कि इसके बाद जो भी होगा वो बहुत सारा होगा, है ना, इसलिए वन ऑफ के बाद ये प्लूरल में होता है नाउन, और इसके बाद आने वाला वर्ब इसके लिए होता है, ना कि स्टूडेंट के लिए, ठीक है। दोहरा देता हूँ, ये इज जो है ये स्टूडेंट के लिए नहीं आया है, ये वन ऑफ के लिए आया है, मतलब किसी एक स्टूडेंट के लिए आया है, इसलिए इज का प्रयोग हुआ है। और वन ऑफ जो सेंस दे रहा है ये दे रहा है कि बहुत सारे में से किसी एक की बात की जा रही है, तो बहुत सारे लोग तो इसके बाद होंगे ही होंगे ना। तो वन ऑफ के बाद जो भी आपका नाउन आया है ये प्लूरल में होना लाजमी है, है ना। अब बात करते हैं, देख लो यहाँ पर एग्जाम्पल में क्या दे रखा है कि one of her firmest belief. अब भाई यहाँ पर देखते हैं आपको समझ आना था कि बिलीफ जो है ये सिंगुलर में है और वन ऑफ के बाद तो प्लूरल में होना चाहिए। अब वर्ब का देखते हैं कि इसके बाद इज है या वॉज है, क्या है। यहाँ दिया one of her firmest belief was that, है ना, वॉज है तो बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट है क्योंकि वर्ब आपका सिंगुलर में होना था और वन ऑफ के लिए आपका वॉज ही आएगा ना कि वर्ब, है ना। क्लियर यहाँ तक? और बिलीफ जो है ये सिंगुलर में आया है जो कि गलत है, यहाँ पर बिलीफ्स होना चाहिए, है ना। तो बिलीफ को क्या करना है, बिलीफ्स, मतलब एफ को हटा के क्या करना है, एफ को हटाना नहीं है, सिर्फ एस को जोड़ देना है। इसमें भी सीखने वाले हो आपके सिंगुलर प्लूरल में कैसे आपका एफ को हटा करके वी ई एस जुड़ता है, है ना, और कई बार वी ई एस नहीं जुड़ता है, वो आप सीखने वाले हो आखिरी क्वेश्चन तक जाते जाते। तो यहाँ पर समझ गए, आगे पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है। आप सिंपल ये पढ़ो कि one of her firmest beliefs, यहाँ पर बिलीफ्स होगा, है ना। मीनिंग समझना है तो मैं पढ़कर सुना देता हूँ। One of her firmest belief, उसका बहुत सारे बिलीफ में से एक बिलीफ ऐसा है, मतलब उसके दस बारह, अ, पंद्रह आस्थाएं ऐसी हैं जिसमें से एक आस्था के बारे में बता रहा है, एक विश्वास के बारे में बता रहा है कि Her friend shouted at her, कि उसकी फ्रेंड उसके ऊपर शाउट की, चिल्लाई, with a view to making her aware of her repeated lapses, कि उसका जो बार बार रिपीट हो रहा है लैप्सेस मतलब नुकसान हो रहा है, हानि हो रहा है, उसके बारे में अवेयर करने के पॉइंट से, अवेयर करने के व्यू से, अवेयर करने के दृष्टिकोण से उसके ऊपर चिल्लाई उसकी फ्रेंड, है ना। तो इसका ये जो बिलीफ था वो एक बिलीफ था, इसलिए वॉज लगा है, और एक बिलीफ होता है इसका मतलब यहाँ पर आ, उसके पास बहुत सारे बिलीफ्स होंगे, इसलिए उस एक बिलीफ के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, समझ गए। तो वन ऑफ सेंस देता है कि ये बहुत सारे में से एक होगा, और बहुत सारे में से एक की बात कर रहा है मतलब ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो ये सिंगुलर का ही काम करेगा क्योंकि वन ऑफ लिखा हुआ है। क्लियर यहाँ तक? चलिए ये रूल आप अच्छे से सीख गए। अब जरा बात करते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि in one of our first conversation. अब देखो in one of, one of है, our first conversation है, फर्स्ट कॉन्वर्सेशन के बावजूद भी, मतलब फर्स्ट को देख करके ये नहीं समझ लेना है कि एक ही बात की गई होगी पहला कॉन्वर्सेशन में, नहीं, फर्स्ट कॉन्वर्सेशन में बहुत सारे कॉन्वर्सेशन हुए होंगे, बातें हुई होंगी, है ना। तो वन ऑफ लिखा हुआ है तो इसके बाद आपको क्या करना है, कॉन्वर्सेशन नहीं कॉन्वर्सेशंस होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर वन ऑफ के बाद आपका कॉन्वर्सेशंस होगा, एस का इस्तेमाल यहाँ पर होगा। ये आपको कंफ्यूज भी कर सकता है क्योंकि प्रीवियस ईयर का किसी Mains एग्जाम से लिया गया है, तो यहाँ पर कंफ्यूज भी कर सकता है। अच्छा फर्स्ट पहला है मतलब एक ही कॉन्वर्सेशन हुआ होगा। भाई बातचीत के दौरान आप एक बातचीत नहीं करते, बहुत सारे बातचीत करते हो। मीटिंग भला आपका पहला हो सकता है, है समझ रहे हो बात को, एक टाइम में एक ही, एक ही मीटिंग हो सकती है, लेकिन किसी से कॉन्वर्सेशन कर रहे हो, बातचीत कर रहे हो, तो उसमें बहुत सारे कॉन्वर्सेशन पॉसिबल हैं। हालांकि ये फर्स्ट के हिसाब से ये डिसाइड नहीं होता कि कॉन्वर्सेशन होगा कि कॉन्वर्सेशंस, लेकिन यहाँ पर डिसाइड हो रहा है वन ऑफ के हिसाब से। वन ऑफ है तो इसके बाद आपको प्लूरल में रखना ही होगा। क्लियर है यहाँ तक? चलिए ये भी क्लियर है। फिर सिंगुलर और प्लूरल में आप कंफ्यूज कर जाते हो ना, बचपन से पढ़ते आते हो कि कैसे क्या करेंगे, डॉग का डॉग्स करेंगे, कैट का कैट्स करेंगे, है ना, एस एस जोड़ेंगे। काफ है अगर, काफ मतलब बछड़ा है, उसको एफ को हटा करके वी ई एस जोड़ा जाता है, काफ को काफ्स करेंगे, है ना। तो ये सारे आप बचपन से पढ़ते आए हो, जिसको हम लोग लास्ट में भी देख लेंगे। लेकिन कुछ ऐसे कॉन्सेप्चुअल चीज़ होते हैं जिसको आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है, जो कंफ्यूज कर देता है अक्सर एग्जाम में, सिंगुलर और प्लूरल में। आपको लग रहा हो क्या सर छोटी छोटी बातें बता रहे हो, ये छोटी बात नहीं है, इससे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछने के चांस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको ढंग से सीखना है इसको। देख लो, ये है आपका ए सेविंग्स अकाउंट, ये सिंगुलर है। इसका अगर प्लूरल बना, मतलब अगर सेंटेंस में दे रखा है तो दे, ऐसे करके देगा। मान लो थ्री सेविंग्स अकाउंट, कहाँ लिखा हुआ है भाई, ये अकाउंट क्यों लिखा हुआ है यहाँ, ये यहाँ पर नहीं होगा, है ना, इसको हटा देना।
मान लीजिए प्लूरल करके सेविंग के, सेविंग्स के पहले थ्री लिखा हुआ है तो होगा three savings accounts. A customs officer, ये सिंगुलर में है, अगर इसको प्लूरल के सेंस में अगर एग्जाम में दिया हुआ हो सेंटेंस में तो देगा, अगर कस्टम्स के पहले फिफ्टी दे दिया, इसका मतलब ये प्लूरल में होगा, तो फिफ्टी कस्टम्स ऑफिसर्स ऐसे होगा। अब आपको समझे नहीं, आपको कि सर मैं कुछ समझा नहीं, सब कुछ तो एक ही जैसा दिख रहा है, कस्टम्स कस्टम्स दोनों जगह दिख रहे हैं, सेविंग्स और सेविंग्स दोनों जगह दिख रहे हैं, मैं समझा कुछ नहीं सर, फिर से रिपीट करो, फिर से सुनो, बताना क्या चाह रहा हूँ। बताना ये चाह रहा हूँ कि यहाँ पर दो वर्ड्स हैं, सेविंग्स और कस्टम्स, ये आ तो सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल हो या प्लूरल के रूप में इस्तेमाल हो, ये आपको हमेशा सेविंग्स ही दिखेगा, कस्टम्स ही दिखेगा, मतलब एस जो है इसका पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। बात समझ में आ रही है? या तो ये सिंगुलर में हो या प्लूरल में। सिंगुलर में हो तो इसके बाद जो भी यहाँ पर नाउन आया होगा वो आपका सिंगुलर में होगा। जैसे यहाँ पर सेविंग्स के बाद अकाउंट आया है तो सही है, सिंगुलर में है। कस्टम्स के बाद ऑफिसर आया है तो सही है क्योंकि ये सिंगुलर में है। लेकिन अगर प्लूरल में अगर आपको जहाँ भी दिख जाए तो सेविंग्स के बाद आपका अकाउंट्स होगा, मतलब वो भी प्लूरल में हो जाएगा। कस्टम्स के बाद आपका ऑफिसर्स होगा क्योंकि प्लूरल का सेंस देगा। बात समझ में आ रहा है? मतलब समझ रहे हो बात को, क्या कहना चाह रहा हूँ? कहना ये चाह रहा हूँ कि सिंगुलर में हो या प्लूरल में, ये दोनों वर्ड्स जो हैं सेविंग्स और कस्टम्स, ये हमेशा सेविंग्स ही होगा, कस्टम्स ही होगा। ये एस हमेशा इसके जो सफिक्स में लगा हुआ है एस, वो हमेशा ही रहेगा, इसका पीछा छोड़ने वाला नहीं है, चाहे वो सिंगुलर में हो या प्लूरल में हो। बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप भूलो नहीं। फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि सेविंग्स और कस्टम्स दो ऐसे वर्ड्स हैं जो हमेशा प्लूरल में ही आपको दिखेंगे। बात समझ में आ रही है? सेविंग्स और कस्टम्स। बात करते हैं आगे, देखो क्या कह रहा है यहाँ पर। यहाँ बोल रहा है कि I have three saving accounts with three different banks, मतलब तीन अलग अलग बैंक के साथ मेरा तीन अलग अलग क्या है, सेविंग अकाउंट है। तो कहोगे सर बचपन से सुनते आ रहे हैं सेविंग अकाउंट, सेविंग अकाउंट है ना, आपके इसमें भी देख, एटीएम में जा, पी, क्या कहते हो, हाँ एटीएम में जाते हो तो वहाँ भी देखते हो कि सेविंग अकाउंट से निकालना है कि करंट अकाउंट से, ऐसे करके देखते हो। तो वहाँ पर हो सकता है मैं गौर नहीं किया हूँ कि सेविंग्स वहाँ पर लिखा है कि नहीं, लेकिन हमेशा गौर करने वाली बात है कि सेविंग कभी भी अकेला नहीं रहेगा, इसके साथ एस रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पर एरर क्या है, भले ही यहाँ पर है कि थ्री सेविंग अकाउंट्स, अकाउंट्स तो है प्लूरल क्योंकि थ्री के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो तीन अकाउंट्स हैं तो सही है अकाउंट्स, लेकिन सेविंग कभी अकेला बेचारा बन के नहीं बैठा रहेगा, इसको साथ देने वाला एस हमेशा ही दिखेगा आपको, चाहे वो सिंगुलर में हो या प्लूरल में हो। ठीक है, अब बात करते हैं अगला सेंटेंस। यहाँ पर यह the central government has released vacancies for three custom officers. अब मैं क्या बताया, कि 300 है तो चलो कस्ट ऑफिसर्स है, प्लूरल है, करेक्ट है, लेकिन अगर सिंगुलर रहे या प्लूरल रहे, ये कस्टम हमेशा आपको एस के ही फॉर्म में दिखेगा, इसलिए यहाँ पर आपको कस्टम्स लिखना पड़ेगा। फिर से दोहरा देता हूँ एक बार, आखिरी बार, सेविंग्स और कस्टम्स हमेशा आपको प्लूरल फॉर्म में ही दिखेंगे, भले ही इसका इस्तेमाल सिंगुलर सेंटेंस में हो, सिंगुलर नाउन के रूप में हो या प्लूरल नाउन के रूप में हो, ये हमेशा सेविंग्स ही दिखेगा, कस्टम्स ही दिखेगा। क्लियर है यहाँ तक? और ये बहुत, मुझे लगता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछने के चांसेस भी हैं, क्योंकि इन छोटे-छोटे बातों पर लोग ध्यान नहीं देते। तो सिंगुलर में भी दिखे तो भी ये प्लूरल जैसा दिखेगा, लेकिन ध्यान देना इसके बाद आने वाला जो भी है, अगर सिंगुलर में है तो ये सिंगुलर में रहेगा और प्लूरल सेंटेंस है वहाँ पर तो ये प्लूरल में हो जाएगा इसके बाद वाला, ठीक है। अब बात करते हैं हाँ नेक्स्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बोला है कि समन्स, समन का मतलब होता है कि जैसे आप कोई गलती कर दिए हो और न्यायालय ने आपको बुलाया है, है ना, तो जो भी एक बुलावा पत्र भेजता है आपको, है ना, तो नोटिस जो भेजता है, कहते हो कि नोटिस आया है, है ना, घर कहाँ से, कोर्ट से एक नोटिस आया है, तो उसको बोलते हैं समन। समन का मतलब होता है एक बुलावा पत्र। तो ये जो समन्स है ये एक सिंगुलर नाउन है, इसमें एस देखते साथ ऐसा नहीं समझ लेना है कि प्लूरल में है। तो मैं इसलिए इसको ऐड किया हूँ यहाँ पर कि लोग अक्सर गलतियाँ कर देते हैं कि समन्स है कि हाँ भाई ये तो प्लूरल है क्योंकि समन के साथ एस लगा हुआ है, लेकिन ये प्लूरल नहीं है, समन्स आपका सिंगुलर है। तो फिर कहोगे सर बताओ कि समन्स का हम फिर प्लूरल का अगर इस्तेमाल करना हो प्लूरल जैसा, तो इसको हम प्लूरल कैसे बनाएंगे? ऑब्वियस सी बात है, इसके साथ ई एस जोड़ दो, समन के साथ, समन्स के साथ अब क्या करना है, ई एस जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा ये समन्सेस। क्लियर है यहाँ तक? तो समन्स जो है ये हमेशा सिंगुलर में है, भले ही इसके साथ एस लगा हुआ है, इसका प्लूरल बनाएंगे तो समन्सेस होगा। ध्यान देना स्पेलिंग पर भाई, और इसका स्पेलिंग एरर में भी पूछा गया है, समन्स में क्या है, कई बार आपका एम उड़ा देगा, है ना, कई बार आपका एस उड़ा देगा, तो ध्यान देना समन्स हमेशा समन्स होता है, एस के साथ होता है और ये सिंगुलर होता है, लेकिन इसका प्लूरल बनाना हो तो समन्सेस होगा। जैसे यहाँ पर मैं बता देता हूँ, देखो यहाँ पर है फाइव समन्स, भाई पाँच है तो इसके बाद तो प्लूरल आएगा। अब आप सोचोगे कि सर ये एस लगा है तो ये ऑलरेडी प्लूरल में है, जो कि गलत है, ये प्लूरल में नहीं है, फाइव है तो इसके साथ आपका आना चाहिए समन्सेस, तो एस के साथ आप ई एस जोड़ दो, जैसे यहाँ पर था प्लूरल फॉर्म में, है ना, तो five summonses have been issued against him for the charge of robbery. Clear यहाँ तक? <clears throat> तो यहाँ पर फाइव समन्सेस होगा, ठीक है, क्या होगा, फाइव समन्सेस, ई एस जोड़ना पड़ेगा, फर्स्ट पार्ट में एरर था।
आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। हाँ, इसी पर बेस्ट और सारे क्वेश्चंस हैं। Summons has been issued against him for the charge of robbery. अब सेम क्वेश्चन है, लेकिन इसके पहले, इसके पहले फाइव था, है ना, यहाँ पर तो फाइव है नहीं भाई, तो क्या करोगे, कैसे करोगे? समन्स हैज़ बीन, जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है सर। क्यों? क्योंकि ये सिंगुलर में है और सिंगुलर का इस्तेमाल तो कर ही सकते हैं इसको, और इसके साथ सिंगुलर वर्ब भी आया, हैज़ बीन, हैव रहता तो मैं कह सकता था कि ये प्लूरल के लिए था तो यहाँ पर समन्सेस हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर समन्स है, सिंगुलर है, हैज़ बीन है, करेक्ट है, issued against him for the charge of robbery, ये सारे करेक्ट हैं। तो लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर कुछ एरर है। क्या एरर है? क्योंकि समन्स मतलब बुलावा पत्र जारी किया गया, कितना बुलावा पत्र, तो जाहिर सी बात है अगर ये सिंगुलर है, वर्ब भी सिंगुलर है, तो कोई एक, एक ही तो दिया गया होगा, एक ही बुलावा पत्र तो भेजा गया होगा, इसलिए इसके पहले आपको क्या लिखना था, अ, समझ रहे हो, a summons has been issued against him for the charge of robbery, मतलब एक बुलावा पत्र को भेजा गया या फिर एक बुलावा पत्र को जारी किया गया, है ना, इशूड के सेंस में लिखा जाता है हालांकि, है ना। <clears throat> और भी एक दो वर्ड इसके साथ आते हैं समन के साथ। तो यहाँ पर गौर फरमाने वाली बात ये थी कि सब कुछ करेक्ट था, ये सिंगुलर में था, तो सिंगुलर था तो भाई इसके पहले कम से कम ए तो दोगे ना, है ना, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ तक बिल्कुल करेक्ट है, ए होना चाहिए था वहाँ क्योंकि ये सिंगुलर था। फिर यहाँ पर देखो several summons have been issued, अब यहाँ पर समन्स के पहले सेवरल दे दिया है, एस देखोगे सोचोगे ये प्लूरल में है तो सही है, लेकिन ये बिल्कुल सही नहीं है। क्यों? क्योंकि सेवरल के लिए इस्तेमाल होगा प्लूरल, और सेवरल के लिए यहाँ पर देना पड़ेगा समन्स, समन्स नहीं सम, समन्सेस, ठीक है, समन्सेस यहाँ पर करना पड़ेगा आपको। क्लियर है यहाँ तक? तो समन्स को अभी देखा हम लोगों ने कि क्या देखा भाई, कि समन्स जो है <clears throat> ये अपने आप में सिर्फ सिंगुलर है, <clears throat> और अगर इसका प्लूरल का इस्तेमाल करना हो तो समन्सेस होगा। चलो इतना तो हम लोग सीख गए। नेक्स्ट है कि चाहे सिंगुलर हो, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल, हमेशा इनिंग्स का प्रयोग होता है। मतलब इनिंग, मैच का जो इनिंग होता है, पारी जिसको कहते हैं, फर्स्ट पारी सेकंड पारी, है ना। मतलब अगर क्रिकेट देखते हो तो उसमें क्या होता है कि फर्स्ट पारी में, अ, ऑस्ट्रेलिया खेल रहा होता है, सेकंड, अ, बैटिंग कर रहा होता है, तो सेकंड पारी में क्या, कौन बैटिंग करता है, इंडिया करता है। तो इस तरीके से उस पारी को कहते हैं इनिंग्स। तो ये इनिंग कभी आपको इकलौता नहीं दिखेगा। जैसे इसके पहले भी हमने एक वर्ड को देखा है, है ना, सेविंग्स और कस्टम्स, वो कभी अकेले नज़र नहीं आएंगे, चाहे वो सिंगुलर में इस्तेमाल हो चाहे प्लूरल में। इसी तरीके से इनिंग्स भी है, आपको चाहे ये सिंगुलर में दिखे या प्लूरल में। अच्छा, इसके पीछे लॉजिक भी है। देखो बहुत सारे रूल के पीछे इतने सारे लॉजिक हैं जो मैं समझाता नहीं हूँ, इसलिए नहीं समझाता क्योंकि एक हज़ार अगर, अ, रूल्स को मैं बता रहा हूँ उसके पीछे सबका लॉजिक अगर मैं देता चलूँ तो पता है, हालांकि सबका लॉजिक नहीं होता, रूल इज़ रूल, सबके पीछे लॉजिक नहीं होता, जो बन गया वो बन गया रूल, समझ रहे हो। तो लेकिन बहुत सारे रूल्स के पीछे लॉजिक होते हैं और मैं सबका डिस्कशन करता चलूँ तो वन थाउजेंड रूल्स के पीछे अगर मैं पाँच सौ का भी, अ, डिस्कस कर दूं तो समझ जाओ कि बहुत टाइम टेकिंग हो जाएगा वो, है ना। लेकिन यहाँ एक छोटी सी बात समझा देता हूँ कि इनिंग्स हमेशा क्यों होता है। क्रिकेट खेलते हो तो क्या एक ही इनिंग मतलब फर्स्ट पारी ही खेल करके कोई मैच समाप्त होता है? नहीं होता ना, दोनों पारियाँ खेली जाती हैं। तो ये हमेशा प्लूरल में ही होता है। लेकिन कुछ ऐसे गेम होते हैं जो एक ही पारी में खेला जाता है और समझ लिया जाता है कि भाई वहाँ पर कौन जीता कौन हारा, है ना। वहाँ पर ब्रेक नहीं होता, मतलब बीच बीच में ब्रेक नहीं होता, है ना। तो इस सेंस में वहाँ पर हम सिंगुलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर यहाँ पर मेन जो मुद्दा है वो क्या है समझने लायक, देखो कि इनिंग्स आपको जहाँ भी दिख जाए ये इनिंग नहीं दिखेगा, ये एस के साथ ही हमेशा दिखेगा। लेकिन अगर वहाँ पर ख़ास तौर से बेसबॉल मेंशन किया हुआ रहे तो सिंगुलर का इस्तेमाल हो तो इनिंग का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर यहाँ तक? लेकिन ऐसा कभी आपके एग्जाम में पूछेगा नहीं, बेसबॉल से रिलेटेड कभी पूछा नहीं गया है। लेकिन मेरे जहन में था कि बेसबॉल में इनिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी खेल में आप, बाकी क्या बेसबॉल के जैसा एक दो और भी खेल है तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इन जनरल आपके एग्जाम में जो पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं इस चीज़ को लेकर के कि कहीं आप इनिंग्स को इनिंग के तौर पर तो नहीं इस्तेमाल करते, समझ रहे हो। तो हमेशा आपका इनिंग्स ही होगा और ज़रूरत के हिसाब से अगर ये सिंगुलर की तरह यूज हुआ है तो उसके साथ वर्ब सिंगुलर का इस्तेमाल होगा, प्लूरल के जैसा यूज हुआ है तो प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होगा। जैसे यहाँ पर क्या दिया है क्वेश्चन में समझ जाओगे। देखो यहाँ दिया कि it is very difficult to chase a huge score, ये बहुत ही डिफिकल्ट है एक बहुत बड़ा स्कोर को का पीछा करना in the second inning, second inning में, यही तो बोल रहा है। अब जरा देखो सेकंड है मतलब दूसरा इनिंग है, अब दूसरा इनिंग है मतलब दूसरे इनिंग की बात कर रहा है, मतलब एक सिंगुलर की बात कर रहा है, है ना, सिंगुलर की बात कर रहा है, उसके बावजूद भी आपका यहाँ पर इनिंग ना होकर के इनिंग्स होगा। सेकंड को देख करके दो नहीं समझ लेना है, दो होता है और कार्डिनल, और सेकंड को बोलते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये सारे वर्ड को बोलते हैं ऑर्डिनल नंबर, है ना। तो ऐसा नहीं समझ लेना, सेकंड का मतलब है कि बस एक इनिंग की बात कह जा, कही जा रही है जो कि दूसरे वाली इनिंग है। तो यहाँ पर सेकंड इनिंग का मतलब है कि कोई एक इनिंग है, उसके बावजूद भी ये गलत है। क्यों? क्योंकि ये इनिंग नहीं इनिंग्स होगा। क्लियर है? क्योंकि इनिंग जो है, इनिंग्स जो है वो अकेले कहीं नहीं होता, इसके साथ एस रहता ही रहता है। फिर यहाँ पर देखो the first inning of the match was very sensational, मतलब बहुत ही उत्तेजनापूर्ण था, है ना। कौन सा? फर्स्ट इनिंग मैच का। अब जरा बात करते हैं, देखो फर्स्ट है तो यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि इनिंग करेक्ट है, नहीं, इनिंग अकेले कभी आता ही नहीं, इनिंग्स आएगा इसके साथ, है ना। और यहाँ पर वॉज दिया हुआ है, मतलब एक इनिंग की बात कही जा रही है इसलिए वॉज का इस्तेमाल हुआ है, मतलब सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल हुआ है, तो ये करेक्ट है। लेकिन यहाँ पर देखोगे कि ऑल इनिंग्स दिया हुआ है तो इसके साथ हम वर्ब का इस्तेमाल आर के रूप में भी कर सकते हैं, मतलब प्लूरल वर्ब के इस्तेमाल में यूज कर सकते हैं, क्योंकि ऑल इनिंग्स आपका क्या है, प्लूरल नाउन है, समझ गए। तो वही चीज़ कह रहा था कि चाहे, फिर से देखो यहाँ पर रूल में, चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल, हमेशा इनिंग्स ही लिखाएगा, है ना। और ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर आप सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर, अ, प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करोगे। जैसे यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन में था फर्स्ट इनिंग, इनिंग्स, है ना, फर्स्ट इनिंग्स था, तो इसके लिए हम वॉज का इस्तेमाल किए क्योंकि एक ही इनिंग की बात कही जा रही है। यहाँ पर ऑल इनिंग्स मतलब बहुत सारे इनिंग्स, तो वर्ब का इस्तेमाल आर के रूप में इस्तेमाल किए हैं, ठीक है। तो आपको बस यहाँ पर छोटी सी बात ध्यान में रखनी है कि इनिंग्स जो है वो कभी अकेला नज़र नहीं आएगा, इसके साथ एस रहेगा ही रहेगा, क्लियर है। और अगर गलती से एग्जाम में दे दे बॉस बेल, अ, बेसबॉल, है ना, बेसबॉल दे दे, मतलब गेम का नाम मेंशन किया हुआ रहे और फर्स्ट इनिंग की बात कही जा रही हो तो वहाँ पर इनिंग करेक्ट हो जाता। और अगर कोई खेल का नाम वहाँ पर मेंशन ना किया रहे बेसबॉल जैसा, तो सिंपली ये समझ लेना है कि इनिंग कभी इनिंग नहीं रहेगा, इनिंग्स हो जाएगा, ठीक है, चाहे वो सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल हो या प्लूरल के रूप में। अब बात करते हैं आगे, फिर सेम पैटर्न पर बेस्ट है। देखो यहाँ पर क्या कि चाहे सिंगुलर या प्लूरल नाउन के रूप में यूज होता हो, लेकिन आर्म्स जो है, आर्म्स का मतलब क्या होता है, ये आर्म्स नहीं बोल रहा हूँ, देखो ये आर्म्स का मतलब हथियार होता है, यहाँ पर आल्म है, आर्म्स, ठीक है, आर्म्स ही पढ़ते हैं इसको। तो इसको, इसको हमेशा प्लूरल फॉर्म में ही लिखा जाता है। उसी तरीके से इनिंग्स के तरीके से इसको भी आर्म्स ही लिखा जाता है। अकेला आर्म आपको कभी देखने को नहीं मिलेगा, चाहे वो सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल हो या प्लूरल के। लेकिन उसके अगर सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल हुआ है, सिंगुलर नाउन के रूप में, तो सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, और अगर प्लूरल के जैसा यूज हुआ है तो प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन आल्म हमेशा आपको सिर्फ आल्म नहीं दिखेगा, आर्म्स ही दिखेगा, मतलब इसके साथ एस जुड़ा हुआ रहेगा, जैसे इनिंग्स में था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ पर बोल रहा है कि one should never give alms to the beggar, मतलब भिखारियों को हमें नहीं देना चाहिए। क्या भीख नहीं देना चाहिए? क्यों? क्योंकि as it only increases the numbers of beggars, क्योंकि यह जो है, ये जो भी, भीख है, ये हमेशा नंबर ऑफ बेगर्स की संख्या को बढ़ा देता है, है ना। अब देखो ईट का इस्तेमाल हुआ, मतलब ये सिंगुलर के रूप में बात कह रहा है, है ना, आर्म्स के बारे में। तो भाई ये आर्म अकेला नहीं दिखेगा, इसके साथ एस दिखेगा दिखेगा, है ना। तो बी नंबर पार्ट में आ रहा था, एस लगाना पड़ेगा। सेकंड में है, अब देखो यहाँ पर alms are given to the poors. अब यहाँ पर क्या करना है, आर्म्स है, चलो ये सही है, आर्म्स के रूप में अगर हम प्लूरल के रूप में इस्तेमाल किए हैं तो बिल्कुल सही है, आर्म्स आर गिवन, ये भी सही है, लेकिन फिर भी ये सेंटेंस गलत है और इसका संबंध है पिछले वीडियो से, मतलब पिछले, पिछला जो लेक्चर मैं दिया हूँ, फर्स्ट लेक्चर थाउजेंड रूल्स के जो फर्स्ट लेक्चर है उसमें मैं बता दिया हूँ। अब इसमें देखते हैं कि कौन गौर फरमाता है कि इसमें एरर क्या है। Alms are given to the poors, फिर से पढ़ देता हूँ, alms are given to the poors, है ना। तो ये आपको ध्यान देना है और आपको कमेंट में बताना है इसमें क्या गलती है जो पिछले वीडियो से रिलेटेड इसमें गलती है, बाकी यहाँ पर सब कुछ सही है, ठीक है। हिंट में बता दिया पिछले वीडियो से रिलेटेड यहाँ पर एरर है।
अब बात करते हैं आगे, देखो यहाँ पर है कि क्लोथ्स, क्लोथ मतलब कपड़े का इस्तेमाल, तो बोल रहा है कि क्लोथ्स का इस्तेमाल जो होता है का प्रयोग हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में होता है तथा इसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होता है। मतलब क्लोथ्स जहाँ भी दिख जाए, क्लोथ्स जहाँ भी दिख जाए तो इसको समझना है कि प्लूरल नाउन है और इसके साथ प्लूरल वर्ब का भी इस्तेमाल होगा। लेकिन एक यहाँ पर नोट करने वाली बात है कि क्लोथ, क्लोथ का, क्लोथ का मतलब क्या है? कप-, कपड़ा, तो इसका दो रूप होते हैं, मतलब इसका प्लूरल का दो रूप होता है। पहला होता है क्लोथ्स, मतलब सिंपली एस लगा देंगे। दूसरा होता है कि क्लोथ्स का प्लूरल जो है क्लोथ्स भी होता है, मतलब ई एस भी ऐड करेंगे, समझ रहे हो। यहाँ पर एस कहाँ इस्तेमाल करते हैं, एस वाला कहाँ, ई एस वाला, ये समझो। यहाँ पर देखो क्लोथ्स में अगर ई एस ऐड है तो इसका मतलब होता है पोशाक, पोशाक का मतलब ड्रेस है ना, कोई खास ड्रेस है आपके पास, सिला हुआ ड्रेस। तो स्टिच्ड जो होता है क्लोथ्स, उसके लिए पोशाक और ड्रेस के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं क्लोथ्स का। लेकिन अगर क्लोथ के साथ सिंपली एस लगा है तो इसका मतलब समझना है अनस्टिच्ड क्लोथ, मतलब बिना सिला हुआ कपड़ा समझना है। जैसे आप कोई कपड़े का दुकान जाते हो है ना, तो बहुत बड़ा बड़ा बंडल रखा होता है ना, शर्ट के कपड़े का, पैंट के कपड़े का, तो वहाँ देखते हो तो वो अनस्टिच्ड होता है, वो सिला हुआ तो रहता नहीं है। तो उस सेंस में अगर हमें प्लूरल का इस्तेमाल करना हो क्लोथ का, तो क्लोथ के साथ सिंपली एस लगा होगा। लेकिन अगर क्लोथ के साथ ई एस लगा होगा तो सिंपल सी बात जान जाना है कि भाई, अ, यहाँ पर इसका मीनिंग देगा पोशाक का, ड्रेस का। आप बहुत आसानी से समझ जाओगे, बहुत आसानी से समझ जाओगे इस क्वेश्चन से ही। क्या कह रहा है देख लो, यहाँ पर बोल रहा है you need some suitable clothes for the party tonight thrown by your intimate friend. मतलब जो तेरा जिगरी आ रहा है उसके द्वारा जो पार्टी दी जा रही है आज की रात, उसमें तुम्हें कोई सुटेबल क्लोथ्स की आवश्यकता है, है ना। तो यहाँ पर देखो सम दिया है, इससे पता चल जा रहा है भाई कि प्लूरल होगा आगे, है ना। और प्लूरल होगा मतलब क्या, क्लोथ्स तो पहनने हैं आपको, तो क्या आप अनस्टिच्ड पहन के जाते हो या फिर सिला हुआ कपड़े पहन के जाओगे किसी पार्टी में? सिला हुआ मतलब ड्रेस पहन के जाओगे, तो ड्रेस के सेंस में यहाँ पर इस्तेमाल करना था, इसलिए एस, एस नहीं लगाना पड़ेगा, यहाँ पर ई एस लगाना पड़ेगा। तो क्लोथ का प्लूरल यहाँ पर क्लोथ्स होगा। मुझे उम्मीद है आप इसको समझ गए अच्छे तरीके से। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बोला है कि बिलोंगिंग्स, मतलब जिसका मतलब सामान होता है। हालांकि बिलोंग का मतलब वर्ब के रूप में होता है, जिसका मतलब होता है कि कहीं से बिलोंग करना, कहीं से वास्ता रखना, कहीं से संबंध रखना, है ना, कहीं से वास्ता रखना। तो यहाँ पर देखो, लेकिन यहाँ पर बिलोंगिंग्स का इस्तेमाल जो हुआ है ये हुआ है सामान, सामान और संपत्ति के सेंस में, है ना। जैसे आप कहीं पर ट्रेन पे जा रहे हो और आपके साथ एक लगेज है, उसमें जो भी सामान रखे हुए हैं वो आपकी संपत्ति है, वो आपका सामान है, उसको कहते हैं बिलोंगिंग्स, ठीक है। तो बिलोंगिंग्स का प्रयोग हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में होता है और इसके साथ भी जो वर्ब का इस्तेमाल होता है वो हमेशा प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होता है। तो ध्यान देना, बिलोंगिंग भी कभी आपको सिंपल बिलोंगिंग नहीं दिखेगा, बिलोंगिंग्स दिखेगा, इसके साथ एस लगे होंगे, क्योंकि आप जो भी सामान कैरी करते हो अपने साथ वो एक सामान नहीं होता। एक चम्मच उठा करके चल दिए, है ना, एक सिंपली बैग उठा करके चल दिए, उसमें कोई सामान ना हो तो वो आपका सामान नहीं कहलाता।
आप जब भी सामान कैरी करते हो तो उसमें बहुत सारे सामान होते हैं, इसलिए ये हमेशा बिलोंगिंग्स के रूप में ही आता है और इसके साथ वर्ब का भी इस्तेमाल होता है प्लूरल का। क्लियर है यहाँ तक? तो लॉजिक भी समझते जा रहे हो स्पीड में, है ना, देखते जाओ। अब यहाँ पर पूछा क्या है देख लो, यहाँ पर पूछा है कि क्वेश्चन में कि my belonging had been stolen, मेरा जो बिलोंगिंग है मतलब सामान है वो चोरी हो गया। From the waiting room, waiting room से चोरी हो गया। As soon as I became somnolent, कि जैसे ही मैं थोड़ी सी नींद लिया कि मेरा सामान चोरी हो गया। तो मेरा सामान के सेंस में यहाँ पर दिया है, मतलब ये नाउन है, तो कभी भी बिलोंगिंग नहीं होता, आपके एक सामान नहीं होते वहाँ पर, बहुत सारे सामान होते हैं, है ना, तो बिलोंगिंग्स होगा, बिलोंगिंग्स, ठीक है। तो यहाँ पर एस का लगाना मस्ट था, ज़रूरी था। क्लियर यहाँ तक? अब अच्छा यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट है, देखो सोमनोलेंट, सोमनोलेंट का मतलब होता है अ, अ, नींद ले लेना। जैसे ही मतलब मैं थोड़ा सा सुस्त हुआ, जैसे ही नींद ले लिया तो वैसे ही मेरा सामान चोरी चला गया, तो इसका मतलब होता है थोड़ा सा सुस्त आ जाना, थोड़ा सा नींद ले लेना। यहाँ पर एक रूट वर्ड है आपका सोमना, है ना, सोमना वर्ड से बना है, जिसका मतलब क्या था, सोमना, सोमनोस, इस वर्ड से बना है, जिसका मतलब होता है नींद, स्लीप, है ना। तो इसके बेस्ट पर आप मुझे कमेंट में बताओगे क्वेश्चन, हालांकि मैं बता चुका हूँ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में इसके बारे में। देखो एक वर्ड है सोमनाम्बुलिस्ट, सोमनाम्बुलिस्ट, ठीक है, इसमें दो है, एक सोमना है और एक एम्बुलिस्ट है, है ना, एक एम्बल से बना है, एक सोमनाथ से बना है, दो रूट वर्ड हैं इसके, और इसका मीनिंग क्या है आप मुझे कमेंट में बताओगे। ये आपका होमवर्क है एक तरह से, कमेंट में मुझे बताना है कि सोमनाम्बुलिस्ट का क्या मतलब होता है। अब ज़रा बात करते हैं, यहाँ बिलोंगिंग्स का सेंस था जो ये नाउन से था, इसलिए इसको हमेशा प्लूरल रखे। लेकिन बिलोंगिंग कई बार क्या होता है, वर्ब का चौथा रूप होता है ना, I N G continuous रूप बोलते हैं, हालांकि चौथा रूप नहीं बोलते उसको। बिलोंग, बिलोंगिंग अगर लिखे हम, सिंपली बिलोंगिंग दिख जाए तो इसका मतलब है कि आप कहीं से वास्ता रख रहे हो, संबंध रख रहे हो, है ना। तो ये वर्ब है, वर्ब का I N G वाला फॉर्म है यानी कंटिन्यूअस वाला फॉर्म है। तो यहाँ पर क्या है भाई देख लो, एक क्वेश्चन यहाँ पर भी पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया कि I am belonging to India, मैं इंडिया से बिलोंग कर रहा हूँ, and I am proud to be an Indian for a number of reason. बहुत सारे कारण हैं कि मैं इंडियन होने का गर्व महसूस करता हूँ। यहाँ पर कुछ एरर दिख रहा है, यहाँ पर बिलोंगिंग का इस्तेमाल नाउन के रूप में नहीं हो रहा है। आप इंडिया से संबंध रख रहे हो, आप इंडिया से सामान नहीं रख रहे हो, कोई संपत्ति नहीं रख रहे हो, समझ रहे हो, संबंध रख रहे हो, तो संबंध में ये बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। लेकिन ध्यान देना, बिलोंगिंग यानी बिलोंग का, बिलोंग का कभी भी I N G form नहीं यूज होता, इसका कंटिन्यूअस फॉर्म का इस्तेमाल नहीं किया जाता। और इसके साथ कौन-कौन से ऐसे हैं भाई, जैसे ओन है, ओन का कभी भी I N G वाला फॉर्म नहीं देखोगे, ओनिंग। बिलोंग का कभी I N G वाला फॉर्म नहीं देखोगे, बिलोंगिंग, जब ये वर्ब के तरह यूज हो, है ना। बिलोंगिंग के साथ हमेशा टू का इस्तेमाल होता है, देख रहे हो यहाँ पर।
फिर प्रोसेस का कभी प्रोसेसिंग नहीं देखोगे, हैव का हैविंग नहीं देखोगे। लेकिन आप कहोगे सर हैविंग तो बहुत बार देख चुका हूँ, क्या अर्थ होता है? तो देखो बिलोंगिंग का मतलब कहीं से अधिकार रखना, कहीं से संबंध रखना। ओन का मतलब ही किसी चीज़, आ, आ, कोई चीज़ का आपके अधिकार में होना, है ना। प्रोसेस का मतलब भी होता है किसी चीज़ का अधिकार में होना। हैव का मतलब भी होता है, जैसे बोलते हैं I have a car, I have a car कहते हो, मतलब ये कार है आपके पास, है ना। तो हैव का इस्तेमाल किस तरीके से हुआ, आपके पोसेशन के इस, रूप में इस्तेमाल हुआ, मतलब वो चीज़ आपका है, है ना। तो ओनिंग के सेंस में या फिर प्रोसेस के सेंस में, मतलब आप, आपके पास वैसा कुछ रखने के सेंस में अगर इस्तेमाल हैव का हुआ है तो वहाँ पर कभी भी हैविंग का इस्तेमाल नहीं करते। लेकिन कहोगे सर कई बार देखा हूँ, जैसे कि I am having my food, I am having my food right now, my food right now, है ना, ऐसा लिखते हो आप, आप बोलते हो, है ना। मतलब मैं अभी क्या कर रहा हूँ कि अपना फूड खा रहा हूँ, मतलब खाना खा रहा हूँ। तो इस सेंस में हैविंग का इस्तेमाल करेक्ट है, मतलब खाने के सेंस हैव का बहुत रूप में इस्तेमाल होता है। एक तो पोसेशन के रूप में अगर इस्तेमाल हुआ है, जैसे आई हैव अ कार, तो उस सेंस में I am having a car नहीं कह सकते हो। अगर आपने कह, कह दिया कि I am having a car, उसका मतलब है आप कार को खा रहे हो, जो कि पॉसिबल नहीं है, मीनिंगलेस बात है। तो वहाँ पर खाने के सेंस में हैविंग का इस्तेमाल करते हैं, जो कि करेक्ट है। लेकिन हैव का सेंस प्रोसेस और ओन के रूप में अगर इस्तेमाल किया जाता हो तो I N G का फॉर्म उसमें नहीं होता। तो यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि भाई बिलोंग टू और फिर ओन, प्रोसेस, हैव, अगर इसका पोसेशन से रिलेटेड अगर वर्ब के रूप में इस्तेमाल हुआ तो इसका I N G का फॉर्म नहीं होता, यानी कंटिन्यूअस फॉर्म इसका नहीं होता। समझ गए बात को? अब कहोगे सर अभी अभी आपने बताया कि वर्ब का चौथा फॉर्म नहीं होता, क्यों नहीं होता? आप सिर्फ बोल रहे हो कंटिन्यूअस फॉर्म होता है, जैसे बचपन से पढ़ते आओ वर्ब का first form, second form, third form, fourth form, fifth form, ऐसा होता है। ऐसा नहीं कहा जाता, ग्रामर में कंटिन्यूअस फॉर्म होता है, ना कि चौथा फॉर्म। क्यों नहीं होता ये मैं टेंस वाले वीडियो में बना रखा हूँ, आप जा करके देख लेना कभी अगर टाइम मिले आपको तो, ठीक है। तो यहाँ पर समझ गए कि यहाँ पर बिलोंगिंग ना होकर के क्या होगा, I am belonging ना होकर के होगा I belong. क्या होगा, आई बिलोंग टू इंडिया। और फिर ही रहता है यहाँ पर तो ही बिलोंग्स टू इंडिया, है ना, ही बिलोंग्स टू इंडिया हो जाता, ना कि ही इज़ बिलोंगिंग। करेक्ट है यहाँ तक बिल्कुल। तो यहाँ तक मुझे उम्मीद है आप पूरा सीख गए बिलोंगिंग्स और बिलोंग के बीच फ़र्क, और बिलोंगिंग्स का अगर प्रयोग होता है नाउन की तरह तो हमेशा प्लूरल फॉर्म में ही इस्तेमाल होता है। चलो यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखो यहाँ पर अर्निंग्स, अर्निंग्स भी इसी तरीके का एक शब्द है, है ना। और हाँ, जो मेन इंपॉर्टेंट बात मुझे बतानी थी वीडियो के स्टार्टिंग में ही, वो ये थी कि अरे मैं तो दो, मुझे दो बातें बतानी थी। पहली बात क्या बतानी थी कि आप इस वीडियो में सीख क्या रहे हो, तो इस वीडियो में आप वोकैब ही सीख रहे हो, इनडायरेक्टली आप वोकैब ही सीख रहे हो जो कि रूल्स के थ्रू सीख रहे हो। तो आपके वर्ड पावर मजबूत हो रहे हैं और बिल्कुल परफेक्ट वे में कि कौन सा वर्ड का इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है, कहाँ किया जाता है, कहाँ नहीं किया जाता। बात समझ में आई? तो एक तरह से वोकैब ही आप इस यहाँ पर सीख रहे हो। तो आपको एक माइंड मेकअप करके चलना है कि इस वीडियो में मैं ऑलमोस्ट फिफ्टी वर्ड को सीख रहा हूँ। अग्री और नॉट? आप अग्री कर रहे हो इस बात को कि पचास रूल यहाँ पर देख रहे हैं तो पचास शब्द ही सीख रहे हैं, हालांकि पचास से ज़्यादा भी हो सकते हैं, मतलब सौ भी हो सकते हैं, है ना। तो इतना माइंड मेकअप करके चलना कि इसमें कोई बहुत ज़्यादा भारी भरकम वाला रूल है नहीं। इसमें क्या है कि माइंड मेकअप करके आपको चलना है कि मैं बस पचास वर्ड सीखने के लिए इस वीडियो को देख रहा हूँ, बस दैट्स इट, है ना। तो यही सारे वर्ड्स को आपको सीखने हैं। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे क्या बताने थे यहाँ पर देख लो, पिछले वीडियो से संबंधित, पिछले वीडियो से संबंधित रूल नंबर ट्वेंटी फाइव में जाना, मैं भूल ही गया था बताने। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर रूल में था एक वर्ड आया था सुपीरियर, सुपीरियर, ठीक है, सुपीरियर देन द फॉर्मर, तो यहाँ होना चाहिए to the former, to the former, ठीक है। तो उसमें एरर था कि टाइपिंग एरर था कि टू लिखना चाहिए था मुझे सुपीरियर के बाद, जो कि देन लिख दिया था। हालांकि मैं पीडीएफ में करेक्ट करके दे दिया हूँ, ठीक है, स्टूडेंट को मैं दे दिया हूँ, Personal Guidance वाले स्टूडेंट को। अब यहाँ पर बात क्या देखनी है, देखो यहाँ पर है कि सुपीरियर टू होता है, मतलब जूनियर टू, सीनियर टू, है ना, इन्फीरियर टू, तो ये सारे वर्ड जो आठ ऐसे लैटिन वर्ड होते हैं जिसके साथ टू लगता है, सुपीरियर, जूनियर, सीनियर, इंटीरियर, है ना, तो ये सारे वर्ड के साथ देन का इस्तेमाल नहीं होता। लेकिन यहाँ पर द का इस्तेमाल हुआ था किसके लिए, ए फॉर्मर के लिए, है ना, greater than the former, superior to the former. तो यहाँ पर आप करेक्ट कर लेना कि सीनियर के बाद टू होगा, वो टाइपिंग एरर से जल्दबाजी में देन लिख दिया हुआ था, ठीक है। बस ये दो बातें मुझे बतानी थी। पहल, पहली बात कि आपको माइंड मेकअप करके चलना है कि बहुत भारी भरकम रूल नहीं सीख रहे, यहाँ पर हम कुछ वर्ड्स को सीख रहे हैं, ठीक है, सिंगुलर और प्लूरल के फॉर्म में। तो इसी तरीके से कि अर्निंग्स, अर्निंग्स भी आपको जहाँ दिख जाती है प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल होता है, ना कि सिंगुलर के रूप में। और इसके साथ जो भी वर्ब का इस्तेमाल होगा ये प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होगा। जैसे मैं यहाँ पर बता दूँ, आप कभी नहीं कहते कि my earning is not sufficient, आपको क्या कहना पड़ेगा, अर्निंग्स, अर्निंग्स है यहाँ पर, चलो भाई सिंपली आप अर्निंग कह देते कि मेरी कमाई बहुत अच्छी है या अच्छी नहीं है, तो वो गलत हो जाता, क्योंकि इसके साथ एस लगाना ही पड़ेगा आपको। अर्निंग हमेशा अकेले नहीं आता, इसके साथ इसके पीछे पीछे कोई और आता है जिसका नाम है एस, है ना। तो अर्निंग्स, चलिए यहाँ तक करेक्ट है। इज़ नॉट सफिशियंट, अभी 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 बताया कि अर्निंग के साथ आपका सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल नहीं होता। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये सारे वर्ड्स जितने सारे आपने बताया, अर्निंग्स, इनिंग्स, है ना, और सारे सेविंग्स, तो इसको सब एक ही रूल में क्यों नहीं आप कॉम्पैक्ट करके लिख दिए? नहीं, इसके पीछे भी लॉजिक है, क्योंकि हर एक ये सारे जो वर्ड हैं ये एक दो तो मैच कर जाते हैं, है ना। तो जैसे कि कहीं कहीं किसी वर्ड का इस्तेमाल हमने देखा कि उसके सिंगुलर फॉर्म में भी इस्तेमाल होता है, प्लूरल फॉर्म में भी, हालांकि उसके साथ हमेशा एस ही जुड़ा रहेगा, लेकिन सिंगुलर के रूप में यूज हो तो वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होता है, प्लूरल के रूप में यूज हो तो प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होता है। लेकिन अर्निंग्स में ऐसा नहीं है भाई, और इसके पहले वाले रूल में भी हमने देखा है ना, क्यों क्या देखा कि अर्निंग्स का इस्तेमाल हम सिंगुलर के रूप में कभी करते ही नहीं, ये जब भी इस्तेमाल होता है तो इसके साथ प्लूरल फॉर्म का ही इस्तेमाल होता है। अगर छोटा सा क्लू मैं आपको देने की कोशिश करूं तो देख लो, अर्निंग्स कमाई, कमाई को काउंटिंग नंबर नहीं है। अगर वो काउंटेबल नाउन होता, मतलब काउंट तो कर नहीं सकते कमाई को, बात समझ रहे हो, ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसलिए इसके साथ हम प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। और हमेशा क्यों? क्योंकि इसके, इसको हम प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल करते हैं। कोई ऐसी बात होती जिसको हम काउंट कर सकते थे तो उस, उसके साथ हम क्या करते हैं, ऐसे वाले वर्ड के साथ सिंगुलर और प्लूरल वर्ब दोनों का इस्तेमाल करते हैं, और सिंगुलर और प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल करने पर। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लू समझ गए क्या बताना चाह रहा हूँ? तो इसलिए मैंने सबको सेपरेट करके लिखा हुआ है। वीडियो को बार बार देखना, जो पहली बार देख रहे हो सिंगुलर और प्लूरल अगर बचपन में नहीं पढ़े होगे, इस वीडियो को देख लो भाई और बार बार रिपीट करके देखना, दिमाग में सब कुछ बैठ जाएगा। और ख़ास करके वीडियो अगर नहीं समझ में आ रही हो तो इतना तो ज़रूर है कि ये सारे क्वेश्चंस तो ज़रूर समझ में आते होंगे जो मैं करा रहा हूँ, इससे भी आपका सारा डाउट क्लियर होता हो रहा होगा, है ना। तो ज़रा देख लेते हैं कहने का क्या मतलब था। अर्निंग्स, अर्निंग्स का इस्तेमाल हम सिंगुलर रूप में नहीं करते, हमेशा प्लूरल रूप में करते हैं और इसके साथ प्लूरल वर्ब ही आता है। तो माई अर्निंग्स यहाँ पर सही था, लेकिन बोला अभी अभी कि इसका रूप हम प्लूरल नाउन के इस्तेमाल करते हैं और प्लूरल वर्ब ही इसके बाद आता है, तो ईज कहाँ से टपक गया, इसमें आपको आर करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा my earnings are not sufficient so I have to be economical. इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इकोनॉमिकल बनना पड़ेगा, कंजूस बनना पड़ेगा, to save some against rainy days. Rainy days का मतलब दुख के समय में, दुख के समय के लिए हमें कुछ सेव करना पड़ेगा, इसलिए हमें कंजूस होना पड़ेगा। अब यहाँ पर कहोगे सर इकोनॉमिकल का मतलब कंजूस होता है, जी हाँ, लेकिन पॉजिटिव सेंस में, निगेटिव सेंस में नहीं। एक होता है माइजर, कंजूस, है ना, हालांकि वो वाले सीरीज में मैं बता रखा हूँ इन दोनों के बीच फर्क। <coughs> माइजर, माइजर का मतलब मुझे कष्ट हो रहा है भले ही, लेकिन मैं खर्चा नहीं करूँगा। कष्ट झेल ले रहे हो मतलब वो क्या है कि बिल्कुल ही आपके स्वभाव से रिलेट कर रहा है। लेकिन इकोनॉमिकल वाला कंजूस जो है ये आपकी समझदारी के बारे में बता रहा है, भाई मुझे कुछ पैसे खर्च करने चाहिए, मतलब खर्च होने से बचाने चाहिए, समझ रहे हो इस बात को, तब वहाँ पर इकोनॉमिकल वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो ये पॉजिटिव सेंस में है, ये निगेटिव सेंस में है, समझ गए यहाँ तक? मतलब किफ़ायती बोल सकते हो, प्योर हिंदी में इकोनॉमिकल का मतलब किफ़ायती होना पड़ेगा मुझे, इकोनॉमिकल होना पड़ेगा। किफ़ायती का मतलब सम, समझदारी के हिसाब से खर्चे करना और खर्चे बचाना, ठीक है यहाँ तक। तो अर्निंग्स हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल होता है, सिंगुलर नाउन के रूप में इस्तेमाल नहीं होता, और इसीलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब का भी इस्तेमाल होता है। जैसे माई अर्निंग्स सही था यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर इज नहीं होना चाहिए, आर होना चाहिए, करेक्ट है।
नेक्स्ट है यहाँ पर my earning is less than. अब यहाँ अर्निंग दे दिया, यहाँ इज दे दिया, दोनों ही गलत दे दिया भाई, क्योंकि अर्निंग्स होगा यहाँ पर, इज नहीं होगा, यहाँ पर आर होगा, क्योंकि सिंगुलर के रूप में तो इस्तेमाल नहीं करते, है ना। तो my earnings are less than what you earn yearly, जो तुम एक साल में कमाते हो उससे मेरे अर्निंग्स बहुत कम है, तो इज नहीं होगा, यहाँ पर आर होगा, और अर्निंग में हमेशा एस तो आता ही आता है, और अर्निंग्स को, आ, के बाद हमेशा प्लूरल वर्ब के, प्लूरल वर्ब का ही इस्तेमाल किया जाता है, करेक्ट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। डूइंग्स, डूइंग्स का मतलब होता है कर्म, है ना, wrong doings, right doings. Right doings का मतलब सुकर्म और रॉन्ग डूइंग्स का मतलब कुकर्म, है ना, ऐसे बोलते हैं। तो डूइंग्स का भी इस्तेमाल जो होता है ये प्लूरल नाउन के रूप में होता है, और इसके साथ भी प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं, ना कि सिंगुलर वर्ब का। जैसे यहाँ पर है he should be alive to the consequences of his wrong doing, मतलब यहाँ पर इसका मीनिंग है कि उसे तो जिंदा रहना चाहिए उस परिणाम आने तक, उसके कुकर्मों के परिणाम तक उसे अलाइव होना चाहिए, यही ये कह रहा है, मतलब जिंदा होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है देखते हैं, रॉन्ग डूइंग लिखा है मतलब कुकर्म, है ना। तो रॉन्ग डूइंग मतलब डूइंग आया है ना, कर्म के रूप में इसका इस्तेमाल हुआ है, मतलब डू का आपका कंटिन्यूअस फॉर्म डूइंग भी होता है, लेकिन यहाँ पर वो वाला नहीं है, यहाँ पर कर्म के रूप में है। जितने भी आप अपने लाइफ में कर्म करते हो, जो भी आ, मेहनत करते हो, चाहे जो भी गलत कर्म और सही कर्म करते हो, तो कहने का मतलब है कि डूइंग्स हमेशा प्लूरल फॉर्म ही आता है, इसके साथ प्लूरल वर्ब का ही इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो रॉन्ग डूइंग नहीं होगा, यहाँ पर रॉन्ग डूइंग्स होगा, एस लगाना पड़ेगा, क्लियर यहाँ तक। नेक्स्ट है सराउंडिंग्स। इस ये बहुत कंफ्यूजिंग है भाई, मतलब बहुत लोग सोचते हैं, मतलब पढ़ तो लेते हैं, याद नहीं रख पाते। मैं आज याद करवा दूंगा आपको, देख लो। सबसे पहली बात आपको ध्यान देना है कि सराउंडिंग्स का अर्थ होता है वातावरण या फिर माहौल, यहाँ तक सही है। लेकिन सिर्फ सराउंडिंग रहे, इसमें एस नहीं जुड़ा रहे, तो इसका अर्थ होता है इर्द गिर्द का, मतलब जब भी सेंटेंस में आ जाए ना तो इस तरीके से पढ़ना आप, इर्द गिर्द का, क्या इसका मतलब ये निकल रहा है, क्या इसका मतलब निकल रहा है चारों तरफ का, ये का को नहीं भूलना है आपको, ठीक है। तो अगर सराउंडिंग है तो इसका मतलब होता है इर्द गिर्द का, चारों तरफ का, इर्द गिर्द के बिल्डिंग्स, चारों तरफ के बिल्डिंग्स, चारों तरफ के आ, कुछ भी वैसा नाउन इसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे। तो कहने का मतलब है कि ये जो सराउंडिंग है ये एडजेक्टिव है, ना कि नाउन, है ना। और एडजेक्टिव किसके पहले आता है, नाउन के पहले। तो जाहिर सी बात है कि सराउंडिंग के बाद आपका कोई ना कोई नाउन आएगा, है ना, क्योंकि ये सराउंडिंग क्या है, एडजेक्टिव है। लेकिन अगर इसके साथ हम एस जोड़ दें तो वो नाउन हो जाता है। यहाँ तक समझ रहे हो? चलिए यहाँ तक समझ गए सर। अब आगे बढ़ते हैं। तो फिर से दोहरा दूं कि सराउंडिंग्स अगर प्लूरल में आपको दिख जाए तो इसका मतलब होता है वातावरण या फिर माहौल, मतलब एनवायरनमेंट भी बोल सकते हो। यहाँ का एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, यहाँ की सराउंडिंग्स अच्छी नहीं है, है ना, वातावरण सही नहीं है। तो सराउंडिंग्स में अगर एस नज़र आए तो इसका मतलब होता है वातावरण या फिर माहौल, और बिना एस का नज़र आए तो उसका मतलब होता है एडजेक्टिव होता है, वो वो नाउन नहीं रह जाता, है ना। और उसका अर्थ होता है चारों तरफ का, इर्द गिर्द का, बात समझ में आई? तो अब इसका यूजेस देखते हैं कि क्या ये कहना क्या चाह रहा है। तो यहाँ पर कहना चाह रहा है कि सराउंडिंग्स जो है भैया एक नाउन है, चलिए सर समझ गए, और ये हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल होता है, मतलब इसके बाद हम ईज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, आर का करेंगे, वॉज का नहीं करेंगे, वर का करेंगे, हैज़ नहीं करेंगे, हैव का इस्तेमाल करेंगे। और सराउंडिंग्स आपका नाउन है, पहली बात। दूसरी बात कि ये प्लूरल नाउन की तरह यूज होता है और इसके बाद हमेशा प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होगा। अब हम लोग सीधा टपकते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है कि the beautiful surrounding of the place enchanted me. अब ये क्या कह रहा है देख लो कि सुंदर से जो माहौल है, वातावरण है, वो मुझे लुभा दिया है ना, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट किया। अब समझने वाली बात है कि ये सराउंडिंग, अगर ये सराउंडिंग है मतलब प्लूरल में नहीं है, तो इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है चारों तरफ का। तो यहाँ पर इस सेंटेंस को पढ़ने की कोशिश करो। यहाँ बोल रहा है कि द ब्यूटीफुल सराउंडिंग मतलब सुंदर चारों तरफ का, प्लेस के चारों तरफ का, एन्चेंटेड मी, कुछ मीनिंग निकल रहा है। फिर से दूर आता हूँ मैं इसके मीनिंग को, देख लो कि the beautiful surrounding of the place मतलब किसी प्लेस का चारों तरफ का सुंदर, है ना, क्या किया, एन्चेंटेड मी, मुझे लुभाया। ये कोई सेंस नहीं देता, तो सेंस नहीं देता तो दूसरे सेंस में हम लोग देखते हैं पढ़ करके कि इस जगह का माहौल, ब्यूटीफुल माहौल जो है वो मुझे अट्रैक्ट किया। जी हाँ, ये सूट कर रहा है सर, है ना। द ब्यूटीफुल वातावरण जो है उस प्लेस का वो मुझे एन्चेंट किया, तो यहाँ तक सही है। तो वातावरण के सेंस में यहाँ पर मीनिंग दे रहा है, इसलिए यहाँ पर सराउंडिंग्स होगा। बात समझे, सराउंडिंग नहीं होगा। नहीं समझे, अगला सेंटेंस में पक्का समझ जाओगे। देख लो यहाँ पर क्या कह रहा है। यहाँ पर कह रहा है कि man is a product of the environment, मतलब वो अपने माहौल का ही प्रोडक्ट होता है इंसान। So we should keep our surrounding neat and clean, इसलिए हमें अपने सराउंडिंग को क्या करना चाहिए, नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा रखना चाहिए। अब यहाँ पर बोल रहा है चारों तरफ का, चारों तरफ का नीट एंड क्लीन रखना चाहिए। क्या चारों तरफ का? पहला तो चारों तरफ का मीनिंग अच्छा नहीं दे रहा। अब देखते हैं वातावरण वाला पढ़ करके कि हमें अपने वातावरण को साफ सुथरा रखना चाहिए। वातावरण, जी हाँ सर, यहाँ पर वातावरण के सेंस में करेक्ट मीनिंग निकल रहा है, तो सराउंडिंग्स करेंगे। ठीक है, ये दोनों से आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब इसके बाद वाला रूल पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ जाओगे। यहाँ पर क्या बोल रहा है, यहाँ बोल रहा है कि सराउंडिंग जो है इसका मतलब होता है इर्द गिर्द का फिर चारों तरफ का, और यह एक एडजेक्टिव है जो नाउन के पहले आता है। अब जरा देखते हैं यहाँ पर क्या बोल रहा है। यहाँ बोल रहा है the bomb caused extensive damage of the surroundings buildings. अब हम लोग दोनों मीनिंग के सेंस में इसका मीनिंग समझने की कोशिश करेंगे। सराउंडिंग का दो मीनिंग होता है, सराउंडिंग्स और सराउंडिंग। क्या क्या मीनिंग होता है देखते हैं। यहाँ बोला कि जो भी बॉम्ब अटैक हुआ है कहीं पर, वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में डैमेज किया है किसी वातावरण के बिल्डिंग को या फिर चारों तरफ के बिल्डिंग को। अब जरा देखो यहाँ पर पढ़ेंगे कि चार, पहला मीनिंग है चारों तरफ का, है ना, चारों तरफ का।
चारों तरफ का। दूसरा मीनिंग होता है वातावरण, दूसरा मीनिंग होता है वातावरण या फिर माहौल। अब यहाँ पढ़ने की कोशिश करो, चारों तरफ के वातावरण बिल्डिंग्स, क्या मीनिंग दे रहा है भाई? चारों तरफ के वातावरण बिल्डिंग, ये तो मीनिंग अच्छा नहीं दे रहा। अब पढ़ते हैं यहाँ पर, चारों तरफ नहीं, एक पढ़ो, वातावरण के बिल्डिंग, ऐसा है क्या? यहाँ बोल रहा है कि वातावरण बिल्डिंग्स, ये तो मीनिंग सही नहीं दे रहा, लेकिन अगर पढ़ेंगे चारों तरफ के बिल्डिंग, समझ रहे हो, चारों तरफ के बिल्डिंग, तो ये तो सही करेक्ट आपका मीनिंग दे रहा है, है ना, कि हाँ कहीं के चारों तरफ के बिल्डिंग्स के बारे में बता रहा है, इर्द गिर्द के बिल्डिंग्स के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पर ये मीनिंग सही दे रहा है, ये वाला वातावरण वाला मीनिंग नहीं दे रहा, क्योंकि वातावरण के रूप में अगर पढ़ें तो यहाँ पर देता है वातावरण बिल्डिंग्स, वातावरण बिल्डिंग्स नहीं होता, चारों तरफ के बिल्डिंग होता है, फिर इर्द गिर्द के बिल्डिंग होता है, है ना। तो इस का को इसलिए नहीं बोलना है, पढ़ने में आपके लिए आसानी होगा। तो यहाँ पर चारों तरफ के सेंस में अच्छा दे रहा है सेंस, और इर्द गिर्द के सेंस में यहाँ पर अच्छा मीनिंग दे रहा है। तो यहाँ से एस को हटा दो, क्योंकि सराउंडिंग का मतलब होता है इर्द गिर्द। तो यहाँ पर बिल्कुल ही स्पष्ट है मेरे विचार से कि the bomb caused extensive damage of the surrounding buildings, ना कि सराउंडिंग्स। क्लियर है? और वैसे भी बिल्डिंग्स आपका नाउन है तो इसके पहले एडजेक्टिव का इस्तेमाल करेंगे सराउंडिंग का, ना कि सराउंडिंग्स का। ठीक है, इसके बेस्ट पर एसएससी में क्वेश्चंस देखे गए हैं और बैंकिंग में भी देखा गया है, देख लो। फिर से दोहरा देता हूँ कि सराउंडिंग्स जो है ये प्लूरल फॉर्म में, इसका हम हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में और प्लूरल वर्ब इसके बाद आता है, इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। और सराउंडिंग्स जो प्लूरल फॉर्म में होता है इसका मतलब होता है वातावरण या फिर माहौल, जो यहाँ पर हम लोग देख चुके हैं। लेकिन सिंपली सराउंडिंग रहे तो इसका मतलब होता है इर्द गिर्द का या फिर चारों तरफ का, और ये एडजेक्टिव होता है और ये नाउन के पहले आता है। यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल। अब बात करते हैं आगे। अब यहाँ पर एक डैमेज वर्ड आया था, तो डैमेज के ऊपर हम लोग आगे डिस्कस किए हैं सेम एग्जाम्पल को लेकर के, क्योंकि इस पर भी बेस्ट कॉन्सेप्ट हैं। यही फ़ायदा है कि एक साथ सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होते जा रहे हैं, और इस तरीके से पढ़ोगे तो एक साथ बहुत सारे आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, देख लो, डैमेज का भी दो अर्थ होता है भाई, डैमेज का दो अर्थ होता है। पहला अर्थ होता है कि हार्मफुल इफेक्ट्स ऑन समबडी और समथिंग, मतलब अगर, अगर देखा जाए तो यहाँ पर डैमेज का मतलब होता है हार्मफुल इफेक्ट, मतलब क्षति, है ना, क्षति या फिर नुकसान, है ना, क्षति या फिर नुकसान या फिर जो भी आपका हानि हुआ है वहाँ पर। तो डैमेज का मतलब होता है क्षति। लेकिन डैमेज में अगर एस जोड़ दें, डैमेज में अगर हम एस जोड़ दें तो इसका मतलब हो जाता है डैमेजेस का मतलब क्षतिपूर्ति की राशि, क्षतिपूर्ति की राशि जो आपको मिलती है, है ना। मान लिया जाए किसी वजह से आप, आपको क्षति पहुंचाई गई हो तो उसके लिए कॉम्पनसेशन राशि मिलती है, है ना, तो उसी राशि को कहते हैं डैमेजेस। तो ध्यान देना, इसके दो अलग-अलग अर्थ हैं। सिंगुलर फॉर्म में रहे तो इसका मतलब होता है क्षति, और अगर प्लूरल फॉर्म में रहे तो इसका मतलब होता है क्षतिपूर्ति राशि। बस इतना ही आपको समझना है। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, कि ये सिंगुलर फॉर्म में है तो इसका मीनिंग ये होता है, प्लूरल फॉर्म में है तो इसका मतलब होता है क्षतिपूर्ति राशि, डैमेज, जो नेक्स्ट रूल में है। क्वेश्चन देखोगे फटाक के समझ आओगे। देखो क्या यहाँ पर कहना चाह रहा है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है, the bomb caused extensive damages of the surrounding buildings. अब सराउंडिंग आ गया, इस पर भी ध्यान जाना चाहिए, है ना, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, सराउंडिंग अगर सिमिलर में है तो सिंगुलर में है तो इसका मतलब होता है चारों तरफ के, तो चारों तरफ के बिल्डिंग को नुकसान पहुंचाया, तो चारों तरफ के सेंस में तो करेक्ट दे रहा है, तो बिल्डिंग अपने जगह सही है, और वैसे भी बिल्डिंग्स आपके नाउन है, इसके पहले एडजेक्टिव के रूप में आएगा सराउंडिंग, यहाँ पर तो सराउंडिंग बिल्कुल करेक्ट है। अब डैमेज के रूप में आपको ध्यान देना है कि डैमेज का क्या अर्थ निकल रहा है यहाँ पर। अभी अभी बताया कि डैमेजेस का मतलब होता है क्षतिपूर्ति की राशि। अब यहाँ क्या कह रहा है कि बॉम्ब जो है वो किस चीज़ का कारण बना, बहुत ज़्यादा मात्रा में क्षतिपूर्ति का कारण बना। किस पर, सराउंडिंग वाले बिल्डिंग्स पर बहुत ज़्यादा क्षतिपूर्ति का राशि बना। ये क्या मीनिंग दे रहा है भाई, राशि, अब डैमेजेस एस यहाँ पर जोड़े हैं, इसका मतलब राशि तो होता है, अमाउंट ही तो होता है, पैसा तो ही होता है, तो ये पैसे के सेंस में दे रहा है क्या, इसका मीनिंग नहीं दे रहा सर। यहाँ पर दे रहा है क्षति के सेंस में कि सराउंडिंग बिल्डिंग्स को बहुत ज़्यादा क्षति पहुँचाया गया है ना, तो यहाँ पर डैमेजेस ना होकर के डैमेज होगा। क्लियर है, नहीं क्लियर है वीडियो बैक करके देख लेना, समझ जाओगे। नेक्स्ट जो इसका है इसमें बहुत अच्छे से समझ जाओगे। देखो, he was order to pay, मतलब कोई व्यक्ति ऑर्डर दिया, कोई नेता वेता होगा, जज वज होगा, है ना, वो ऑर्डर दिया क्या करने को, पे करने को, डैमेज टोटलिंग फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पर डैमेज सिंगुलर में है सर, सिंगुलर में है तो इसका मीनिंग होगा क्या, क्षति के रूप में। तो किसी ने ऑर्डर दिया टोटल पचास हज़ार रुपये डैमेज पे करने के लिए, क्षति पे करने के लिए। नहीं सर, ऐसा तो नहीं होता, क्षति पे कर कोई पे नहीं करता, क्षति की राशि पे की जाती है, क्षतिपूर्ति की राशि पे की जाती है। तो इसका मतलब है कि डैमेज ना होकर के डैमेजेस होगा, क्योंकि डैमेजेस का अर्थ होता है क्षतिपूर्ति वाली राशि, समझ गए। तो डैमेज का फिर से दोहरा देता हूँ कि डैमेज अगर सिंपली रहे तो मीनिंग देख लेना, डैमेज का मतलब होता है क्षति, और डैमेज का अगर हम प्लूरल कर दें डैमेजेस तो इसका अर्थ बिल्कुल चेंज हो जाता है, जिसका मतलब होता है क्षतिपूर्ति वाली राशि। क्लियर यहाँ तक? क्वेश्चन पढ़ोगे आप लोग बहुत अच्छे से समझ जाओगे। इसलिए मैं कहता हूँ कि सिर्फ पढ़ना जरूरी नहीं है, पढ़ने के साथ प्रैक्टिस भी जरूरी है, ठीक है। तो आप लोग टेस्ट के लिए तैयार रहना। एक और नोटिस देना था, मंडे के इवनिंग, जैसे सैटरडे को इवनिंग सात बजे होने वाला है फर्स्ट वाले पार्ट का टेस्ट, और मंडे को होगा सेकंड वाले पार्ट का। और ये बार बार जो मैं टेस्ट को लगवाते रहूँगा ना, कभी भी आपको सेंड कर दूंगा टेस्ट, बोलूँगा चलो भाई तेरा स्कोर कम आया था तू फिर से दे दे इसको, है ना। और फिर आपका मन है कि सर मैं दोबारा दूंगा, तिबारा दूंगा, है ना। तो आपको मांग लेना है टेस्ट को, और तब तक इस टेस्ट की प्रैक्टिस करते रहनी चाहिए जब तक सारे रूल्स याद ना हो जाए। बस मेरा ये मकसद है, पढ़ाना मकसद मेरा नहीं है, पढ़ाने के साथ साथ याद भी करवाना मेरा मकसद है, ठीक है। नॉट ओनली बट ऑल्सो वाला रूल, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पर समझ गए।
सिक्सटी फोर और सिक्सटी फिफ्थ वाला। अब सिक्सटी सिक्स में चलते हैं, देखो क्या कह रहा है ये रूल। ये कह रहा है भाई कि वेजिटेबल्स का प्रयोग हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में यूज़ होता है और इसका प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं इसके बाद। अब कहोगे सर मैं वेजिटेबल खा रहा हूँ, गलत बोल रहे हो, आप वेजिटेबल नहीं खा रहे, आप वेजिटेबल्स खा रहे हो। अगर उसका मीनिंग सब्जी है, अगर उसका मीनिंग सब्जी है तो वेजिटेबल्स खाते हो। आप एक सब्जी खाते हो क्या कभी? आप सिर्फ आलू खाते हो? सिर्फ आलू खाए हो आप? आलू मतलब आलू की सब्जी खाए हो? आलू की सब्जी खाए हो, उसमें प्याज दिए होगे, धनिया दिए होगे, कुछ तो दिए होगे ना, सिर्फ आलू की सब्जी नहीं होती। तो कहने का मतलब, हाँ आलू के चिप्स होते हैं, फ्रेंच फ्राइज होते हैं इसके, है ना। तो कहने का मतलब है कि आप, तो उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा फ्रेंच फ्राइज के मीनिंग में, चिप्स में उस, उसका मीनिंग चिप्स निकलता है, सब्जी नहीं निकलता। तो इन जनरल कहा जाता है, इन जनरल ऐसा माना गया कि आप सब्जी खाते हो तो एक सब्जी नहीं खाते, उसके साथ बहुत सारे सब्जी होते हैं भाई, टमाटर होता है, चाहे मिनिमम भी करोगे तो दो सब्जियां तो उसमें डालनी ही होगी, है ना। तो इसीलिए कहा गया है कि सब्जी को हम सिंगुलर के रूप में यूज़ नहीं करते, सब्जी को हम हमेशा प्लूरल के रूप में यूज़ करते हैं, इसके बाद प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर आपको किसी ने कह दिया डू यू लाइक वेजिटेबल, कहोगे सर बिल्कुल सही है, सब्जी तो पसंद करते हो। भाई सब्जी हम हिंदी में कहते हैं तब तक सही है, लेकिन सब्जी आप इंग्लिश में कहोगे तो आपको वेजिटेबल्स ही कहना पड़ेगा। बात समझ में आई? इसके पीछे लॉजिक है। तो यहाँ पर है कि वेजिटेबल्स आपको कभी वेजिटेबल नहीं दिखेगा, वेजिटेबल के साथ एस भी दिखेगा, जिसका मतलब होता है सब्जी, वेजिटेबल्स। तो कहीं भी अगर आपको वेजिटेबल नज़र आए तो आप काट देना, वहाँ पर सेंटेंस में वेजिटेबल्स कर देना सेंटेंस में, समझ रहे हो? तो वेजिटेबल्स यहाँ पर करेक्ट है। चलिए जैसे यहाँ पर देख लो एक और है ना, यहाँ पर we should eat green vegetable, हमें ग्रीन वेजिटेबल खाना चाहिए हर एक दिन, to stay fit and feeble. Fit and feeble का मतलब क्या होता है? फीडल, फीडल वाला वर्ड मैं बताया हूँ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के आखिरी पार्ट या सेकंड लास्ट पार्ट में शायद बताया था वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में। तो इसका मतलब होता है कि बिल्कुल ही मजबूत और फिट रहने के लिए क्या करना चाहिए, एवरी डे आपको ग्रीन वेजिटेबल खाने चाहिए, no matter how costly it may be. ये मैटर नहीं करता कि कितना महंगा, लेकिन आपको हरी सब्जियां खानी चाहिए। तो हरी सब्जियों की बात आई है तो वेजिटेबल देखते ही साथ आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि वेजिटेबल नहीं होता, वेजिटेबल्स होते हैं। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? फिर देखो वैल्यूएबल्स का भी मतलब होता है मूल्यवान वस्तुएं, इसका भी मतलब होता है वस्तुएं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या दिया है कि वैल्यूएबल्स का प्रयोग हमेशा प्लूरल नाउन के रूप में होता है और प्लूरल वर्ब भी इसके बाद आता है, ये सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल नहीं होता। जैसे यहाँ पर है कीप योर वैल्यूएबल सेफ, आप अपने सामान के मतलब आप अपने मूल्यवान सामान को क्या करें, सेफ रखें, इन द लॉकर, लॉकर में सेफ रखें, as you live alone in this big house, क्योंकि आप इस बड़े वाले घर में अकेले रहते हो इसलिए लॉकर में आप अपने सामान को, मूल्यवान वस्तुओं को क्या रखें, सेफ रखें। तो भाई वैल्यूएबल आया है सामान के रूप में, तो यहाँ पर वैल्यूएबल्स होगा ना कि वैल्यूएबल। समझ गए बात को? तो इसको हमेशा आपको प्लूरल में ही दिखना चाहिए और फिर देखना चाहिए। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं, देखो कंटेंट्स। कंटेंट्स का मतलब क्या होता है, एक होता है कंटेंट, इसको पढ़ते हैं कंटेंट। कंटेंट का एक अर्थ निकलता है, लिख देता हूँ, कंटेंट का एक अर्थ निकलता है, इसका मतलब होता है सेटिस्फाइड होना, संतुष्ट होना। लेकिन इसको अगर हम पढ़ने पर भी इसका मीनिंग चेंज हो जाता है। इसको अगर बोलें कंटेंट, क्या बोलें, कंटेंट, देख रहे हो ये कंटेंट है, ये कंटेंट है। तो कंटेंट अगर पढ़ेंगे तो इसका मतलब हो जाता है विषय वस्तु, विषय सूची या फिर कोई वस्तु। कोई वस्तु के सेंस में भी कंटेंट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैंने कहा कि मेरे कंटेंट क्या हो गए, रेडी हो गए, तो कंटेंट नहीं कंटेंट्स कहेंगे। तो यहाँ पर देखो, समझो बात को कि कंटेंट्स भी हमेशा प्लूरल नाउन की तरह यूज होता है और इसके साथ प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। तो कोई भी बुक के, बुक में कंटेंट्स होता है ना, आप जाकर के पलट करके देखना, वहाँ कंटेंट्स लिखा होगा, और जिस बुक में कंटेंट्स नहीं लिखा होगा उसको काट करके कंटेंट्स कर देना, उसमें एस, एस को ऐड कर देना, है ना। हालांकि सिंगल कहीं अगर लिखा हुआ है तो कंटेंट भी करेक्ट है, लेकिन किसी सेंटेंस में अगर इसका इस्तेमाल हो गया है तो कंटेंट्स लिखना पड़ेगा, क्योंकि फिर आपके पास एक क्वेश्चन अराइज हो जाएगा, सर फिर कंटेंट वर्ड रहना ही नहीं चाहिए था, है ना। अगर कंटेंट को सिंपली इकलौते नहीं लिख सकते तो ये रहना ही नहीं चाहिए, तो कंटेंट्स ही क्यों, कंटेंट क्यों नहीं। तो अकेला अगर कहीं ये वर्ड मिल जाए तो सही है वहाँ तक, लेकिन सेंटेंस में इसका कहीं अगर इस्तेमाल हुआ है तो कंटेंट्स होगा, करेक्ट है यहाँ तक नाउन के रूप में। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखो यहाँ बोला a publisher basically concentrates on the content of a book before publishing it. मतलब प-, पब्लिश करने से पहले एक जो पब्लिशर होता है वो किस चीज़ पर ध्यान देता है, वो ध्यान देता है उसके बुक के कंटेंट्स के ऊपर। तो यहाँ पर कंटेंट नहीं होगा भाई, कंटेंट्स होगा। क्या होगा, कंटेंट्स होगा, ठीक है। चलिए सर ये भी क्लियर हो गया। अब बात करते हैं आगे। यहाँ पर है एक वर्ड ऑब्सेक्वाय, है ना, ऑब्सेक्वाय है। ये ऑब्सेक्वाय का प्लूरल फॉर्म है जिसका मतलब होता है अंतिम संस्कार। तो ध्यान देना, अंतिम संस्कार का जब भी हम इस्तेमाल करते हैं किसी सेंटेंस में तो वो प्लूरल फॉर्म में ही हमेशा दिखता है और प्लूरल नाउन की तरह काम करता है, और इसका जो इसके बाद जो भी वर्ब आता है वो प्लूरल फॉर्म में होता है, है ना। और ऑब्सिक्वाय का क्या मतलब होता है, ऑब्सिक्वाय का मतलब होता है अंतिम संस्कार। तो ये हमेशा प्लूरल में ही आपको दिखेगा। यहाँ पर दिया है the obsequiae of his father, मतलब उसके फादर का अंतिम संस्कार can not be performed until his eldest son who lives in America arrives here. जब तक वो यहाँ अमेरिका से नहीं आ जाता, जो अमेरिका में रहता है उसका बड़ा बेटा, तब तक इनके जो ऑब्सिक्वाय हैं, अंतिम संस्कार हैं, उसको परफॉर्म नहीं किया जा सकता। इसके पीछे भी लॉजिक समझ पा रहे हो कि आखिर प्लूरल में ही क्यों होता है, क्योंकि अंतिम संस्कार में कोई एक काम नहीं होता, उसके अंदर बहुत सारे काम होते हैं। बात को समझ पा रहे होगे आप लोग। तो इसलिए हमेशा प्लूरल में आपको दिखेगा ऑब्सिक्वाइज, ना कि ऑब्सिक्वी, ऑब्सिक्वाई नहीं, ऑब्सिक्वीज, है ना। तो ये आई ई एस के फॉर्म में दिखेगा, मतलब प्लूरल फॉर्म में दिखेगा। सिंपल सी बात है। क्या एरर था फर्स्ट पार्ट में, ऑब्सिक्वाई नहीं होगा, ऑब्सिक्वाइज, ठीक है। ऑब्सिक्वाइज या ऑब्सिक्वीज जैसे भी पढ़ लो, पढ़ने से आपके एग्जाम में कोई फर्क नहीं पड़ता। करेक्ट यहाँ तक।
चलिए सर ये भी सीख गए। अब अंतिम संस्कार की बात कर लिए तो कभी-कभी विवाह संस्कार की भी बात कर लेते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है, नप्सियल, ये क्या है, नप्सियल, नप्सियल्स का भी मतलब होता है विवाह संस्कार। अब विवाह संस्कार में भी कोई एक काम नहीं रहता, बहुत सारे काम होते हैं इसके अंदर, है ना। इसलिए हमेशा ये प्लूरल फॉर्म में दिखेगा और इसके बाद वाला वर्ब जो है वो प्लूरल में होता है, करेक्ट है। उसी तरह से ऑब्सिक्वीज के तरह से और नप्सियल्स भी होता है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर क्या पूछा है। यहाँ पर पूछा है कि सीता गार्लैंडेड राम, मतलब क्या किया सीता ने, राम को जयमाला किया, मतलब जयमाला पहनाया। But the nuptial was performed later, लेकिन जो विवाह संस्कार है वो थोड़ा सा पीछे संपन्न हुआ है ना, मतलब लेट से संपन्न हुआ। तो यहाँ पर क्या एरर है भाई, आपको दी क्या है नप्सियल, तो नप्सियल इकलौता कभी नहीं होता है ना, आपको एस लगाना ही पड़ेगा, तो नप्सियल्स होता है। चलिए यहाँ पर सही है, समझ गए। इसका सेंटेंस हिंदी में भी लिख दिया कि सीता ने राम को जय जयमाला पहनाई, लेकिन विवाह संस्कार शादी पीछे संपन्न हुआ है ना, पहनाया कर दो यहाँ पर, ठीक है। कैसे सर आप पहनाई क्यों नहीं, पहनाया क्यों नहीं, तो हिंदी के अगर विशेषज्ञ हो आप तो आप समझ जाओगे कि अगर किसी लड़की के साथ ने लगाया जाता है तो यहाँ पर आग के का इस्तेमाल किया जाता है। खैर इसके बहुत सारे डिटेल हैं, उतना नहीं जानना आपको। अब आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी समझ गए, क्या समझ गए कि ऑब्सिक्वीज एक साथ आता है, मतलब प्लूरल में ही आता है, नप्सियल्स भी प्लूरल में आता है, इसके साथ वाले वर्ब भी प्लूरल में होते हैं। इसी तरीके से आपका प्रोसीडिंग्स होता है। प्रोसीडिंग्स भी जो है भाई, प्रोसीडिंग का मतलब होता है किसी मीटिंग आदि की कार्रवाई, कार्रवाई समझो इसके लिए, है ना। तो कोई भी कार्रवाई की जाती है तो वो भाई सिंगुलर फॉर्म में नहीं होता, वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है और इसके साथ प्लूरल फॉर्म का भी इस्तेमाल होता है। प्रोसीडिंग ध्यान रखना, इस वर्ड को मत बोलना, प्रोसीडिंग्स पढ़ो इसको बार बार, प्रोसीडिंग्स, प्रोसीडिंग्स मतलब सिर्फ प्रोसीडिंग नहीं पढ़ना, प्रोसीडिंग्स एस भी आता है इसके साथ। तो आप सिर्फ आज के क्लास में क्या सीख रहे हो, आज के क्लास में वर्ड पावर सीख रहे हो। यहाँ पर क्या पूछा है, the secretary kept a record of the proceeding at the meeting. Meeting में सेक्रेटरी ने क्या किया, रिकॉर्ड को रखा, किसके रिकॉर्ड को, कार्रवाई के रिकॉर्ड को। तो यहाँ पर प्रोसीडिंग है जो कि गलत है, यहाँ पर ऐसा आपको लगाना पड़ेगा, प्रोसीडिंग्स होगा। चलिए आगे की बात करते हैं। सेवेंटी सेकेंड नंबर में बोल रहा है कि सेविंग्स, वही वाली बात आ गई जो मैं पहले बता चुका हूँ, सेविंग्स अकाउंट है ना, और कस्टम्स ऑफिसर। इसी तरीके से यहाँ भी बोला है कि सेविंग का मतलब होता है बचत या फिर संग्रहित धन का प्रयोग प्लूरल नाउन के रूप में होता है, इसके साथ प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होता है। तो मैं इसको अलग से क्यों बना के रखा हूँ, बना के रखा हूँ क्योंकि हो सकता है इसके बाद अकाउंट ना हो, है ना। तो सेविंग्स जहाँ भी दिख जाए आपको प्लूरल फॉर्म में ही दिखेगा। यहाँ पर बोला है the balance in his saving account. अब देखो सेविंग अकाउंट की बात करा है तो कभी भी सेविंग इकलौता नहीं दिखेगा, इसके साथ एस दिखेगा ही दिखेगा, तो सेविंग्स अकाउंट कर दो। चलिए सर ये भी तो पहले भी समझ गए हैं। नेक्स्ट है आपका स्टेयर्स। स्टेयर्स का मतलब सीढ़ियाँ, है ना, जो आप घर के छत पर चढ़ते हो सीढ़ियों के थ्रू, तो वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है, ना कि सिंगुलर फॉर्म में, और इसके बाद हमेशा प्लूरल फॉर्म आता है। स्टेयर्स, स्टेयर का मतलब अप स्टेयर्स भी हो सकता है, डाउन स्टेयर मतलब ऊपर चढ़ते हो तो अप स्टेयर्स बोलते हैं, नीचे आते हो सीढ़ी से उतरते हो तो उसको डाउन स्टेयर्स कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या दिया है, I am going upstairs to see whether she is ready yet और नॉट. भाई लड़की है कैसे जल्दी से तैयार हो जाएगी, तो यही कह रहा है कि मैं ऊपर छत पे देखने जा रहा हूँ सीढ़ियों से होकर, होकर के कि वो तैयार हुई है अभी तक कि नहीं। तो यहाँ पर देख लो अप स्टेयर आ गया है, तो अप स्टेयर इकलौता रहेगा नहीं, इसके साथ सीढ़ियाँ रहेगी रहेंगी, है ना। तो अप स्टेयर्स होता है ना कि अप स्टेयर, ठीक, ये भी सर क्लियर है। नेक्स्ट है कॉन्ग्रेचुलेशंस। कॉन्ग्रेचुलेशंस जो है ये बधाइयाँ का प्रयोग जो होता है वो प्लूरल नाउन के रूप में होता है और इसके साथ प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। आप किसी को कॉन्ग्रेचुलेट करते हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन नहीं बोलते, न के बाद स भी बोलते हो, है ना। तो ये हमेशा ध्यान रखोगे कि कॉन्ग्रेचुलेशंस जो होता है वो प्लूरल फॉर्म में होता है, इसके साथ प्लूरल वर्ब का भी इस्तेमाल होता है। किसी को एक कॉन्ग्रेचुलेशन नहीं दिया जाता, दिल खोल करके दिया जाता है, कंजूसी नहीं करना है, ठीक। तो he has sent you congratulations, ये एस होगा। फॉर और ग्रैंड सक्सेस, तुम्हारे ग्रैंड सक्सेस, बहुत बड़ी सफलता के ऊपर कॉन्ग्रेचुलेशंस दिया है किसी ने। You achieved at one go, एक ही बार में जो तुमने अचीव किया है। क्लियर यहाँ तक? तो ध्यान रखना इसमें भी एस का इस्तेमाल होता है, कॉन्ग्रेचुलेशन में भी। नेक्स्ट है यूज ऑफ ब्रदर, बहुत इंपॉर्टेंट, अब आ रहे हैं रूल्स धीरे धीरे। ब्रदर, ब्रदर का जो प्लूरल फॉर्म होता है वो ब्रदर्स भी होता है और ब्रदरेन भी होता है। ब्रदर्स और ब्रेदरेन, ध्यान रखोगे, ब्रदर्स और ब्रेदरेन दोनों होता है। दोनों का मीनिंग क्या है देख लो। अगर एक माँ बाप का दोनों भाई बहन हैं, मतलब एक ही माँ बाप के हैं दोनों पुत्र, है ना, तो कहेंगे सहोदर भाई बोलते हैं उसको हिंदी में, तो उसके लिए प्लूरल का फॉर्म इस्तेमाल होता है ब्रदर्स। और अगर कोई एक ही सोसाइटी से बिलोंग करता हो, जो नहीं कहते हैं हम सब भाई भाई हैं मोहल्ले वाले, ऐसे बोलते हैं ना, तो इस तरीके से हो कि कोई धार्मिक संस्था या फिर किसी संस्था का सदस्य हो या फिर किसी एक ही समाज के सारे भाई बंधु हो, तो उसके लिए ब्रदर का प्लूरल फॉर्म का इस्तेमाल हो तो ब्रेदरेन का इस्तेमाल होता है, ब्रेदरेन, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या है देख लो, यहाँ पर बोला है कि now all the brothers don't quarrel and live in peace at home. घर पे सारे ब्रदर्स क्या करते हैं, अब झगड़े नहीं करते और शांतिपूर्वक रहते हैं। तो अब कहोगे सर यहाँ पर ब्रदर्स क्यों नहीं कह सकते, क्योंकि एक मोहल्ले के लोग भी तो आपस में शांतिपूर्वक रहते हैं, झगड़े नहीं करते, ब्रदरेंस भी तो हो सकता है। नहीं, यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है जिससे पता चलता है कि मोहल्ले की बात नहीं कर रहा, ये किसी समाज की बात नहीं कर रहा, ये किसी संस्था की बात नहीं कर रहा, ये किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात नहीं कर रहा, ये बात कर रहा है किसी एक घर के सदस्य के बारे में, एट होम। तो घर के सदस्य में क्या बाहरी लोग आएंगे? नहीं ना, तो आपस में भाई कौन होगा, सहोदर भाई लोग। तो यहाँ पर ब्रदर्स का इस्तेमाल बिल्कुल ही करेक्ट है, ब्रदरेन नहीं होगा। नेक्स्ट है now all the brethren don't quarrel and live in peace at home. अब होम की बात कह रहा है तो ब्रेदरन कैसे हो जाएगा, है ना, क्योंकि ब्रेदरन होता है एक सोसाइटी के सारे भाई बंधु के बारे में, समाज के भाई बंधु के बारे में, एक अपने सहोदर भाई की बात हो तो वहाँ पर ब्रदर्स होगा ना कि ब्रदरन, इसलिए यहाँ पर ब्रदरन नहीं होगा, ब्रदर्स ये वाला करेक्ट है, सेकंड वाला इनकरेक्ट है। अब सभी सहोदर भाई झगड़े नहीं करते और घर में शांतिपूर्वक रहते हैं, ठीक है, मीनिंग दे दिया हूँ। फिर नेक्स्ट है brethren, brethren let us now be up and doing, चलो अब हम लोग एकजुट होकर के खड़े हो जाते हैं, ये इसका कहने का मतलब है, और लड़ाई लड़ते हैं। फिर है brothers let us now be up and doing, be up and doing का मतलब होता है कि उठ खड़ा होना किसी के खिलाफ, है ना।
तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट है? कहोगे सर भाई, अपने भाइयों को तो भी बोल सकते हैं चलो उठ खड़े होते हैं। भाई आप भाई लोग क्या करते हो, कोई आंदोलन में ऐसे थोड़े करते हैं कि चलो उठ खड़े होते हैं हम लोग सब मिल करके, है ना। ये ऐसे जो सेंटेंस का इस्तेमाल किया जाता है वो किसी को मोटिवेट करने के लिए किया जाता है, वो समाज के किसी लोगों को, है ना, किसी संस्था के सारे मेंबर्स को ऐसा बोला जाता है। तो ये कह रहा है किसी संस्था में जा करके कि भाइयों चलो अब हम लोग उठ खड़े होते हैं, है ना। तो आप किसी घर के आ, मतलब घर के किसी मेंबर के खिलाफ अगर आप लड़ाई करते हो तो ऐसे थोड़े कहते हो चलो उठ खड़े होते हैं, आंदोलन कर बैठते हैं घर में, ऐसा नहीं कहते ना। तो ये किसी समाज के बारे में बता रहा है या तो फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन के सदस्यों के बारे में बता रहा है, इसलिए यहाँ पर ब्रदर्स ना होकर के ब्रेदरेन करेक्ट है, ठीक है। तो मीनिंग पर भी जाना, कॉमन सेंस के ऊपर भी जाना, यहाँ तक सही है बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। अब देखो सेम क्वेश्चन है, कितने सारे क्वेश्चन ले रखा हूँ इसमें, अच्छा दो और हैं। देखो यहाँ पर the Hindus and the Muslims are brothers. भाई ये अलग अलग समाज के लोग हैं, अलग अलग सोसाइटी के लोग हैं, है ना। तो अगर एक ही समाज के भी हैं तो अलग अलग कम्युनिटी के हैं, तो इसके लिए ब्रदर्स का इस्तेमाल कैसे करोगे? सहोदर भाई के लिए इस्तेमाल होता है तो ब्रदर्स का इस्तेमाल ना करके ब्रिदरेन का इस्तेमाल होगा। और ब्रिदरेन में भी ध्यान रखना एक चीज़ कि इसके बाद आप लोग एस का इस्तेमाल मत कर देना, है ना, ब्रिदरेन होता है। तो अब कहोगे सर हिंदू के पहले द कैसे इस्तेमाल हो गया, तो पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि कम्युनिटीज़ के नाम के पहले आ, फिर जो रिलीजियस कम्युनिटी होता है उसके नाम के पहले भी द का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ क्या एरर था, ब्रदर्स ना होकर के ब्रेदरन। कहने में कितना अच्छा लगता है ना, हम हिंदू मुस्लिम सब भाई भाई हैं, भाई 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 हो, ब्रदर्स नहीं हो, ब्रेदरन हो आप, एक ही माँ बाप के बेटे नहीं हो, है ना। तो चलो समझ गए बात को यहाँ तक। नेक्स्ट है at least those who belong to the same profession, कि कम से कम जो लोग एक ही प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं मस्ट लिव एमिकेबली, एकदम भाई भाईचारे के साथ रहने चाहिए, दोस्त दोस्ताने के साथ रहने चाहिए। As they are brothers and, मतलब क्योंकि वे लोग क्या है, भाई हैं आपस में, है ना, भाई हैं, एक ही प्रोफेशन से रिलेटेड हैं। And a bond and a bond however professional in nature does exist among them, और एक बहुत ही अच्छा बॉन्डिंग उनके बीच क्या होता है, एग्जिस्ट करता है, भले ही उसके प्रोफेशन के नेचर कुछ अलग भी हो तो भी, है ना। तो बात जो भी हो यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन प्रोफेशन की बात कहा आ, कही जा रही है यहाँ पर, और किसी एक प्रोफेशन में अलग अलग माँ बाप के बेटे होते हैं, है ना, इसलिए ब्रदर्स नहीं ब्रदरेन का इस्तेमाल होगा, ब्रेदरेन, ठीक। तो यहाँ पर काट दो इसको, यहाँ तक समझ गए बिल्कुल। आगे की बात करते हैं, सेवेंटी सिक्स नंबर में क्या बोल रहा है, जीनियस का इस्तेमाल दो तरीके से होता है सर। जीनियस जो है, जीनियस का मतलब होता है प्रतिभाशाली, है ना, और इसका जो प्लूरल होता है वो दो फॉर्म में होता है। अगर इसका प्लूरल जीनियसेस हो गया, मतलब एस में ई एस जोड़ दिए, तो इसका मतलब होता है प्रतिभाशाली व्यक्ति।
लेकिन अगर जीनियस का प्लूरल जेनाई हो, जेनाई, जीन वाला जेनाई है ना, अगर जेनाई हो तो इसका मतलब होता है प्रेत आत्मा, भूत प्रेत। बात समझ गए? तो दो अर्थ होते हैं जीनियस का मतलब। आप लोग कमेंट में करते रहते हो ना सर इसका एक ये भी मीनिंग हो सकता है, इसका ये भी मीनिंग हो सकता है। तो हर एक वर्ड के, हर एक क्या मतलब बहुत सारे वर्ड के, मैक्सिमम वर्ड के एक से दो आ, मतलब एक से ज़्यादा मीनिंग होते हैं। तो इसी तरीके से जीनियसेस अगर आपको दिख जाए तो इसका मतलब होता है प्रतिभाशाली व्यक्ति। और आपको अगर सेंस पकड़ना आना चाहिए सेंटेंस में कि ये प्रतिभाशाली व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं कि भूत के बारे में बता रहे हैं। अगर भूत के बारे में बता रहे हैं तो जिनाई होगा, और अगर प्रतिभाशाली व्यक्तियों के बारे में बता रहे हैं तो जीनियसेस होगा। यहाँ पर क्या बोल रहा है, two genii appeared before Aladdin. अब अलादीन के चिराग आप लोग पढ़े हो तो अलादीन भूत प्रेत से संबंधित है, तो इसके सामने भूत ही अपीयर होगा, कोई जीनियस व्यक्ति वहाँ जा कर के क्या करना चाह रहा होगा, है ना। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर मीनिंग से ही क्लियर है कि अलादीन के सामने कौन अपीयर हुआ होगा, भूत प्रेत, अपनी प्रेत आत्मा। तो टू जीनियसेस नहीं होगा, टू जेनाई होगा, जो कि करेक्ट है। टू जीनियसेस लिखोगे गलत हो जाएगा। अलादीन के सामने दो भूत पर के, दो, दो प्रेत प्रकट हुए, है ना, तो ये ये आपका सही है, सेकंड वाला गलत है। समझिए क्या सही है क्या गलत है। नेक्स्ट है फिश, इस पर भी काफ़ी लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। थोड़ा पानी पी लेता हूँ यार, देखते हैं फिश के बारे में। <clears throat> देखो फिश जो है, फिश का प्लूरल दोनों होता है, मतलब फिशेस भी होता है और फिश भी होता है। कब किसका इस्तेमाल करते हैं देखते हैं। मतलब फिश अपने आप में भी एक प्लूरल है और अगर इसके साथ ई एस जोड़ दिए तो भी वो प्लूरल बन जाता है, लेकिन इसके यूजेस में फ़र्क है। क्या फ़र्क है देखते हैं। इसका यूजेस में क्या फ़र्क है, फ़र्क है कि अगर, अगर फिशेस ये भी प्लूरल है और ये फिश खुद में भी एक प्लूरल है। अगर विभिन्न प्रकार के मछलियों के बारे में बात करें, अलग-अलग जाति अलग-अलग किस्म के मछलियों के बारे में बात करें तो हम फिशेस का इस्तेमाल करते हैं। मान लीजिए रोहू है, कतला है, है ना, हम लोग जो भी मछली को जानते हैं, अलग-अलग किस्म का है, अलग-अलग प्रजाति का है। तो अगर वहाँ पर हमको इस सेंस में इस्तेमाल करना हो कि अलग-अलग प्रजाति के यहाँ पर मछलियाँ उपलब्ध हैं तो वहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन फिश का प्लूरल फॉर्म में कैसे इस्तेमाल करेंगे, दो सेंस में। पहला, या तो एक ही किस्म की मछली हो और उसका ग्रुप हो, तब वहाँ पर सिंपली हम फिश का इस्तेमाल करेंगे। और मान लिया जाए यहाँ पर भी एक ग्रुप है, यहाँ पर कुछ मछलियाँ एक प्रजाति की हैं, दूसरी मछलियाँ एक प्रजाति के दूसरे समूह में, तीसरे समूह में अलग-अलग प्रजाति की है, चौथे समूह में अलग-अलग प्रजाति की मछली है, और ये सब मिला करके एक समूह बना रहे हैं, तो हम क्या कहेंगे, फिशेस कहेंगे। या फिर एक ग्रुप है, इसमें एक मछली जो है ये अलग प्रकार की है, दूसरी मछली अलग प्रकार की है, ये रोहू है, ये कतला है, है ना, और ये पहाड़ी है, जो भी है, <laughs> मैं मछलियों के नाम भी नहीं जानता ज़्यादा, ये ये अलग प्रजाति की है, है ना, फिर भी एक ग्रुप बना रहे हैं। तो जहाँ अलग अलग प्रजाति का आपको सेंस निकल कर आए तो वहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर किसी एक ग्रुप में सारे जो मछलियाँ हैं वो हैं एक ही प्रजाति के, मतलब कतला है तो सिर्फ कतला है, रोहू है तो सिर्फ रोहू है, तो उस सेंस में अगर इस्तेमाल करेंगे तो इस ग्रुप की मछलियों के लिए प्लूरल के फॉर्म में इस्तेमाल करेंगे फिश, सिंपली फिश, ठीक है। तीसरा, इस फिश का एक और यूज होता है, जब भी आप फिश का इस्तेमाल करेंगे डिश के रूप में, डिश के मतलब भोजन के रूप में, खाने के रूप में, तो भी यहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल मत कर देना, वहाँ पर सिंपली फिश का इस्तेमाल होता है। तो जो मुख्य रूप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में देखा गया है, वो डिशेस के रूप में ही पूछा गया, मतलब खाने पीने के रूप में ही पूछा गया है। और खाने के रूप में अगर पूछा गया हो, सेंस में पूछा गया हो, तो वहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल मत करना, वहाँ पर सिंपली फिश का इस्तेमाल करना, ठीक है। फिर से दोहरा देता हूँ, अलग अलग प्रजातियों के मछलियों का समूह है तो वहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल करेंगे। सिर्फ एक ही प्रजाति के मछलियाँ हैं एक ग्रुप में तो वहाँ पर प्लूरल के रूप में फ़िश का इस्तेमाल करेंगे, ई एस नहीं लगाएंगे। और खाने के रूप में प्रयुक्त हुआ हो तो वहाँ पर सिंपली हम फ़िश का इस्तेमाल करेंगे, फिश फिशेस का इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्लियर है? जी हाँ सर, बिल्कुल क्लियर है। आगे बढ़ते रहिए, हम लोग समझते जा रहे हैं। तो वही चीज़ मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि फ़िश का इस्तेमाल जब डिश के रूप में हो, खाने के रूप में हो, तो इसको हम अनकाउंटेबल मानते हुए इसका प्लूरल हम सिर्फ फ़िश रखते हैं, ई एस और एस का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं करते। क्वेश्चन देखो, समझ जाओगे, फटाक के समझ जाओगे। देखो यहाँ बोला Bengali Bengali people do not eat fishes every day, वो हर दिन मछलियाँ नहीं खाते, but she does not like it at all. चलिए यहाँ पर है कि बंगाली पीपल के बारे में, खाने के बारे में बता रहे हैं कि वे लोग एवरी डे नहीं खाते फ़िश को, है ना। तो फ़िश को खाने के रूप में इस्तेमाल किया गया, इसलिए यहाँ पर क्या करना होगा, फिशेस का इस्तेमाल करना गलत होगा, यहाँ पर फ़िश का इस्तेमाल करना चाहिए। बस यही, यही ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, खाने के रूप में जब भी प्रयुक्त हुआ हो फ़िश का और, और प्लूरल फॉर्म में, तो फिशेस या फिर फ़िश का इस्तेमाल करेंगे। बात समझ गए। एक पीस भी खाते हो तो भी आप फ़िश का इस्तेमाल करोगे, दो चार पाँच दस पीस भी खाते हो, है ना, अलग अलग प्रजातियों की मछलियाँ भी अगर आप खाते हो तो भी आप फ़िश का ही इस्तेमाल करोगे, क्योंकि खाने के सेंस में इस्तेमाल हुआ है, समझ रहे हो। मान लिया जाए आपकी थाली में अलग अलग वैरायटी के तीन चार पाँच मछलियों का एक एक पीस रखा हुआ है, तो कहेंगे सर बहुत वैरायटी के हैं तो यहाँ पर फिशेस का इस्तेमाल होना चाहिए। नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर खाने के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हो, तो खाने के सेंस में फिशेस का इस्तेमाल करोगे ही नहीं, चाहे एक प्रजाति का मछली खा रहे हो चाहे अलग अलग प्रजातियों की मछली खा रहे हो, वहाँ पर खाने के सेंस में सिर्फ और सिर्फ फ़िश का इस्तेमाल होगा। या तो एक ही पीस खाओगे तो भी फ़िश, मल्टीपल फ़िश खाओगे, मल्टीपल पीसेस भी खाओगे तो भी आपको फ़िश का इस्तेमाल करना पड़ेगा। करेक्ट है?
तो कहने का मतलब खाने के सेंस में प्लूरल के रूप में यूज़ करो या सिंगुलर के रूप में, सिर्फ और सिर्फ आप फिश का इस्तेमाल करोगे, ई एस का इस्तेमाल वहाँ पर नहीं करना है आपको, करेक्ट है। एक और एक्स्ट्रा पॉइंट याद रखना है कि जहाँ भी आपको ये फ्रेजल वर्ब दी जाए फिश फॉर, इसका मतलब होता है प्रशंसा पाने की कोशिश करना, ठीक है। जैसे कोई बच्चा कुछ अच्छा काम करके आया हो, अच्छा रिजल्ट लेकर के घर आया हो, तो क्या करता है, he tries to fish, he fishes for something, चाहे ऐसा करके जब भी इस्तेमाल हुआ हो तो समझ आना फिश फॉर का मतलब होता है प्रशंसा पाने की कोशिश करना। क्लियर है? फिर से दोहरा देता हूँ, है ना, कई लोगों को टफ लगता है ये। फिशेस का रूप जब भी इस्तेमाल हुआ हो प्लूरल के रूप में तो इसका मतलब यह निकलता है कि वहाँ पर भिन्न भिन्न प्रजातियों के मछलियों के बारे में चर्चा किया गया है। अगर सिंपली फिश का चर्चा किया गया है, इसका मतलब है कि ये एक ही प्रकार की मछली है जो एक ग्रुप में है, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। लेकिन खाने के रूप में चाहे आप अलग-अलग प्रजाति के रूप में खाओ या फिर एक ही प्रजाति के बहुत सारी मछलियाँ खाओ, चाहे एक ही मछली की एक ही पीस खाओ, तो भी खाने के सेंस में सिर्फ और सिर्फ फ़िश का इस्तेमाल होगा। लेकिन ध्यान रखना, फ़िश का इस्तेमाल जब भी खाने के रूप में भी होगा तो भी इसका इस्तेमाल अनकाउंटेबल नाउन के रूप में ही होगा और उसके बाद प्लूरल वर्ब का ही इस्तेमाल होगा। एक पीस भी खाओगे तो भी मतलब ऐसा नहीं कह सकते I am eating a fish, I am eating fishes, I am eating fish, ठीक है, ऐसा होता है। क्यों? क्योंकि इसको हम अनकाउंटेबल नाउन मानते हैं। जैसे मैं बोलूँ कि I am, I am eating, I am eating a fish, तो कहोगे सर आपने तो कहा था फिश का इस्तेमाल ही करना है, फिशेस तो नहीं होगा, ये तो करेक्ट है। लेकिन ये करेक्ट नहीं है, इसके पहले हम ए नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि जो फिश है इसका इस्तेमाल हम किए अनकाउंटेबल के रूप में, अनकाउंटेबल रूप में मतलब खाने के सेंस में जब भी फिश का इस्तेमाल करते हो तो एस एस और ई एस वाला तो होगा नहीं, इसके साथ फिश ही होगा, ये तो करेक्ट है। लेकिन इसको हम अनकाउंटेबल नाउन माने हैं तो इसके पहले हम ए और एन का प्रयोग कैसे करेंगे, क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन के पहले हम ए और एन का प्रयोग नहीं करते। क्लियर है यहाँ तक? जी सर क्लियर है बिल्कुल, सारे पॉइंट्स इसमें मैंने डिस्कस कर दिए हैं। 78 नंबर देखो, ये वर्ड बिल्कुल गलत है भाई, लेक्चररशिप नहीं होता, यहाँ पर ध्यान देना आर ई आर है, लेक्चररशिप नहीं होता, लेक्चरशिप, लेक्चरशिप होता है, है ना, तो लेक्चर होता है, लेक्चररशिप नहीं होता। तो बहुत लोग मिस्टेक करते हैं, इस पर बेस्ट क्वेश्चन पूछा भी गया है। जैसे ही obtained a poorly paid, poorly paid lecturership at the university, university में उसे बहुत ही कम पेइंग वाला जॉब मिला है, लेक्चररशिप वाला। तो यहाँ पर लेक्चरर है जो कि गलत है, सिर्फ होना चाहिए, स्पेलिंग पे ध्यान देना, सिर्फ लेक्चर होना चाहिए, लेक्चरशिप, ठीक है, लेक्चरशिप सिर्फ यू आर होना चाहिए, ना कि यू आर ई आर. मतलब ध्यान देना कि लेक्चरशिप जब भी क्वेश्चन में दी जाए तो मतलब अगर आपका ध्यान नहीं जा पा रहा है तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ, यहाँ आर आर दो बार आया ना तो इसको कट कर देना, समझ रहे हो। अगर आर ई एक बार आया तो ये बिल्कुल करेक्ट है, समझ गए इतना। तो स्पेलिंग पे ध्यान देना था आपको। फिर यहाँ पर कि फ्री शिप, फ्री शिप नहीं होता, फ्री शिप नहीं होता, यहाँ पर फ्री स्टूडेंटशिप होता है, मतलब इसके बेस पर क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैं इसको ले रखा हूँ।
फ्री शिप नहीं होता, फ्री स्टूडेंटशिप होता है। इसका मतलब होता है स्कॉलरशिप। स्कॉलरशिप मतलब छात्रवृत्ति, मतलब रहने खाने के आ, पैसे वगैरह सब फ्री है ना, सब कुछ फ्री, पढ़ने के रहने के सब कुछ फ्री, उसको बोलते हैं फ्री स्टूडेंटशिप, ना कि फ्री शिप। फ्री शिप नहीं बोलते इसको। तो फ्री शिप जहाँ भी दिख जाए काट देना उसको, समझ जाना कि वहाँ पर फ्री शिप ना होकर के फ्री स्टूडेंटशिप होगा। जैसे यहाँ पर बोला if you are if you score more than ninety percent marks in the examination, अगर एग्जामिनेशन में आप नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा स्कोर करते हो मार्क्स, तो आपको क्या ग्रांटेड किया जाएगा, आपको प्रोवाइड किया जाएगा फ्री शिप नहीं, free studentship by the school, है ना। स्कूल से आपको क्या मिलेगा, फ्री स्टूडेंटशिप, ना कि फ्री शिप। यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट है आपका कि बोर्डिंग नहीं होता भाई, बोर्डिंग हाउस होता है। बोर्डिंग नहीं होता, बोर्डिंग हाउस होता है, ठीक है। तो are you still staying in the boarding, नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि बोर्डिंग नहीं होता, बोर्डिंग हाउस होता है। इसके बाद आपको हाउस लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये भी करेक्ट है सर, ये भी वर्ड सीख गए हम लोग, आज तो वर्ड ही पावर तो सीख रहे हैं। अब देखना यहाँ पर फैमिली मेम्बर्स नहीं होता, ये गलत है, आपको लिखना पड़ेगा द मेम्बर्स ऑफ फैमिली, समझ रहे हो बात को, the member of the family या फिर द मेम्बर ऑफ फैमिली, ठीक। क्या है देखो यहाँ पर, मतलब ये गलत हो जाता है। यहाँ पर है all her family members, और her family members are great admirers of Sachin Tendulkar and Sourav Ganguly के बहुत बड़े प्रशंसक हैं उसके फैमिली के सारे मेंबर्स। तो यहाँ पर फैमिली मेंबर्स कहना गलत है, जो कि स्पोकन इंग्लिश में धड़ाधड़ आप लोग बोल देते हैं, है ना। तो ऑल हर फैमिली मेंबर्स नहीं होगा, यहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा all the members of her family, all the members लिख देता हूँ यहाँ पर, all the members, all the members of her family, of her family, ठीक है। तो ऐसे होता है, तो फैमिली मेम्बर्स को गलत कर देना है, ठीक। तो यहाँ पर क्या एरर था, यहाँ पर एरर था, समझ गए बात को। नेक्स्ट आपका द टीचर ऑफ इंग्लिश का प्रयोग होता है, ना कि इंग्लिश टीचर। जैसे mister Dubey is my English teacher, देखो इसका मतलब निकला कि मेरे जो मिस्टर दुबे सर हैं वो अंग्रेज शिक्षक हैं, अंग्रेज शिक्षक मतलब ब्रिटेन के रहने वाले हैं, इंग्लैंड के रहने वाले हैं, ये इसका अर्थ निकलता है। तो mister Dubey, mister Sharma, mister Gupta, ये सारे तो इंग्लैंड के हैं नहीं भाई, कहीं ना कहीं ये पैदा तो यहीं लिए होंगे, है ना, भले उधर से घूम के आए हों अलग की बात है। तो कहने का मतलब है कि mister Dubey is my English teacher कहना गलत होगा, इसमें कहना होगा mister Dubey is my teacher, is my teacher of English. मतलब क्योंकि हम यहाँ पर बताना चाहते हैं वो इंग्लिश सब्जेक्ट के टीचर हैं ना कि इंग्लैंड के टीचर हैं, बात समझ रहे हो। तो इसलिए यहाँ पर इंग्लिश टीचर कहना गलत होता है, द टीचर ऑफ इंग्लिश सही है। लेकिन एक सेंस में ये सही होगा, कब सही होगा, जब मान लिया जाए मैं कहूँ कि Mrs Elizabeth is an English teacher, तो वहाँ सही होगा। क्यों? क्योंकि हो सकता है एक मिसेस एलिजाबेथ नाम की एक कोई महिला हो, टीचर हो, जो कि अंग्रेज हो, तो उस सेंस में कह सकते हैं। लेकिन हम लोग इन जनरल अपने जो बोलते हैं वहाँ पर हम लोग इस चीज़ का मतलब रेयरली इस्तेमाल करते हैं, और वैसे नाम देख करके आपको पता चल जाएगा कोई इंग्लैंड की है कि नहीं, ठीक है, समझ गए। तो इन जनरल हम लोग कहते हैं द टीचर ऑफ इंग्लिश, ना कि इंग्लिश टीचर। और दोनों के मीनिंग में क्या फ़र्क है ये हम समझ गए। इसका मीनिंग होता है कि वो इंग्लिश सब्जेक्ट के टीचर हैं और इसका मीनिंग होता है कि वो अंग्रेज टीचर हैं। समझ गए बात को, दोनों का क्या फ़र्क होता है। फिर एक कजिन, हम लोग बोलचाल में बोल देते हैं ही इज़ माई कजिन, नहीं भाई, मतलब ही इज़ माई कजिन ये तो करेक्ट है, he is my cousin brother बोल देते हैं, he is my cousin sister बोलते हैं, नहीं, इंग्लिश में थोड़ा अजूबा चीज़ होता है, सिस्टर ब्रदर को यहाँ कहना ही नहीं है, है ना, क्योंकि वो कजिन होता है सिंपली। हमने इंडिया में बोलते हैं वो मेरा आ, मतलब पड़ोस का भाई, मतलब पड़ोस का भी बेटा है तो बोल देते हैं वो मेरा भाई है, है ना, तो कहने ऐसे ऐसे फॉरेन नहीं होता, बात समझ रहे हो। कजिन मतलब cousin, cousin brother cousin sister नहीं होता। तो यहाँ पर क्या है कि Himanshu is my cousin brother, ये गलत है कहना, क्योंकि यहाँ से आपको ब्रदर को हटा देना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ से ब्रदर को आपको हटाना पड़ेगा, सिंपली कहना पड़ेगा हिमांशु इज़ माई कजिन। फिर यहाँ पर हिमांशु इज़ माई कजिन, ये चलो करेक्ट है। फिर है क्या आपका कि Geeta is my cousin sister, नहीं, गीता इज़ माई कजिन, बस इतना आपको कहना पड़ेगा, ठीक है, बिल्कुल सही है। फिर आगे चलते हैं, शेड और शैडो में काफ़ी ज़्यादा लोग टेंशन लेते हैं कि क्या फ़र्क होता है, तो समझ लो यहाँ पर शेड मतलब ट्री का शेड, ट्री का शेड होता है भाई, मतलब पेड़ के छाया बनते हैं, परछाई नहीं होते। परछाई किसके बनते हैं, या तो चलते फिरते ह्यूमन बीइंग के, या फिर चलते चलते फिरते कोई भी वस्तु के, या फिर कोई जानवर के, है ना। तो परछाई और छाया में फ़र्क होता है, ट्री का शेड होता है, ट्री का छाया होता है। अब क्वेश्चन आप पढ़ोगे आप समझ जाओगे, आपको कुछ करना ही नहीं है। देख लो जैसे I heard the door, I heard the door open, मतलब मैं सुना कि डोर जो है ओपन हो गया, and saw a shade moving across the floor, और फ्लोर से होते हुए कोई एक छाया गुजरा, इसका ये तो मीनिंग हुआ। लेकिन भाई छाया गुजरा नहीं, परछाई गुजरती है। मतलब इस इस सेंटेंस को पढ़ रहे हो तो कहीं ना कहीं आभास हो रहा है आपको, ये बताना चाह रहा है कि किसी ना किसी की परछाई को हमने देखा कि डोर को खुलते हुए देखा, पहला चीज़ तो ये सुना, और दूसरा ये भी देखा कि फ्लोर से होते हुए कोई एक परछाई गुजरी, है ना। तो परछाई मतलब भूत प्रेत वाला कोई परछाई के सेंस में ये बता रहा है, तो परछाई का सेंस है, इसलिए यहाँ पर शेड नहीं होगा, यहाँ पर होगा शेडो। क्लियर यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है कि सर यहाँ शेडो होगा परछाई के सेंस में। नेक्स्ट है ही गॉट सो टायर्ड, वो इतना टायर्ड हो गया कि he wanted to take a rest in the shadow of a tree, कि वो पेड़ के छाया में रेस्ट करना चाहता था, है ना। तो पेड़ का छाया नहीं बनता, परछाई नहीं बनता भाई, शेडो का मतलब परछाई होता है, यहाँ पर छाया होता है, उसके छाया में आप ठहरते हो, तो in the shade of a tree होगा, in the shade of a tree, ठीक है। अब वो सर हम लोग तो बचपन से पढ़ते आए हैं under the tree, under the tree, आप यहाँ पर इन द ट्री कर, कर रहे हो, है ना। तो देख लो, ध्यान दो, यहाँ ये भी कॉन्सेप्ट है कि जब भी शेड हो, जब भी शेड हो, जब भी ट्री के शेड में आप विश्राम कर रहे हो तो in the shade of tree होगा, लेकिन अगर आप ट्री के नीचे बैठे हो तो अंडर द ट्री होगा, अंडर द ट्री।
ठीक है। और अगर आप बैठे हो उसके छाया में तो in the shade of tree, in the shade of tree, in the shade of tree. तो ये सब प्रीपोजिशन आपको नहीं भूलना है। सिंपली रहे ट्री तो अंडर द ट्री, ट्री के छाये में बैठो तो in the shadow of, in the shade of tree, shadow नहीं बोलना है वहाँ। समझ गए बात को? आगे बढ़ते हैं। फिर वही वाला सेम चीज़ है, अंडर और इन का कॉन्सेप्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि याद रखना इस चीज़ को कि पेड़ के नीचे बैठे हो तो सीट अंडर अ ट्री, लेकिन पेड़ के छाये में बैठे हो तो sit in the shade of a tree. Correct है यहाँ तक? Sit in the shade of a tree, clear है? तो अगर छाये में बैठे हो तो इन द शेड, और अगर ट्री के नीचे बैठे हो तो अंडर अ ट्री। यहाँ तक, तक सही है सर। पढ़ते हैं, देखते हैं question, sitting under the shade of a tree. अब यहाँ पर देखते हैं आपको समझ आना जाना चाहिए कि ट्री का शेड में बैठे हैं तो अंडर नहीं होगा, इन होगा। चलिए यहाँ तक क्लियर है। फिर the traveller took rest below the shade, भाई शेड के पहले बिलो नहीं आता, इसके पहले इन द शेड आता है, तो शेड के पहले सिर्फ और सिर्फ इन आपको लगाना है, ठीक है। चलिए यहाँ भी समझ गए सर। फिर फ्रूट का इस्तेमाल किस तरीके से होता है, फ्रूट का देखते हैं। यहाँ बोला है कि फ्रूट का प्रयोग सामान्यतः फल, फल का मतलब आम अमरूद वाला फल है ना, फल हम लोग परिणाम को भी बोलते हैं कि मेहनत का फल बहुत मीठा होता है, वो वाला फल नहीं है ये, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है कि अगर फ्रूट का सामान्यतः प्रयोग हम आम, अमरूद, लीची वगैरह के अर्थ में अगर करते हैं तो क्या कर रहा है कि इस अर्थ में, मतलब फल खाने वाला अर्थ में अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो इसको हम सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन मानते हैं। सिंगुलर अनकाउंटेबल कहने का मतलब ना तो इसके पहले हम ए का प्रयोग कर सकते हैं, ना तो इसके पहले एन का प्रयोग कर सकते हैं। पहली बात तो ये फ्रूट शब्द के बारे में बता रहा हूँ, ये मैंगो, सिर्फ मैंगो और जैसे मैं कह सकता हूँ कि आई हैव फाइव मैंगोस, तो मैंगो का हम मतलब प्लूरल भी बना रहे हैं और इसके पहले हम फाइव भी लगा रहे हैं, कहने का मतलब उसको काउंटेबल मान रखे हैं, लेकिन सिर्फ फ्रूट वर्ड के बारे में बता रहा हूँ। तो फ्रूट वर्ड को अगर खाने पीने वाला फ्रूट के संबंध में बात की जा रही हो तो इसका मतलब होता है कि सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन माना जाता है इसको, है ना। और इसका प्लूरल फ्रूट्स नहीं होता, मतलब खाने के सेंस में कभी भी इसको हम फ्रूट का, फ्रूट्स का इस्तेमाल नहीं करते, और ना ही हम इसके पहले ए और एन का प्रयोग करते हैं। मतलब एन तो होगा नहीं क्योंकि फ्रूट के पहले सिर्फ ए का ही प्रयोग होगा, क्योंकि एफ से स्टार्ट हो रहा है, है ना, फ से स्टार्ट हो रहा है साउंड से। यहाँ तक क्लियर है? तो यहाँ तक समझ आओ कि फ्रूट जो है खाने पीने वाला फ्रूट की बात अगर करें तो ये सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन होता है, अनकाउंटेबल नाउन होता है, तो इसका प्लूरल हम फ्रूट्स लिख भी नहीं सकते, और इसके पहले हम सिंगुलर मतलब मानते तो सिंगुलर हैं, लेकिन इसके पहले हम ए तो लिख ही नहीं सकते क्योंकि ये अनकाउंटेबल नाउन है। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल में। यहाँ बोला क्या है, यहाँ बोला है my wife, my wife does not take fruit, मतलब मेरी जो पत्नी है वो फ्रूट को नहीं खाती।
ठीक है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है, है ना, क्योंकि ना तो यहाँ पर प्लूरल के रूप में यूज हुआ है, ना तो इसके पहले ए का यूज हुआ है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। फिर बोल रहा है my wife does not take a fruit, मेरी वाइफ फ्रूट नहीं खाती। तो फ्रूट के पहले अभी भी देखें कि ए का इस्तेमाल नहीं होगा जब खाने पीने वाला फ्रूट के रूप में इस्तेमाल हुआ है तो। और my wife does not take fruits, fruits भी नहीं कर सकते भाई, क्योंकि ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो ना तो इसके पहले ए लगाएंगे ना तो इसको हम प्लूरल बनाएंगे, तो ये दोनों ही करेक्ट है, ये वाला बिल्कुल आपका सही है। खाने पीने वाला फ्रूट के बारे में यहाँ पर किया जा रहा है बात। अब यहाँ नेक्स्ट है क्वेश्चन में कि व्हाट शी टोल्ड मी, कि उसने क्या कहा कि टू आस्क यू, उसने आपसे ये कहने को कहा कि whenever you go to market. अब यहाँ पर मार्केट के पहले द क्यों नहीं आया है ये आप लोग मुझे कमेंट में बताओगे, क्योंकि पिछले क्लास में बता चुका हूँ। और अगर आप इसका आंसर दे देते हो ना कि यहाँ पर मार्केट के पहले द क्यों नहीं लगा, और द अगर लगता तो कब लगता ये भी एक्सप्लेन कर देते हो कमेंट में, ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे इस कॉन्सेप्ट को, इतना तो जान लो। इसलिए कभी कभी कोशिश भी किया करो कमेंट करने का, ठीक है। अब ज़रा देख लो यहाँ पर क्या है कि उसने आपसे मुझे कहने को कहा कि जब भी आप मार्केट को जाते हो do get, do get her some fruit, कि उसके लिए कुछ फ्रूट्स को ज़रूर लाना। तो यहाँ पर मार्केट से कौन सा फ्रूट लाएगा भाई, खाने वाला फ्रूट। तो खाने वाला फ्रूट्स को हम क्या कर सकते हैं, इसके, इसको प्लूरल बना सकते हैं? नहीं बना सकते, तो सिर्फ लिखेंगे सम फ्रूट। क्या लिखेंगे, सम फ्रूट, ठीक है। सम से पता चल गया कि कुछ ज़्यादा मात्रा में लाने को कह रही है या फिर कुछ मात्रा में, और फ्रूट ही रखेंगे सिर्फ, क्योंकि फ्रूट्स तो कर नहीं सकते खाने पीने वाले फ्रूट को, है ना, क्योंकि उसको हम मानते हैं सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है। वो ऑलरेडी सिंगुलर है तो उसके पहले ए भी नहीं लगा सकते, और अनकाउंटेबल है इसका मतलब उसका हम प्लूरल कर भी नहीं सकते। चलिए यहाँ तक क्लियर है सर। लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि लेकिन जब फ्रूट का इस्तेमाल फल के प्रकार के बारे में बता रहा हूँ, मतलब बहुत सारे प्रकार के फ्रूट तो मिलते हैं मार्केट में, आम है, अमरूद है, लीची है, जो भी है, बहुत सारे फ्रूट्स हैं ऐसे। तो अगर फल के प्रकार के बारे में बता रहा हो, उसके अलग अलग प्रजातियों के बारे में बता रहा हो, है ना, काइंड ऑफ फ्रूट के बारे में बता रहा हो, तो अगर इस अर्थ में हो तो काउंटेबल नाउन माना जाता है उसको, फ्रूट को। तो काउंटेबल नाउन माना जाएगा तो उसके पहले हम ए भी लिख सकते हैं, या फिर उसको हम प्लूरल भी बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख लो एग्जाम्पल में बोला an apple is a fruit, मतलब एप्पल के बारे में बता रहा है कि एक प्रकार का फ्रूट है, काइंड ऑफ फ्रूट है, देख रहे हो। तो काइंड ऑफ फ्रूट आ गया तो इसको हम काउंटेबल नाउन मानेंगे, और काउंटेबल नाउन मानेंगे तो फ्रूट के पहले हम ए तो लगाएंगे लगाएंगे, क्योंकि एन एप्पल की बात कही जा रही है तो अ फ्रूट तो होगा ही होगा। फिर बोल रहा है कि there are two fruits in the basket, अब दो अलग अलग प्रकार के बास्केट में फ्रूट हैं, तो भी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। टू है तो इसको काउंटेबल माने हैं जब हम, है ना, काउंटेबल जब माने हैं अलग अलग प्रकार के फ्रूट के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो इसको हम प्लूरल मानेंगे, क्योंकि काउंटेबल नाउन को हम प्लूरल बनाते ही बनाते हैं, है ना। और टू लिखा है तो इसका प्लूरल हम बनाएंगे, लेकिन कब, जब दो अलग अलग प्रकार के फ्रूट के बारे में चर्चा किया जा रहा हो तब, काइंड ऑफ फ्रूट के टर्म में।
क्लियर है? तो यहाँ पर ये काउंटेबल नाउन के रूप में इस्तेमाल हुआ है क्योंकि यहाँ पर काइंड ऑफ फ्रूट की चर्चा की जा रही है। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रूट से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो पूछा जाता है कि जैसे हम लोग बोलते हैं कि मेहनत का फल बहुत मीठा होता है, तो फल बोल देते हैं ना, हम लोग क्या बोलते हैं, फल, हिंदी में फल बोल देते हैं। ऐसा थोड़े बोलते हैं कि मेहनत का फलें, है ना, मेहनत का फलें, मेहनत का फलों, ऐसा तो नहीं बोलते, नहीं बोलते ना। तो हिंदी में तो सिर्फ फल बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में इसका उल्टा हो जाता है। मतलब जब भी लाभ और परिणाम के रूप में फ्रूट का इस्तेमाल करते हैं तो हम उसको प्लूरल फॉर्म में लिखते हैं, फ्रूट्स इंग्लिश में है उल्टा हिंदी से, समझ रहे हो बात को। तो जब भी ये, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको बार बार रिपीट कर दे रहा हूँ कि फ्रूट्स का इस्तेमाल जब भी लाभ और परिणाम के रूप में इस्तेमाल हो तो इसको हम प्लूरल नाउन के रूप में हमेशा ही लिखते हैं। जैसे देखो यहाँ पर, और प्लूरल रूप के, अ, में इस्तेमाल करते हैं और इसके साथ वर्ब भी आता है, वो प्लूरल में आता है, ठीक है। तो यहाँ बोला है द फ्रूट्स ऑफ लेबर, मतलब हार्ड वर्क का, मतलब मेहनत का जो फल होता है, आर ऑलवेज स्वीट, आर लिखा हुआ है, हाँ सर प्लूरल में माने हैं तो लिखना ही पड़ेगा। और फ्रूट यहाँ पर अकेला नहीं रहेगा, इसके साथ एस भी आएगा क्योंकि ये लाभ और परिणाम के सेंस में यूज हुआ है, है ना। तो the fruits of labour are always sweet, ये करेक्ट है। लेकिन अगर बोले the fruit of labour is always sweet, ये गलत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इज है तो यहाँ आर लिखना पड़ेगा, द फ्रूट है तो यहाँ पर इसका मीनिंग ही गलत है क्योंकि ये हार्ड वर्क के परिणाम के बारे में बोल रहा है, लाभ के बारे में बोल रहा है, तो फ्रूट्स लिखना पड़ेगा भाई यहाँ पर, द फ्रूट्स, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? तो ये आप लोग देख लेना, अगर आपको लगा हो कि मैं जल्दबाजी में इसको निकाल दिया हूँ तो एक दो बार वीडियो को देख लेना यहाँ से रिपीट करके, ठीक है। और पीडीएफ भी मिल जाएगा, उससे भी रिवीजन कर लेना, और टेस्ट को आप लोग तैयार रहना मंडे, मंडे इवनिंग को। फिर यहाँ पर बोला everybody gets the fruit of his doings. अब देखो यहाँ डूइंग्स आया ना, मतलब अपने कर्मों का फल जरूर पाता है हर कोई, है ना। Within this life and here only, यहीं इसी ज-, मतलब धरती पर और इसी ज़िंदगी में वो अपने कर्मों का फल जरूर पाता है। तो फल के रूप में, परिणाम के रूप में बात की है तो फ्रूट तो हमेशा फ्रूट से होगा ना, प्लूरल फॉर्म में होगा, तो यहाँ पर फ्रूट्स लिखना पड़ेगा। ऑफ हिज डूइंग्स, डूइंग के बारे में कॉन्सेप्ट बताऊँ तो ये भी आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए था कि सर ये करेक्ट, करेक्ट है कि नहीं। तो डूइंग भी कर्म के रूप में अगर हुआ है तो वहाँ पर इकलौता डूइंग नहीं रहता, उसके साथ एस आता है, इसलिए यहाँ पर ये करेक्ट है। यहाँ पर ये गलत था, यहाँ पर फ्रूट को फ्रूट्स करना पड़ेगा, ठीक है। अब आगे बढ़े, वर्क, वर्क का इस्तेमाल इसी तरीके से होता है कि वर्क का जब भी अर्थ होता है परिश्रम, मतलब लेबर, कार्य, इंगेजमेंट, धंधा, ऑक्यूपेशन, है ना, और फिर एम्प्लॉयमेंट, नौकरी। तो वर्क को हम अनकाउंटेबल नाउन मानते हैं, मतलब इसका ना हम सिंगुलर बना सकते हैं ना ही इसको प्लूरल बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखते हैं, I have urgent work to do right now, मतलब अभी करने को हमारे पास अर्जेंट कुछ काम है, तो वर्क्स तो नहीं कर सकते, भले ही आपके पास एक से ज़्यादा काम है लेकिन आप वर्क्स नहीं कर सकते, उसको वर्क ही रखना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन इसको माना गया है।
काम के सेंस में, परिश्रम के सेंस में, मेहनत के सेंस में। फिर हार्ड वर्क बियर्स फ्रूट्स, मतलब जो हार्ड वर्क है, कड़ी मेहनत जो है वो क्या लाता है, परिणाम लाता है, है ना, अच्छा परिणाम लाता है। तो फ्रूट परिणाम के सेंस में देख रहे हो यहाँ पर फ्रूट्स का इस्तेमाल हुआ है, समझ रहे हो। तो यहाँ पर फ्रूट्स भी करेक्ट है इसके पहले वाले कॉन्सेप्ट, और वर्क भी यहाँ पर करेक्ट है क्योंकि वर्क का इस्तेमाल हम यहाँ पर काम करने के सेंस में कर रहे हैं, तो इसको अनकाउंटेबल नाउन माने हैं, इसका हम प्लूरल कर नहीं सकते, है ना। तो यहाँ पर ये दोनों सेंटेंस क्या थे, करेक्ट थे। अब आगे बात करते हैं कि आइए कुछ अन्य शब्दों, वर्ड्स तथा शब्द समूहों को देखें जिनमें वर्क का प्रयोग जो हुआ वो अनकाउंटेबल के रूप में हुआ है। मतलब जहाँ भी काम करने के सेंस में इस्तेमाल होगा वहाँ पर हम उसको अनकाउंटेबल नाउन ही मानेंगे। जैसे हाउस वर्क, यहाँ हाउस वर्क्स कभी नहीं कर सकते, है ना। फिर है हाउस होल्ड वर्क, वॉलंटरी वर्क मतलब स्वैच्छिक से जो हम लोग काम करते हैं। Social work, wood work, wood work का मतलब कोई ऐसा मान लिया जाए घर बना दिए हैं जो वुड, वुडन लकड़ियों का बना हुआ है तो वुड वर्क कहते हैं उसको। होम वर्क अपने गृह कार्य को बोलते हैं जो बच्चों को देते हैं। फिर स्टोन वर्क मतलब कोई ऐसा काम मान लिया जाए कोई दीवार बना हो, है ना, तो ये दीवार को हम बनाए हैं स्टोन से, पत्थर से, तो भी कहते हैं स्टोन वर्क, ना ही स्टोन्स वर्क कहेंगे ना ही स्टोन वर्क्स कहेंगे, ठीक है। तो कार्य के सेंस में जहाँ भी इस्तेमाल हुआ है, कार्य के सेंस में जहाँ भी इस्तेमाल हुआ वो सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल हुआ है, अनकाउंटेबल नाउन के रूप में, ठीक है। यहाँ तक बिल्कुल करेक्ट है, अनकाउंटेबल नाउन ही उसको मानेंगे। अब है कि जब वर्क का प्रयोग हम रचना के सेंस में, क्रिएशन के सेंस में होता है, तब इसको हम काउंटेबल नाउन मानते हैं और वहाँ पर उसका इस्तेमाल प्लूरल के रूप में किया जाता है और सिंगुलर के रूप में भी किया जाता है। जैसे आपके पास कोई किसी का आर्ट है, क्रिएशन का मतलब होता है कोई कोई रचना, है ना, जैसे कोई बहुत बढ़िया पेंटिंग कर लिया तो वो उसका आर्ट वर्क है। अगर वो किसी किसी बुक को लिखा हुआ है तो वो उसका एक क्रिएशन है, रचना है, तो उसके सेंस में जब भी हो तो उसको काउंटेबल नाउन मानेंगे, अदरवाइज कार्य के सेंस में उसको अनकाउंटेबल नाउन मानेंगे, ठीक। जैसे बोल रहा है this is a work of art, art दिया है तो समझ में आ गया कि आर्ट के बारे में, क्रिएशन के बारे में, रचना के बारे में बता रहा है, तो जाहिर सी बात है कि इसको काउंटेबल नाउन मानेंगे। और एक आर्ट वर्क के बारे में बता रहा है तो यहाँ पर एक का इस्तेमाल करेंगे करेंगे क्योंकि इसको हम काउंटेबल नाउन मानते हैं आर्ट के सेंस में। फिर I have gone through all the works of Kalidas, कि कालिदास के हर एक वर्क्स को हमने पढ़ रखा है, तो मतलब रचनाओं को पढ़ रखा है, उनके द्वारा की गई रचनाओं को, है ना। तो ऑल द वर्क्स, यहाँ पर वर्क्स करेक्ट है क्योंकि रचना के सेंस में इस्तेमाल हुआ है। जैसे देख लेते हैं इस क्वेश्चन को क्या बोला है यहाँ पर, ये बोला it is true that Shakespeare gave this world, कि इस वर्ल्ड को शेक्सपियर ने क्या दिया, a number of literary work, बहुत सारी रचनाओं को दिया है, which speak volume about his artistic genius, मतलब उसके जो कलात्मक जीनियस है, है ना, उसके बारे में बहुत अधिक बोलता है। स्पीक वॉल्यूम अबाउट समवन का मतलब होता है कि थोड़ा ज़्यादा, मतलब ज़्यादा विस्तार से बोलना, है ना। तो यही कह रहे हैं कि बहुत सारा लिटरेरी वर्क को दिया है, मतलब अपने रचनाओं के बारे में बताया है ये, है ना। तो रचनाओं के बारे में बताया है, मतलब बहुत सारे नॉवेल्स लिखे हैं, चाहे नाटक लिखे हैं शेक्सपियर ने, चाहे ग्रामर लिखे हैं, चाहे जो भी लिखे हैं। तो लिटरेरी वर्क से ही पता चल गया कि भाई ये बहुत सारे लिटरेरी वर्क के बारे में बता रहा है, रचनाओं के बारे में, तो वर्क नहीं होगा, वर्क्स होगा। तो कार्य के सेंस में जब भी इस्तेमाल हो वर्क को तो उसको अनकाउंटेबल नाउन मानेंगे। और अगर हम यहाँ पर किसी के क्रिएशन के बारे में बताएं, रचना के बारे में बताएं, तो उसको हम काउंटेबल नाउन मानते हुए सिंगुलर और प्लूरल दोनों बना सकते हैं। यहाँ तक बिल्कुल करेक्ट है। तो एरर किस में था? पार्ट नंबर सी में। और यहाँ पर लिटरेरी वर्क नहीं, लिटरेरी वर्क्स होगा, क्योंकि बहुत सारी रचनाओं के बारे में हम शेक्सपियर के बारे में चर्चा कर रहे हैं। चलिए सर ये भी करेक्ट है। स्टोन का देख लो, स्टोन तो एक मटीरियल नाउन भी है, है ना। तो मटीरियल नाउन मतलब कोई स्टोन का बना हुआ है, मटीरियल नाउन कोई स्टोन का कोई दीवार बना हुआ है, तो यहाँ पर स्टोन्स तो कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते स्टोन्स? स्टोन्स इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि वो मटेरियल नाउन है, है ना, अनकाउंटेबल नाउन है। जैसे गोल्ड को गोल्ड्स नहीं कर सकते, सिल्वर को सिल्वर्स नहीं कर सकते, उसी तरीके से। तो उस सेंस में हम यहाँ पर नहीं बताएं क्योंकि वो हर किसी को आता ही आता है। यहाँ पर स्टोन का ध्यान देना कि स्टोन का एक और भी तरीके से यूज किया जाता है, है ना। किसी के जो भार होता है उसको मेजर करने का मतलब चौदह पाउंड के बराबर एक स्टोन होता है, है ना, चौदह पाउंड। और आप लोग मुझे बताओ कि एक पाउंड में, एक पाउंड में कितना किलोग्राम होता है? काफ़ी फेमस क्वेश्चन है ये, है ना। तो ये मुझे आप लोग कमेंट, मैं जानता हूँ, मैं ये इसलिए नहीं पूछ रहा हूँ कि मुझे जानना है, मैं जानता हूँ एग्जैक्ट आंसर जानता हूँ, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो ज़रा देख लो, स्टोन जो है वो एक स्टोन होता है चौदह पाउंड के बराबर और फिर सिक्स पॉइंट थ्री किलोग्राम के बराबर होता है, ठीक है। यूनिट ऑफ वेट के इस्तेमाल के रूप में इस्तेमाल होता है और ये सिंगुलर फॉर्म में होता है। स्टोन, यहाँ पर स्टोन्स नहीं लिखाएगा, लेकिन अगर इसको हमको प्लूरल बनाना है तो one A two three four ऐसे करके हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ध्यान देना कि जो भी हम इसके साथ करेंगे, मतलब स्टोन कभी स्टोन्स नहीं हो सकता, और स्टोन का इस्तेमाल जब भी होगा तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होगा। मान लीजिए मैं बोलूँ कि टू स्टोन्स वेट है किसी का, टू स्टोन वेट है, तो स्टोन्स नहीं कर सकते, एस नहीं जोड़ सकते, है ना, टू स्टोन्स ऑफ वेट। और टू स्टोन्स इज बोलेंगे, आर नहीं बोलेंगे, सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। समझ रहे हो? नहीं समझ रहे हो? बार बार वीडियो को देखो, बार बार टेस्ट को लगाओ, सब कुछ याद हो जाएगा, इतना जान लो। टेस्ट नहीं लगाओगे तो आप फिर देखते रहो वीडियो को, है ना। दोनों तरीका सही है, मतलब या तो वीडियो को आप बार बार देखो या तो फिर दो एक दो बार वीडियो को देखो और दो चार पाँच दस बार टेस्ट को लगा दो। दोनों तरीके सही है, दोनों तरीके से याद कर लोगे, ठीक है। किसी को भी फॉलो करो। अब जरा देखो, यहाँ पर बोला a stone of flour has been sold, मतलब एक किलो आटा को बेचा गया। कितना? ए स्टोन। ए स्टोन मतलब सिंपल सी बात है, मतलब साढ़े छः के जी के बराबर। तो यहाँ पर ये जो वेट का मेजरमेंट का यूनिट है ये, ठीक है, तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि स्टोन के पहले ए लगाया है तो इसको करेक्ट है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि ए वन टू थ्री ऐसे भी लगा सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वर्ब हमेशा सिंगुलर ही होगा। फिर यहाँ पर क्या बोले हैं देखो, यहाँ बोले कि the baby, the baby weighs, मतलब बेबी का जो वजन है वो कितना है, only two stone, only two stone है, है ना। तो स्टोन से नहीं किए, टू लिखने के बावजूद भी, क्योंकि स्टोन का इस्तेमाल हमेशा सिंगुलर के फॉर्म में ही दिखेगा आपको। यहाँ पर देखो स्टोन्स कर दिया जो कि गलत है, ठीक। अब जरा देख लो, यहाँ पर बोला है कि वही चीज़ मैं लिख दिया हूँ जो एक्सप्लेन किया कि स्टोन का अगर यूज हम करते हैं पत्थर, रत्न को भी बोलते हैं। रत्न मतलब जो आप लोग अंगूठी पहनते हो पत्थरों का, उसमें कुछ डायमंड लगा है या फिर उसमें कुछ आ, बहुत सारे होते हैं, हीरा पन्ना है ना, तो ये सबको भी स्टोन ही कहा जाता है, रत्न जिसको कहते हैं। फिर है कि फलों की गुठली को भी कहा जाता है, जैसे आम की गुठली को। जैसे मैं कह सकता हूँ कि I have three stones of mango in my hand, ऐसे अगर हम बोलें तो वहाँ पर फल के गुठली के रूप में इस्तेमाल हुआ है, तो इसको हम अनकाउंटेबल और काउंटेबल दोनों मान सकते हैं। मान लिया जाए आप रास्ते में जा रहे हो, आप दो चार पत्थर उठा लिए तो नहीं कह सकते कि फोर स्टोन्स, मेरे हाथ में फोर स्टोन्स हैं, फोर स्टोन्स हैं, ये कह सकते हो आप, है ना। और इसके साथ आर भी इस्तेमाल कर सकते हो, मतलब प्लूरल के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इस स्टोन का मतलब है पत्थर के टुकड़े, चार पत्थर के टुकड़े आपने उठाए हैं, है ना। और फिर आपने चार स्टोन पहन रखे हैं अपने हाथ में, है ना, मतलब रत्न पहन रखे हैं, तो भी वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं इसको काउंटेबल और काउंटेबल नाउन के तरह। फलों की गुठली को भी आप गिन सकते हो तो काउंटेबल नाउन उसको मान सकते हो, लेकिन वजन के रूप में अगर इस्तेमाल करना हो तो वहाँ पर आपको क्या करना है, वहाँ पर सिंगुलर ही मानना है और सिंगुलर वर्ब का ही इस्तेमाल करना है हमेशा। अब आपको कि सर इसके पहले आपने मटेरियल नाउन के बारे में बताया था, तो मटेरियल नाउन अनकाउंटेबल है, इसलिए तो यहाँ पर बोला है कि स्टोन का इस्तेमाल हम पत्थर के रूप में अगर करें तो अनकाउंटेबल होगा, और फिर काउंटेबल होगा। जब आप उसको गिनो गिनने लग जाओ तो उसको काउंटेबल मान लो। जब आप मान लीजिए कि मटेरियल की तरह यूज किए हो, जैसे कि एक दीवार को बना दिए पूरे स्टोन का, तो वहाँ मटेरियल के रूप में इस्तेमाल किए हो, है ना। जैसे सॉइल को इस्तेमाल करते हैं, सीमेंट को इस्तेमाल करते हैं मटेरियल के रूप में, इसी तरीके से पत्थर का इस्तेमाल करें तब वहाँ पर अनकाउंटेबल नाउन हो जाएगा। लेकिन अगर दो चार पत्थर के टुकड़े को आप गिनने की बात करें तो काउंटेबल नाउन हो जाएगा। तो इस इस चीज़ के बारे में यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अब दो यहाँ पर ईडियम है, इसको देख लो, इसका मीनिंग होता है to leave no stone unturned, मतलब सब प्रकार के उपाय कर लेना, इसका ये मीनिंग होता है, याद कर लेना। To leave no stone unturned मतलब किसी चीज़ को करने के लिए एक भी ऐसा पत्थर नहीं था जिसको उसने उलट के नहीं देखा, है ना, मतलब हर प्रकार के उपाय उसने कर लिया, इसका ये मीनिंग होता है। एट अ स्टोन्स थ्रो का मतलब होता है बहुत नज़दीक, सही है, इसको याद कर लेना। फिर एटी नाइन्थ नंबर क्या बोल रहा है कि जब किसी पशु पक्षी के नाम का प्रयोग हंटिंग के रूप में हो, शिकारी करने के रूप में हो, तो हम क्या करते हैं, इसका प्रयोग हम लोग सिंगुलर के रूप में करते हैं, तथा इसका अर्थ के का जो होता है इसके पहले ए एन और द का प्रयोग हम कभी नहीं करते, ये इस चीज़ को भी ध्यान रखना, ठीक है। मतलब पशु पक्षी का नाम लिखा हो और उस सेंटेंस से पता चल रहा हो कि आप उसके शिकार करने के लिए गए हो, तो उस पशु और पक्षी के नाम उसको हम हमेशा ही आ, मतलब उसके नाम को हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही रखेंगे, और सिंगुलर फॉर्म रखते हुए भी उसके पहले ए एन दा का प्रयोग हम नहीं करेंगे। ये इस रूल का खासियत है। जैसे देख लो, he went to hunt elephant, मतलब शिकार करने के लिए गया है, तो एक सिंगल एलिफेंट के रूप में अगर इस्तेमाल करते तो ए भी लिख सकते थे, लेकिन गलत है, यहाँ हमेशा लिखना पड़ेगा he went to hunt elephant, ठीक है। जैसे देखो, he went to hunt elephants, plural बना दिया, गलत है क्योंकि इसको हम सिंगुलर मानते हैं। फिर बोल दिया ही वेंट, अच्छा एलिफेंट के पहले एन लगेगा यहाँ, फिर he went to hunt an elephant. अब देखो इसको सिंगुलर तो माने हैं, सिंगुलर तो करेक्ट है, लेकिन इसके पहले एन का प्रयोग कर दिया जो कि गलत है। तो कहने का मतलब है कि जब भी शिकार के सेंस में अगर इस्तेमाल करते हैं किसी पशु, पशु या पक्षी का नाम, तो उसको हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही रखेंगे और ना उसका प्लूरल बना सकते हैं, ना उसके पहले हम ए एन दा का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, जैसे देख लो आगे बोला है कि your elder brother wanted to shoot wild duck, wild duck को शूट करना चाहता था। तो देखो वाइल्ड डक लिखा है, ना तो ए वाइल्ड डक लिखा है ना तो डक्स लिखा है, है ना, इसलिए ये क्या है, करेक्ट है। लेकिन यहाँ पर बोल दिया है कि your elder brother wanted to shoot wild ducks, इसको प्लूरल बना दिया जो कि गलत है। फिर वाइल्ड डक के पहले ए का इस्तेमाल कर दिया जो कि गलत है। तो समझ गए, जब भी पशु पक्षी का नाम का इस्तेमाल अगर उसके हंटिंग, उसके शिकार के सेंस में किया गया हो, है ना, तो इतना जान लो, मतलब जरूरी नहीं कि वहाँ पर हंट वर्ड जो है इस तरीके से मेंशन हो, यहाँ पर शूट करने से भी पता चल रहा है कि शिकार करने के लिए शूट करना चाह रहा होगा, है ना। तो भाई उसको ना हम सिंगुलर फॉर्म में कर सकते हैं, मतलब हमेशा तो सिंगुलर फॉर्म में रहता है, लेकिन उसके पहले ए एन दा का प्रयोग नहीं करते और उसका प्लूरल फॉर्म भी पॉसिबल नहीं है। चलिए फिर एक कर्ड और यहाँ पर बोला है मोलासेस। कर्ड का मतलब दही होता है, मोलासेस का मतलब गुड़ होता है। अब, अब मोलासेस एग्जाम में देख लिए, कहोगे सर ई एस जुड़ा हुआ है तो ये प्लूरल है, नहीं भाई, मोलासेस आपका मटेरियल नाउन की तरह यूज हुआ है, है ना, और मोलास कोई वर्ड नहीं होता, मोलासेस वर्ड होता है, तो मोलासेस का मतलब गुड़ होता है, ये इसका प्लूरल फॉर्म नहीं है, ये हमेशा मोलासेस ही दिखेगा आपको। तो यही बोल रहा है कि सिंगुलर है और अनकाउंटेबल नाउन है और इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ दिया है many people prefer curd to milk, milk से ज़्यादा प्रीफर कर रहे हैं कर्ड को, तो कर्ड हम कभी नहीं कर सकते, प्लूरल नहीं बना सकते, ये बिल्कुल करेक्ट है। फिर बोला देखो वहीं कर्ड्स कर दिया तो गलत हो गया, मतलब बहुत से लोग दूध के अपेक्षा दही को ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है, समझ गए बात को। तो कर्ड को कर्ड्स हम नहीं कर सकते, चलिए यहाँ तक समझ गए। फिर कि गुड़ को भी हम क्या नहीं कर सकते, सिंगुलर फॉर्म में लिखने की कोशिश नहीं करेंगे कि मोलासेस है तो मोलास, मोलास कर देंगे, नहीं, ये हम एक कंप्लीट वर्ड है ये मोलासेस, और इसके साथ इज का ही प्रयोग होगा, आर का प्रयोग नहीं होगा। तो molasses is not so sweet as sugar, है ना, ये करेक्ट है। <coughs> गुड़ चीनी की तरह मीठा नहीं होता, सही है यहाँ तक। चलिए आप इसको भी सीख गए। अब देखो फूट का आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि फूट का प्लूरल होता है भाई, फूट का फीट, है ना, पैर होता है। चलिए यहाँ तो करेक्ट है, लेकिन फूट का एक और भी मीनिंग होता है। फूट का मीनिंग होता है पैदल सेना सिपाही, है ना। तो सिपाही लोग पैदल चल रहे हैं तो कोई एक सिपाही नहीं पैदल चल रहा होगा ग्रुप में, है ना। तो कहने का मतलब है कि जब भी हम फुट का इस्तेमाल पैदल सेना सिपाही के अर्थ में करते हैं तो इसको हम प्लूरल मानते हैं, और प्लूरल इसका फीट नहीं होता, ये फुट भी अपने आप में प्लूरल फॉर्म है। लेकिन कब, जब इसका हम इस्तेमाल करें सैनिक के रूप में, तब जब कोई पैदल चल रहे सैनिक या सिपाही के रूप में अगर हम इसका प्रयोग करें प्लूरल के रूप में, तो ये फुट भी अपने आप में क्या है, प्लूरल है। लेकिन कब प्लूरल है, सेना और सिपाही के सेंस में। देखो यहाँ पर क्या पूछा है क्वेश्चन में है कि 3000 foot have been sent to Kashmir. अब ये अगर ये इसको भूल जाओ अभी के लिए, ठीक है, ये अगर सिंपल ऊपर वाला सेंटेंस रहता तो आप क्या कहते कि तीन थाउजेंड मतलब तीन हज़ार फुट को भेजे गए कश्मीर को, मतलब पैर को भेजे गए, तो या तो इसमें ऐसा हो सकता है थ्री थाउजेंड दिया मतलब इसके बाद प्लूरल होना चाहिए, फुट को देख करके फीट कर दो, पहला क्लिक ये किया होगा आपके दिमाग में। दूसरा क्लिक करेगा कि भाई फुट के जगह में हो सकता है कि आर्मी का इस्तेमाल कर देना चाहिए था, है ना, वो भी सही आया आपके दिमाग में। लेकिन ये फुट का जब फीट करने की कोशिश कर रहे हो तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फुट भी अपने आप में क्या है, प्लूरल है, किस सेंस में, सैनिक के रूप में, तो यहाँ पर सैनिक के रूप में बिल्कुल करेक्ट है, है ना। और कश्मीर को क्या भेजेंगे, पैर थोड़े भेजेंगे किसी का, है ना, लेग पीस थोड़े भेज देंगे, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पर फीट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सैनिक के रूप में भेज रहे हैं हम किसी को, तो फुट का इस्तेमाल करेंगे। चलिए सर फुट भी मान लीजिए कि आज से प्लूरल होता है, लेकिन सैनिक के रूप में, बाकी पैर के रूप में अगर हम करेंगे तो फीट होगा इसका प्लूरल। चलिए नाइन्टी सेकंड बोर्ड है ज्यूरी, ऑडियंस, ये सब देख लो। जो बच अब जो जितने रूल आएंगे सब बचपन वाला रूल आएगा, जो एक्सेप्शन में इसका वो मैं बताते जाऊंगा, मतलब जो इंपॉर्टेंट है वो। ज्यूरी का मतलब होता है पंचायत, ऑडियंस जानते हो, कोयर गायक मंडली, कमेटी जानते हो, council, crowd, herd, orchestra, team, government, mob, public, community, intelligentsia. Intelligentsia का मतलब होता है शिक्षित वर्ग, बुद्धिजीवी वर्ग जिसको कहते हैं, union, club, opposition, firm, flock, है ना। ये सारे वर्ड जितने हैं ये कलेक्टिव नाउन के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है, और अगर कलेक्टिव नाउन के रूप में अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल होता है, और इसके साथ सिंगुलर वर्ब का भी इस्तेमाल होगा। बहुत अच्छे से समझाऊंगा इस कॉन्सेप्ट को, देखो इसके बेस पर क्वेश्चन पूछता है, स्टूडेंट अक्सर कंफ्यूज करते हैं, मैं बहुत अच्छे से समझा दूंगा इसको। क्या मतलब इसका? <clears throat> इसका मतलब है कि जब मान लीजिए एक किसी को पकड़ते हैं, जूरी को, जूरी को पकड़ते हैं, इसमें से सब सबके ऊपर एक ही कॉन्सेप्ट लागू होगा। जूरी को पकड़े, एक कलेक्टिव, जूरी का मतलब होता है पंचायत, पंचायत में बहुत सारे लोग होते हैं, दो चार पाँच लोग होते हैं, दस लोग बीस लोग भी हो सकते हैं, है ना। अब क्या है कि इसको अगर सिंपली जूरी की बात करें, मतलब सबको मिला करके अगर चर्चा की जाए, तब हम इसको सिंगुलर के रूप में इस्तेमाल करेंगे। कलेक्टिव नाउन के रूप में अगर इसका इस्तेमाल किया गया है तो हम इसको सिंगुलर नाउन के रूप में इस्तेमाल करेंगे और उसके साथ सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, सही है। लेकिन ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, लेकिन उस सेंटेंस को पढ़ने से अगर आपको पता चल जाए कि उस ज्यूरी में जितने सारे मेंबर हैं उसके अलग अलग डिसीजन के बारे में या फिर अलग अलग ओपिनियन के बारे में पता चले, तो अलग अलग का अगर सेंस दे दे हर एक मेंबर के रूप में, तब वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल ना करके हम प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, समझ रहे हो। और अगर इकट्ठे हम एक ग्रुप के बारे में बात करें तब हम वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। जैसे <clears throat> मैं बताऊं, यहाँ पर है बहुत सारे मेंबर हैं, ये जूरी है, मतलब ये ग्रुप ही पूरा जूरी है, है ना, क्योंकि सारे मेंबर मिलके ही जूरी बनता है, एक ग्रुप ही होता है वो। अगर कलेक्टिवली अगर बात करें इस ग्रुप के बारे में, अगर कोई जूरी डिसीजन लेता है तो क्या समझेंगे, इसके मेंबर ने डिसीजन लिया या पूरे जूरी ने डिसीजन लिया? तो जाहिर सी बात है डिसीजन वर्ड से ही आपको पकड़ लेना चाहिए कि डिसीजन लेता है कोई जूरी, मतलब आपस में चर्चा तो सब करते हैं, एक दूसरे से गपशप भी करेंगे, लेकिन जब वर्डिक्ट की बात आए, निर्णय की बात आए, डिसीजन की बात आए, तो पूरे ग्रुप से कोई डिसीजन लिया जाता है। मतलब कोई डिसीजन कहलाता है कि वो पूरे पंचायत ने एक डिसीजन पर पहुंचा, उस निष्कर्ष पर पहुंचा। तो ऐसे कंक्लूजन, डिसीजन, है ना, इस तरीके के वर्ड का इस्तेमाल से आपको पहचान जाना है कि वो पूरे जूरी के बारे में बता रहा है, तब वहाँ पर ईज का प्रयोग कर देंगे, ईज वॉज का प्रयोग कर देंगे, है ना, डज का प्रयोग कर देंगे, मतलब सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल कर देंगे। लेकिन अगर बोले कि इस जूरी के सारे मेंबर आपस में मतलब मतभेद हो गया, तो मतभेद जैसा कोई वर्ड आ गया तो वहाँ पर क्या पता चल रहा है कि जूरी अकेला मतभेद थोड़े होता है, जूरी के हर एक मेंबर आपस में मतभेद कर बैठते हैं, तो वहाँ पर मेंबर्स का पता चल जाता है। तो मेरा यहाँ कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई ऐसा वर्ड सेंटेंस में रहे जिससे पता चले कि वो सारे मेंबर के बारे में बता रहा है, तब वहाँ पर आर का इस्तेमाल करो, प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करो, है ना। और हमेशा ध्यान देना, ये सब प्लूरल फॉर्म, इसका जूरी का जूरीस मत कर देना, ऑडियंस का ऑडियंसेस मत कर देना, ये हमेशा आपका क्या होगा, सिंगुलर फॉर्म में ही रहेगा। लेकिन वर्ब का इस्तेमाल सिंगुलर भी होता है, प्लूरल भी होता है। क्या बताया मैंने, ये सारे जितने सारे वर्ड हैं ये हमेशा सिंगुलर में ही दिखेंगे, प्लूरल में कभी नहीं दिखेंगे। लेकिन इसके साथ वर्ब का इस्तेमाल होता है सिंगुलर में भी और प्लूरल वर्ब का भी। सिंगुलर का तब इस्तेमाल होगा जब उससे पता चले कि, कि कोई वर्ड से ये पता चले कि पूरा जूरी जो है वो इकट्ठे किसी चीज़ को किया है, तो इकट्ठे की बात का पता चले तब आप समझ जाना कि वहाँ पर ईज का प्रयोग करेंगे। लेकिन सारे मेंबर्स का वहाँ पर अगर निकल करके आता है और उसका सेंस, तो समझ जाना सारे मेंबर को इंडिकेट करना चाह रहा है तो आर का प्रयोग कर देंगे, मतलब प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल कर देंगे। अब देखते हैं, सारा कॉन्सेप्ट मैं बता दिया हूँ। अब यहाँ पर देखते हैं क्या बोल रहा है कि the jury have given its verdict, मतलब जूरी ने अपने वर्डिक्ट को दिया, but many are not but many are not satisfied with it. अब देखो यहाँ पर दो पार्ट है इस सेंटेंस का, the jury have given its verdict but many are not satisfied with it. तो ये अलग बात है कि बहुत लोग इसमें से सेटिस्फाइड नहीं हो सकता, वो जूरी के मेंबर हो या फिर जूरी के बाहर के मेंबर हो, है ना, ये सेटिस्फाइड नहीं है तो ये अलग की बात है। लेकिन फर्स्ट पार्ट को अगर आप पढ़ते तो क्या दिख रहा है, the jury has the jury have given its verdict, मतलब जूरी ने इसके वर्डिक्ट को दिया, मतलब निर्णय को दिया, एक डिसीजन पर पहुंचा, है ना। तो वर्डिक्ट पर कौन पहुंचता है भाई, पूरे ग्रुप, हर मेंबर अलग अलग वर्डिक्ट थोड़े सुनाता है, पूरा ग्रुप इकट्ठे एक साथ इसका कोई जो हेड होता है वो सुना देता है, उसी को मान लिया जाता है, वर्डिक्ट है ये, निर्णय है ये, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि निर्णय जब भी लिया जाता है तो इकट्ठे लिया जाता है किसी जूरी के थ्रू, हर मेंबर अलग अलग वर्डिक्ट नहीं सुनाता। तो यहाँ पर जूरी का इस्तेमाल जो हुआ है वर्डिक्ट के सेंस में, ये, ये इस चीज़ को सेंस दे रहा है, इस चीज़ का मीनिंग बताने की कोशिश कर रहा है कि इकट्ठे लिया गया है। इकट्ठे लिया गया मतलब इसके साथ जो भी वर्ब का इस्तेमाल हुआ होगा वो सिंगुलर के रूप में होना होगा। तो देख लो यहाँ पर हैव दे दिया है जो कि गलत है, यहाँ पर क्या होना चाहिए, हैज़ होना चाहिए। कैसे पकड़े, इस वर्डिक्ट वर्ड से पकड़े। और वैसे भी वर्डिक्ट के पड़े पहले इट्स का प्रयोग हुआ है, इट्स का प्रयोग हुआ है, इसका मतलब है कि यहाँ पर जूरी को सिंगुलर माना गया है। अगर दियर रहता, इट्स के जगह पर दियर रहता तो इसका मतलब हो जाता कि उसके हर एक मेंबर के बारे में चर्चा किया गया है। तो दोनों तरह से पकड़े यहाँ पर, पहला चीज पकड़े वर्डिक्ट डिसीजन के ऊपर कि जूरी इकट्ठे दिया होगा इसलिए सिंगुलर मान बैठे, और यहाँ पर हैव के जगह हैज़ लिखना पड़ेगा। दूसरा क्लू था यहाँ पर इट्स से, ठीक है। अब वही चीज़ यहाँ पर मैं समझा दिया हूँ कि लेकिन जब इससे प्रत्येक सदस्य का बोध होता है तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं और nouns of multitude of members of a crowd और लार्ज गैदरिंग होता है। ये वही बात बताया जो मैं समझाया। मल्टीट्यूड का मतलब बहुत भीड़ भाड़ है, मतलब उसमें हर एक व्यक्ति के मेंबर्स के बारे में पता चले तो वहाँ पर आपको आर का इस्तेमाल करना है, यानी कि प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करना है। जैसे देख लो यहाँ पर क्या मैंने बताया, यहाँ बोला द जूरी वॉज डिवाइडेड। अब देखो जूरी के साथ वॉज दिया है, चलो इसको इकट्ठा एक मानने की कोशिश किया है। Divided on this controversial issues. अब डिवाइडेड है, डिवाइडेड है मतलब क्या, डिवाइडेड है मतलब उनके हर एक मतलब आपस में मतभेद है, यही तो कहना चाह रहा है, फूट पड़ गया है उसके बीच, यही तो बोलना चाह रहा है कि कोई कि यह जो कंट्रोवर्शियल इशू है, ये जो मुद्दा है कंट्रोवर्शियल है, है ना, मतलब विवादित जो मुद्दा है उसके ऊपर जूरी क्या था, डिवाइडेड था, मतलब बटा हुआ था आपस में। तो भाई जूरी है तो आपस में दो तीन टुकड़े में थोड़े बटा होगा। कहने का मतलब ये है कि हर एक मेंबर या फिर हर एक मेंबर जो है वो आपस में बटा होगा। तो यहाँ डिवाइडेड वर्ड से ही पता चल रहा है कि हर एक मेंबर आपस में अलग अलग ओपिनियन रखता होगा, बात समझ रहे हो। और फिर तीन मेंबर अलग ओपिनियन रखता होगा, तीन मेंबर अलग ओपिनियन रखता होगा, चार मेंबर अलग ओपिनियन रखता होगा, तो भी यहाँ अलग अलग ग्रुप में बट गए ना, मतलब बहुत नंबर ऑफ ग्रुप्स हो गए। तो यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि ये जो जूरी है ये आपका सिंगुलर नहीं रह गया, इसके मेंबर के बारे में बताना चाह रहा है, ठीक है। तो वॉज नहीं होगा, क्या होगा, वर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर होगा the jury were divided in their opinion. देखो यहाँ पर ओपिनियन के सेंस में लिया था, यहाँ पर डिवाइडेड के सेंस में लिया था। तो ओपिनियन भी जो है सबके अलग अलग जो ओपिनियन है है ना। तो सबके अलग अलग ओपिनियन थे जो बटे हुए थे जूरी, मतलब जूरी जब का बटना ही क्या कहलाता है, किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, हर एक मेंबर को इंडिकेट कर रहा है, है ना। उसका अलग, सबके अलग अलग ओपिनियन थे, आपस में बटे हुए थे, तो मेंबर्स को इंडिकेट कर रहा है, तब वहाँ पर क्या होगा, तब वहाँ पर होगा आपका प्लूरल। और यहाँ पर प्लूरल था, ये सही है, और यहाँ पर वॉज की जगह पर वॉर होता। समझ गए? मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरीके का डाउट है यहाँ पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो क्या पूछा है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, शायद यूपीएससी के किसी पेपर में एनडीए सीडीएस का कोई क्वेश्चन है, ये देख लो। यहाँ बोला the jury have argued for more than one and a half hours and have finally decided that the verdict on the Ayodhya has to be kept locked for another sixty years. अब यहाँ पर देखो ज्यूरी आया है, आया है प्लूरल मानते हुए यहाँ पर हैव लिखा है, ठीक है। Argued for more than one and half hours, मतलब डेढ़ घंटे से ज़्यादा आर्ग्यू किए, आपस में वाद विवाद किए। तो आपस में सिर्फ एक ही, अगर इसको इकट्ठे माने तो आपस में एक ही जूरी किससे वाद विवाद करेगा, ये तो मीनिंग, मीनिंग दे ही नहीं रहा है ना। मीनिंग ये दे रहा है कि इस आर्ग्यू करने का मीनिंग कब आ-, आपको मतलब ये लगेगा कि मीनिंगफुल है, जब इसके सारे मेंबर आपस में आर्ग्यू कर रहे होंगे तो सारे मेंबर का सेंस देता है, ये सारे मेंबर का सेंस देता है। तो द ज्यूरी हैव जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट है, सारे मेंबर के बारे में बता रहा है। तो the jury have argued for more than one and half hours, मतलब ये बिल्कुल ये सेंटेंस आपका करेक्ट है, समझ गए। अब 93 नंबर में देखते हैं, ये बता चुका हूँ ऑलरेडी, वन ऑफ के बाद जो भी आपका नाउन आता है वो प्लूरल नाउन होता है, लेकिन उसके साथ जो वर्ब होता है वो सिंगुलर होता है, क्योंकि वो एक के बारे में बता रहा है, इसलिए सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये वन ऑफ जो होता है वो किसी बहुत सारे मेंबर का कोई पार्ट रहा होगा, तो इस, इस ग्रुप के बहुत सारे मेंबर होंगे, इसलिए इसको प्लूरल में रखा जाता है, ठीक है। पहले भी कॉन्सेप्ट डिस्कस कर दिया हूँ इसी, आ, इसी लेक्चर में। तो यहाँ पर है इसी तरीके के वन ऑफ के जैसा each of, either of, neither of, any of, every one of, है ना, बोथ ऑफ, सेवरल ऑफ, इस तरीके के जितने हैं, a few of, very few of, है ना, half of, a lot of, a large number of, a number of, the number of, देख रहे हो यहाँ पर। तो अ नंबर ऑफ के बाद भी अगर कोई नाउन आता है तो उसको प्लूरल में ही रखेंगे, लेकिन वर्ब का इस्तेमाल होगा सिंगुलर में, ठीक। इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आने वाला है, इसलिए मैं इसको इंडिकेट कर रहा हूँ अ नंबर ऑफ वाला, देखना आगे। अच्छा, इसका एग्जाम्पल दिया है, आइदर ऑफ आया है तो भाई आइदर ऑफ द गर्ल्स होगा, है ना, क्योंकि प्लूरल में रखा जाना है। इधर, इधर आइदर दोनों पढ़ते हैं इसको। ईदर ऑफ द गर्ल सिर्फ सिंगुलर इसलिए ये गलत हो गया। One of the boys plural इसलिए करेक्ट हो गया। वन ऑफ बॉय ये गलत हो गया ना। और यहाँ पर देख लो इज, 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 वॉज है, वो बिल्कुल करेक्ट है अपनी जगह, लेकिन यहाँ पर नाउन का यूज़ गलत था, समझ गए। अब आगे देखो, कैटल है, कैटल का मतलब, कैटल का मतलब होता है पशुओं का ग्रुप, है ना। शीप, शीप का मतलब भेड़ होता है, डियर का मतलब हिरण होता है, जेंट्री है ना, पोल्ट्री, जेंट्री का मतलब होता है जो सज्जनगण होते हैं गांव में उसको। Poultry, folk, people, police, cavalry, infantry, peasantry, clergy और ये क्या है, एक्सक्रेटा है ना, इंसिग्निया, एक्सक्रेटा का मतलब जानते हो आप लोग, मलमूत्र जो भी होता है, इंसिग्निया, एडमायरल्टी, नोबिलिटी, ह्यूमैनरी, है ना। तो थोड़ा कभी कभी डिक्शनरी का भी इस्तेमाल कर लिया करो मीनिंग जानने के लिए, इतना बताऊंगा एक एक करके बहुत टाइम ले लेगा। तो इसमें कह रहा है कि ये सारे वर्ड जब भी दिख जाए तो आपको इसी फॉर्म में दिखेंगे, इसके साथ हम एस और एस कभी नहीं जोड़ते, कभी नहीं जोड़ते मतलब कभी नहीं जोड़ते। मान लीजिए आप दो हिरन को देखें, अब दो भेड़ को देखें, चार भेड़ को देखें, चार हिरन को देखें, ऐसा तो फोर डियर्स मत कर देना, इसमें एस और एस कभी जुड़ता ही नहीं है, ठीक है, इसका प्लूरल बनाया नहीं जाता, ये अपने आप में ही प्लूरल होता है। तो फोर डियर भी लिखेंगे तो भी अब डियर ही रहने देना, एस आई एस मत जोड़ देना, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में लिख करके रखा हूँ, देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है ये मतलब हमेशा ही प्लूरल नाउन के रूप में इस्तेमाल होता है इसका। The cattle, the cattle were grazing in the field, cattle है, वर का इस्तेमाल करेक्ट है क्योंकि प्लूरल है, प्लूरल नाउन माने तो वर ही होगा। और कैटल को कैटल्स भी नहीं कर सकते, तो बिल्कुल ही समझ रहे हो, कैटल को कैटल्स भी नहीं कर सकते। तो द कैटल, एक कैटल वॉज ग्रेजिंग, ये बताने की कोशिश कर रहा नहीं, कैटल है मतलब यहाँ पर वर लगेगा ही लगेगा, समझ गया यहाँ तक। फिर gentry of this place are poor, इस, इस स्थान के, अब फिर यहाँ के सज्जनगण अब क्या है, गरीब है, है ना। अब यहाँ देखो क्या है, the gentry of this place, gentry को ना जेंट्रीज बना सकते हैं ना इसके बाद हम इज लिख सकते हैं, आर ही लिखना पड़ेगा, आर तो सही है लेकिन जेंट्रीज करके ये गलत कर दिया, सही है यहाँ तक। फिर कैनन है, कैनन का मतलब होता है तोप, है ना, तोप जो हम लोग छोड़ते हैं, बड़े बड़े गोले दागते हैं, है ना, तो उसको बोलते हैं। द कैनन वर बूमिंग मतलब तोपें छूट रही थी, है ना। तो यहाँ पर ये करेक्ट है, वर का इस्तेमाल हुआ है क्योंकि कैनन हमेशा कैनन ही होता है, इसमें एस ई एस नहीं जोड़ते। आगे देखते हैं, सम फोक, फोक का मतलब होता है पब्लिक, है ना। तो some folk are never satisfied, कुछ लोग जो होते हैं कभी संतुष्ट नहीं होते, तो ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि फोक को फोक्स नहीं कर सकते, आर अपनी जगह करेक्ट है, आर करेक्ट है लेकिन यहाँ फोक को फोक्स कर दिया इसलिए ये गलत हो गया। फिर यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर दिया है I saw two deers in the woods, मतलब जंगल में मैंने क्या देखा, टू डियर्स देखा। तो डियर्स, टू डियर्स कर दिया भाई, ये तो गलत हो गया क्योंकि डियर का डियर्स तो हम कर ही नहीं सकते, सही है, है ना। फिर है when I was passing through the forest, जब मैं जंगल से होकर गुजर रहा था, I happen to see a number of deers, मैं बहुत सारे डियर्स को देखा। अब देखना, इसके पहले वाले कॉन्सेप्ट में मैं जब बताया था कि one of the number of, a number of जब भी इस्तेमाल हो तो इसके बाद आपका क्या आता है, प्लूरल नाउन, तो इस सेंस में तो ये सही हो जाना चाहिए, सही तो हो जाना चाहिए, लेकिन एक तो हम जानते हैं कि डियर को हम डियर्स कभी कर ही नहीं सकते क्योंकि डियर अपने आप में ही प्लूरल है, है ना। तो मैंने बताया था कि ए नंबर ऑफ के बाद प्लूरल होना चाहिए, तो प्लूरल तो डियर भी है, तो एस लगाने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि डियर में एस लगा करके प्लूरल नहीं बनाया जाता, ठीक है। तो डियर अपने आप में प्लूरल है, इसलिए यहाँ पर deer of, a number of deer होगा। चलिए सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है धीरे धीरे। अब कुछ ऐसे नाउन्स हैं जिनका प्रयोग हमेशा सिंगुलर नाउन के रूप में होता है, मतलब इसको हम एस ई एस जोड़ करके नहीं कर सकते।
जैसे मान लीजिए एडवाइस है तो किसी को दो एडवाइस देना है तो वहाँ पर लिखना पड़ेगा टू पीसेस ऑफ एडवाइस। तो पीसेस में हम प्लूरल बनाए, लेकिन एडवाइस का एडवाइस ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपके लिए एक वर्क है कि एडवाइस और एडवाइस में क्या फ़र्क है। ये ज है ना, एडवाइस, ये एडवाइस है, इन दोनों में क्या फ़र्क है कमेंट में बताओगे। फिर है कि किसी को ब्रेड देना है भाई तो टू पीसेस ऑफ ब्रेड देंगे, लेकिन टू ब्रेड्स नहीं देंगे, इसमें एस ई एस जोड़ करके नहीं करेंगे। तो इसी तरीके से ये सारे वर्ड हैं, पढ़ लेना, पॉज करके पढ़ लो और फिर पीडीएफ से पढ़ लेना। Advice, bread, butter, chalk, dirt, dust, electricity, food, equipment, furniture, है ना, baggage, breakage, drainage, garbage, haemorrhage, है ना, हेरिटेज, एज, एज वाला जितना सारा है, लगेज वगेज सब जितना सारा है, है ना। फिर यहाँ पर देखो कॉन्फेक्शनरी है, क्रॉकरी है, ज्वेलरी है, मतलब आर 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 री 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 वाला है, है ना, ये सारे वर्ड हैं। तो अगर गौर से देखोगे ना तो कोई ना कोई क्लू आपको मिल जाएगा देखने को कि कुछ एक ही चीज़ को बताने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये सबको पढ़ लो और समझ जाओ कि इसको हम प्लूरल नहीं बनाते। प्लूरल बनाना हो तो उसके पहले कोई शब्द का एडिशन होता है। जैसे एबव नाउन्स के प्लूरल फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है क्योंकि इन्हें सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन माना जाता है और ना ही इसके पहले ए और एन का प्रयोग किया जाता है। मतलब एन एडवाइस नहीं कर सकते, है ना, अ पीस ऑफ एडवाइस कर सकते हैं, उसके पहले कोई दूसरा वर्ड का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जैसे पीस का इस्तेमाल किए। अब यही चीज़ यहाँ पर बोल रहा है, देख लो, बोल रहा है नीचे दिए गए शब्द जो हैं, मतलब ये सब बचपन से पढ़ते आए हो, सिंगुलर अथवा प्लूरल दोनों रूप में किए जा सकते हैं। जैसे सिंगुलर के रूप में भी करेंगे, मीन्स मतलब साधन और उपाय होता है, टाइडिंग्स का मतलब खबर और समाचार होता है, series, species, cross roads, cross road नहीं लिखना, रोड्स होगा यहाँ पर, क्रॉस रोड्स, फिर ड्रॉवर्स, फिर हेड क्वार्टर्स। हेड क्वार्टर्स में कई बार पूछा है इस, इसके बेस पर एग्जाम। देखो इसमें से तीन के ऊपर बहुत एग्जाम में पूछा गया है, एक सीरीज, एक स्पीसीज और हेड क्वार्टर्स। इसमें क्या करेगा, सीरीज को सीरीजेस लिख देगा, ई एस जोड़ करके दे देगा कई बार, जो कि गलत हो जाता है। स्पीसीज में स्पीसीसेस कर देगा, मतलब ई एस जोड़ देगा, जो कि गलत है। हेड क्वार्टर्स को लिखना है चाहिए हमेशा हेड क्वार्टर्स, जबकि ये एस को ड्रॉप करके सिर्फ हेड क्वार्टर लिखा रहेगा तो, तो भी वो गलत है। तो इसको ध्यान से पूर्वक, इसको ध्यानपूर्वक पढ़ो और समझ जाओ कि सिंगुलर के रूप में भी इस्तेमाल हो सकता है, प्लूरल के रूप में भी, लेकिन इसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। इसके साथ जितने भी एस हैं, ना तो एक्स्ट्रा एस ऐड होगा, ना तो किसी कोई ऐड यहाँ से ड्रॉप होगा। समझ गए यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। जैसे यहाँ पर बोला है कि the two series are quite different, मतलब जो दो सीरीज़ हैं वो क्वाइट अलग अलग हैं। वेब सीरीज़ है चाहे तो मैच का सीरीज़ है, वो अलग अलग हैं। तो सीरीज़ का रूप में यहाँ पर टू सीरीज़ का इस्तेमाल किसके रूप में हुआ है, प्लूरल के रूप में हुआ है। प्लूरल के रूप में होगा तो वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल होगा, जो कि बिल्कुल करेक्ट है।
है ना। लेकिन सीरीज के जगह पर हम सीरीजेस नहीं किए, देख रहे हो, एस ई एस नहीं जोड़े, सही, मतलब प्लूरल के रूप में हुआ। फिर द कंपनीज हेडक्वार्टर्स इज, और फिर आर इन अटलांटा। हेडक्वार्टर्स का मतलब है कि हम इसको प्लूरल भी मान सकते हैं, सिंगुलर भी, इसके साथ इज भी सही, इसके साथ आर भी सही है, है ना। तो कहने का, लेकिन यहाँ पर ध्यान देना है कि हेडक्वार्टर सिंपली कभी नहीं रहेगा, इसके साथ एस हमेशा रहेगा, ये बताने का यहाँ पर ये किया गया है, देख लो। फिर है our astro guru has assured, मतलब एस्ट्रोलॉजी का जो गुरु है किसी का, उसके बारे में बता रहा है। अश्योर्ड अस, हमें आश्वस्त किया, अस दैट की अ सीरीज ऑफ लेक्चर्स, कि बहुत सारे series, uh, lecture of series, uh, series of lecture जो है वो चलने वाले हैं, किसके ऊपर, प्लैनेट्स के ऊपर, ग्रह नक्षत्र के ऊपर में, है ना। तो ये सब पढ़ लो, देख लो। लेकिन यहाँ इसका क्या मतलब, होरोस्कोप का मतलब जानते हो, राशि का फल आप लोग देखते हो ना, अ, कि भाई मेरे राशि का फल है ये है, तो देखते हैं क्या क्या होता है। हालांकि मैं बचपन में देखता था, अब देखना बंद कर दिया, ठीक है। ये एस्ट्रोलॉजी वगैरह को मैं मतलब अब मेरा पॉइंट ऑफ ऐसा मतलब व्यूज़ है इसके प्रति कि मैं इस चीज़ को सही नहीं मानता, ठीक। हालांकि मैं भी रिंग्स पहनता हूँ, मेरे उंगली में भी दो रिंग्स हैं, लेकिन इसका, अ, दू-, वजह दूसरा है, है ना। <laughs> मेरे भैया की वजह से मैं ऐसा पहनता हूँ, वो, वो जब नहीं देखते हाथ में बहुत गुस्सा आते हैं। तो चलो हाँ, ये अलग की बात है। लेकिन यहाँ पर जो मु-, मेन मुद्दा है वो क्या है, देखो यहाँ पर सीरीज दिख रहा है, कहीं दिख रहा है a series of lecture, series के पहले ए लगा दिए, मतलब इसको हम सिंगुलर मान बैठे। तो अभी भी बताया कि सिंगुल सीरीज हो, स्पीसीज हो, हेडक्वार्टर्स हो, कुछ भी हो, थैंक्स हो, है ना, कुछ भी हो, तो उसको हम सिंगुलर भी यूज़ करेंगे, प्लूरल भी, तब तो यहाँ बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। लेकिन वर्ब का इस्तेमाल हम सिंगुलर का के रूप में करेंगे तो वर्ब सिंगुलर होना चाहिए, प्लूरल करेंगे तो प्लूरल होना चाहिए। तो बोला अ सीरीज ऑफ लेक्चर मतलब ये सिंगुलर है, ये लेक्चर्स को देख के प्लूरल मत समझना, ये सीरीज है यहाँ पर मेन आपका सब्जेक्ट, ठीक है। तो अ सीरीज ऑफ लेक्चर्स, एक सीरीज में बहुत सारे लेक्चर हो सकते हैं, इसलिए इस सीरीज के बारे में बता रहा है, सब्जेक्ट बना रहा है। आगे क्या है, a series of lectures on planets and their placement in all the 12 houses in the horoscope were to be arranged, were to be arranged. अब सीरीज के साथ जो वर्ब का इस्तेमाल हुआ, ये वर का इस्तेमाल हुआ है, तो क्या ये सही है या गलत है? क्योंकि अभी बताया कि सिंगुलर के रूप में भी इस्तेमाल करेंगे, प्लूरल के रूप में भी इस्तेमाल करेंगे। तो अब कहोगे सर प्लूरल के रूप में इस्तेमाल किए तो वर का इस्तेमाल यहाँ पर करेक्ट है। अगर वर को आप यहाँ पर करेक्ट करोगे, करेक्ट करोगे तो यहाँ से ए को हटाना पड़ेगा, लेकिन हम ए को नहीं हटा सकते सर। क्यों? क्योंकि अलग अलग सीरीज थोड़े निकालेंगे वो, जो एस्ट्रोलॉजी के जो गुरु हैं इस सेंटेंस के हिसाब से, वो अलग अलग सीरीज थोड़े निकालेंगे लेक्चर देने के लिए, समझ रहे हो? सीरीज कहने का मतलब 5 दिन की क्लासेस चलेंगे, लेक्चर चलेंगे, ऐसा थोड़े कि 5 दिन आज चलाया, 5 दिन फिर चलाया, फिर चलाया, ऐसा नहीं। तो इसका सेंस ऐसा निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर ए को नहीं हटाएंगे, अ सीरीज अपने आप में करेक्ट है, और अ सीरीज ऑफ लेक्चर्स जो है एक सब्जेक्ट का रूप काम कर रहा है एक सिंगुलर के रूप में, इसलिए वर नहीं होगा, यहाँ पर वॉज होगा, was to be arranged. Clear यहाँ तक?
फिर है I want to know where the headquarter of Delhi police is situated. मैं जानना चाहता हूँ कि दिल्ली पुलिस का हेडक्वार्टर कहाँ सिचुएटेड है। तो भाई ज़रा देखो, हेडक्वार्टर को अभी अभी बताया कि ये सिंगुलर में इस्तेमाल हो या प्लूरल में। हालांकि यहाँ सिंगुलर में दिया है कि इज का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ पर एस लगाना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हेडक्वार्टर अकेला नहीं रहता, इसके साथ कोई ना कोई रहता है या रहती है। एस, समझ रहे हो, एस रहती है। चलो ठीक है भाई। नीचे दिए नाउन्स हमेशा प्लूरल के रूप में इस्तेमाल होता है, ये सारे प्लूरल के ही रूप में इस्तेमाल होते हैं। इसके पीछे भी लॉजिक है, लॉजिक समझना चाहते हो तो बता देता हूँ। देखो कोई सीढ़ी है, कोई सीढ़ी है मान लो छत पे जाते हो, कोई अकेला अकेला सीढ़ी रह सकता है? मतलब देखो सीढ़ी कैसे होता है, सिविल इंजीनियर हूँ तो मैं आपको बता सकता हूँ इसके बारे में डिटेल। जैसे सीढ़ी कैसे होता है, ऐसे होता है ना, ऐसा होता है, इसको बोलते हैं राइजर। इस वाले पार्ट को टेक्निकल टर्म दिया जाता है राइजर, जो आप चढ़ते हो जिस पर उसको बोलते हैं राइजर। और ये वाला जो पार्ट है इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ये मैं अभी फिलहाल के लिए भूल गया। तो कहने का मतलब है कोई भी छत पे चढ़ते हो तो एक सीढ़ी से सीढ़ियाँ बन सकती है नहीं, सीढ़ी वो तभी कहलाएगा भाई जब उसमें बहुत सारे राइजर्स हों, मतलब स्टेयर्स हों, है ना, समझ रहे हो। तो स्टेयर्स होना चाहिए वहाँ पर। फिर देखो सन ग्लास है, मतलब ग्लासेस जो आप गोगल्स वगैरह पहनते हो, आंख पे चश्मा लगाते हो, वो चश्मा अकेला रह सकता है? नहीं रह सकता भाई, उसके साथ मतलब एक आंख का कोई नहीं पहनता, समझ रहे हो, उसमें दोनों शीशे लगे रहते हैं। बाइनोकुलर्स में एक नहीं रहता, दोनों पार्ट रहते हैं। सीजर्स कैंची में एक पार्ट नहीं रहता, वरना वो कैंची कहलाएगा ही नहीं, टूटा हुआ कैंची कहलाएगा वो, समझ रहे हो। तो ये हमेशा प्लूरल में ही होता है, इसलिए इसको बोला गया कि ये प्लूरल रूप में ही हमेशा होता है। करेक्ट है यहाँ तक? तो इसका रूप हमेशा मतलब एस ई एस यहाँ से कभी हटाने की कोशिश मत करना, ये इसका मेन कहने का मतलब है। सबका मीनिंग लिख दिया हूँ, देख लेना यहाँ पर। लेकिन ज़रूरत के हिसाब से इसके पहले हम ए टू थ्री फोर ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अ पेयर ऑफ शूज़ कह सकते हैं। शूज़ को हम शू सिर्फ नहीं कर सकते क्योंकि आप एक ही शूज़ पहन करके नहीं निकलते घर से, शूज़ पहन करके निकलते हो दोनों पैर में, तो अ पेयर ऑफ शूज़ होगा, ठीक है, अगर इसको बनाना हो सिंगुलर और प्लूरल, मतलब न्यूमरल फ्रेज इसमें ऐड करना पड़ेगा आपको। फिर है टू पेयर्स ऑफ जीन्स, तो ये सारे आप बचपन से पढ़ते आए हो, है ना। चलिए अब कुछ ही बचे हुए हैं। फिर दिया गया नीचे दिए गए कंपाउंड नाउन्स को प्लूरल बनाने के लिए उसके मुख्य जो नाउन होता है उसको एस और ई एस लगाया जाता है। तो बता दो कमांडर इफ चीफ में कौन सा वर्ड जो है वो मुख्य है? इन तो है नहीं, इंस नहीं कर सकते, चीफ तो है नहीं, चीफ्स नहीं कर सकते। तो यहाँ पर कमांडर मेन वर्ड है तो कमांडर्स को सिर्फ करेंगे क्या, प्लूरल। सन, सन इन लॉ है तो सन में सिर्फ मतलब मेन तो यहाँ पर ये है, बेटा है, है ना, तो ये इसको ही सिर्फ प्लूरल बनाएंगे। मदर इन लॉ है, मदर्स इन लॉ करेंगे। स्टेप सन है, स्टेप सन्स करेंगे, ना कि स्टेप्स। स्टेप्स कर दोगे तो इसका मतलब हो जाएगा सीढ़ी, फिर स्टेप्स हो जाएगा इसका मतलब, समझ रहे हो। तो स्टेप सन्स।
ठीक है। मेड सर्वेंट, मेड यहाँ पर जो मेन वर्ड ये नहीं है, सर्वेंट है, तो मेड सर्वेंट्स हो जाएगा। मैन सर्वेंट, अब इसमें कंफ्यूज करके आप कि सर मैन भी है सर्वेंट भी है, तो किसी को भी करो, मैन को सिर्फ मैन कर दो या फिर सर्वेंट को सर्वेंट्स कर दो, दोनों तरीके से बना सकते हैं, है ना। तो मैन सर्वेंट्स होगा, मैन सर्वेंट होगा, दोनों को मत बनाना, ठीक है। पासर बाय है तो पासर्स बाय, पासर्स बाय होगा, ठीक। अब जरा देख लो सिंगुलर प्लूरल बचपन से, काफ है, एल्फ है, हाफ है, नाइफ है, तो जिसके इसके में एफ है तो एफ को हटा करके आप वी एस को ऐड कर दिए हो, एफ को हटा करके वी एस को ऐड कर दिए हो। इस तो ये सब पढ़ लेना पॉज करके, ये पहले से जानते हो ये सब बनाने के लिए, है ना। हालांकि इससे बहुत कम क्वेश्चन पूछते हैं। लीफ है, लीव्स कर दिए, लाइफ है, लाइफ्स कर दिए, लोफ, लोफ्स, सेल्फ, सेल्फ्स, ये शेल्फ का मतलब होता है रखने वाला, किताब वगैरह जो भी रखते हो। और ये है माई सेल्फ, आवर सेल्फ वाला, है ना। थीफ है, थीव्स है, वाइफ है, वाइफ्स है, उल्फ है, उल्फ्स है, तो एफ को हटा करके वी एस ऐड किए हो। लेकिन इसके कुछ क्या है, इसके कुछ भाई एक्सेप्शन है, इसको ध्यान रखना। बस दो चार बार बोल करके पढ़ोगे ना, इसमें सीखने का बेहतरीन तरीका यही है। मतलब ये, ये सारे टॉपिक, ये सिंगुलर प्लूरल को अगर आप भूल जाते हो, दो चार बार पढ़ डालो, एग्जाम में क्लिक कर ही जाएगा आपके दिमाग में, ठीक है। तो चीफ को हम एफ को हटा के वी एस नहीं किए हैं, ध्यान रखना। तो ये सब एक्सेप्शन है उसके। चीफ का चीफ से, रूफ का रूफ से, कफ का कफ से, गल्फ का गल्फ से, सेल, सेफ का सेफ से, प्रूफ का प्रूफ से, चाइल्ड का चिल्ड्रन है। मतलब ये अलग तरीके के आने लगे सिंगुलर प्लूरल देख लो। चाइल्ड का चिल्ड्रन होता है, ऑक्स का ऑक्सन होता है, फुट का फीट होता है, लेकिन फुट अपने आप में भी प्लूरल है, कब जब सैनिक के रूप में इस्तेमाल हो, बता दिया हूँ। गुज का गीज होता है, लाउस का लाइस होता है, मैन का मेन होता है, माउस का माइस होता है, पेनी का पेंस होता है, पर्सन का पीपल होता है, टूथ का टीथ होता है, वुमन का वीमेन होता है। चलिए ये सब देख लिए। अब आखिरी जो बच गया वो क्या है कि नीचे दिए गए शब्द चूंकि दूसरी भाषा से लिए गए हैं, इसलिए इनका प्लूरल फॉर्म जो होता है वो पारंपरिक तरीके, पारंपरिक तरीका मतलब एस ई एस लगाकर नहीं बनाते। कैसे बनाते हैं, इसका अलग ही होता है बनाने का तरीका। तो पढ़ लो भाई, ये सब फॉरेन, फॉरेन लैंग्वेज से लिया गया इंग्लिश वर्ड है। देखो एल्गा है तो एल्गी है, मतलब शैवाल या कवक जो भी बोलते हैं इसको हिंदी में। एलुमनस है मतलब जो पास आउट करके होते हैं अपने कॉलेज से, उसको एलुमनस बोलते हैं। लेकिन ध्यान देना पास आउट गलत वर्ड है, ध्यान देना। अगर आप ग्रेजुएट होकर के निकल रहे हो तो आप नहीं कह सकते कि I am, I am a pass out student, नहीं, इसका मतलब होता है बेहोश हो जाना। पास आउट का मतलब होता है बेहोश हो जाना। अगर आपको कहना है तो आप कहोगे कि मैं ग्रेजुएट करके निकला हूँ यहाँ से, ठीक है, ग्रेजुएट वर्ड का इस्तेमाल होता है। अच्छा छोड़ो, एलुमनस है, इसका प्लूरल एलुमनाई है, एनालिसिस है, एनालिसिस है, ये सारे आप पढ़ लेना, ठीक। ये सब पॉज करके पढ़ लो या फिर पीडीएफ से पढ़ लेना, देख लो। कैक्टस है, कैक्टाई है, तो ये सब आप पढ़ लो भाई। डेटा है तो डेटा है, फिर डेटम के डेटा के ऊपर आपका यहाँ पर एक एक्सेप्शन भी है, देख लेना, मैं नीचे लिख दिया हूँ, छोड़ा कुछ नहीं हूँ, इतना तो जान लो, ठीक है। फंगस है, फंगाई है, सब दिख रहा है आपको। मीडियम है, मीडिया है, सब कुछ दिख रहा होगा, पॉज करके पढ़ सकते हो। सिलेबस है, सिलेबाई है, है ना, सब कुछ आपको दिख रहा है। फिर नोट में देख लो, लेकिन कह रहा है कि देखो यहाँ पर अस अस करके दिया था ना, जैसे एलुमनस दिया था तो उसका एलुमनाई हो गया, यहाँ पर दिया है टर्मिनस तो टर्मिनाई हो गया। लेकिन अब वायरस को वायरस, अ, विराई नहीं कर सकते, यूएस को यहाँ पर हटा करके नहीं कर सकते। जैसे आप, जैसे यहाँ पर देखो ऊपर में टर्मिनस को यूएस को हटा करके टर्मिनाई कर दिया, तो वायरस को हटा करके विराई करना पड़ेगा आपको, है ना, डबल आई ऐसे करना पड़ेगा। लेकिन इसका ये नहीं होता, इसका ये अपवाद है वायरस को, इसलिए मैं नोट करके लिखवा दिया हूँ कि वायरस एक अपवाद है जिसका प्लूरल विराई नहीं होता, वायरसेस होता है। इसमें ई एस हम जोड़ सकते हैं, तो वायरस एक एक्सेप्शन हो गया आपका। इनमें से कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे बैक्टीरिया है, तो बैक्टीरिया तो प्लूरल है, किसका प्लूरल है? बैक्टीरियम का। डेटा जो है वो किसका प्लूरल है? डेटम का, अभी अभी देखें, है ना। लेकिन उसके बावजूद भी बैक्टीरिया और डेटा दो ऐसे वर्ड हैं जिसका हम सिंगुलर और प्लूरल दोनों फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं। चलिए एक इसका एक एक्सेप्शन था, जैसे यहाँ पर डेटा के रूप में देखो, the data was not sufficient, ये भी करेक्ट है। The data were lost in the process, ये भी सही है। The data were not sufficient, ये भी सही है। मतलब डेटा का इस्तेमाल हम क्या करते हैं, सिंगुलर प्लूरल दोनों फॉर्म में करते हैं। हालांकि ये डेटा किसका प्लूरल है, डेटम का, ठीक है। अगर टेक्निकल टर्म में जाओगे तो डेटम का मतलब अलग होता है, डेटम रेफरेंस पॉइंट होता है। उतना डिटेल आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि उतना जानने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। अलग मीनिंग निकलता है डेटम का एक और, और डाटा का, डेटा का क्या है, सिंगुलर फॉर्म भी डेटम होता है। चलिए बहुत कुछ सीखे। अब थर्ड में दिखा है यहाँ पर मीडिया। मीडिया संचार के जितने माध्यम होते हैं, जैसे रेडियो, टेलीविज़न, है ना, तो ये जो मीडिया है, मीडिया वर्ड जो है ये सिंगुलर फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है। वैसे मीडियम भी होता है, मीडियम का प्लूरल होता है ये, लेकिन मीडिया जो है ये आपका सिंगुलर है। कोई नॉक कर रहा है, लगता है बगल वाला सो गया है मेरा, चला लोग। चलिए बहुत कुछ सीखा आज, है ना। और भाई इस वीडियो को लाइक जरूर करना, बहुत मेहनत करना पड़ रहा है, मतलब समझो कि बारह चौदह पंद्रह घंटे मुझे लग जाते हैं सिर्फ कंटेंट को टाइप करने में, सब जगह से कलेक्ट करना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, और इतना ज़्यादा मेहनत है मत पूछो। लेकिन मैं अगर ये बीड़ा उठाया हूँ कंप्लीट भी कराऊंगा, टेंशन ना लो। लेकिन आप लोग मदद करोगे तभी, और मदद किस तरीके से करोगे, आपको वीडियोज़ को लाइक करना है, कुछ लोगों तक शेयर भी करो भाई, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, बढ़ नहीं रहे। खैर इसमें मेरी गलती है क्योंकि मैं डिसकंटिन्यू कर दिया था बीच में, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ने के पीछे यही रीज़न है। और अगर आप लोग मेहनत करोगे, मैं भी मेहनत करूंगा, थोड़ा सपोर्ट करोगे मैं पूरा सपोर्ट करूंगा। तो चलिए आज बहुत कुछ सीखे, तो आज का क्लास हम लोग यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much. और जाते जाते एक चीज़ कह देता हूँ कि revision is the key mantra of success. Bar bar videos को देखो, बार बार टेस्ट लगाओ, सब कुछ याद हो जाएंगे। तो चलिए आज का क्लास फिर से रैप अप करते हैं। Thank you very much.